हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ते हैं class 10th का एक बहुत ही प्यारा चैप्टर जिसका कि नाम है एरिया रिलेटेड टू सर्कल। ठीक है, चैप्टर का नाम क्या है? Area related to circle. Clear है? चलिए आइए, तो सबसे पहले हम लोग इसमें समझते हैं कि सर्कल क्या होता है, माने सर्कल की डेफिनेशन क्या होती है, सर्कल कहते किसे हो। ठीक है, इस बात को समझेंगे। उसके बाद सर्कल से रिलेटेड जितने भी टर्म्स होते हैं, जैसे रेडियस क्या होती है, कार्ड क्या होता है, डायमीटर क्या होता है, क्लियर है, आर्क क्या होता है, उसके बाद उसमें सेक्टर क्या होता है, सेगमेंट क्या होता है, ये सब सारी चीजें हम लोग वन बाय वन करके सीखेंगे। तो आइए देर न करते हुए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि सर्कल की डेफिनेशन क्या होती है। बात समझिएगा, देखिए एक बात नोटिस करिएगा, देखिएगा ये सारे पॉइंट्स हैं, देखिएगा अब देखिए इन सारे पॉइंट्स को मैं मूव करा रहा हूं, देखिए ये सारे पॉइंट्स मूव कर रहे हैं, देखिए मूव कर रहे हैं, देखिएगा ये सारे पॉइंट्स बेटों क्या कर रहे हैं हम लोग मूव कर रहे हैं। और कैसे मूव कर रहे हैं, कैसे मूव कर रहे हैं कि एक फिक्स्ड पॉइंट से, एक फिक्स्ड पॉइंट ओ से इन सभी पॉइंट्स के बीच की जो डिस्टेंस है बेटा वह आपकी कांस्टेंट है। वो क्या है? कांस्टेंट है। बात समझना, देखो ये सब सारे पॉइंट्स, देखो इस प्लेन पर सारे पॉइंट्स देखो ऐसे मूव कर रहे हैं, इन सभी पॉइंट्स की बाबू एक फिक्स पॉइंट से जो डिस्टेंस है वह क्या है? कांस्टेंट है। तो इस प्रकार से बेटा जो भी फिगर फॉर्म्ड होता है उसका ही नाम क्या होता है? सर्कल। एक बार फिर से सुनो, देखो ये सब सारे पॉइंट देखो मूव कर रहे हैं और ऐसे मूव कर रहे हैं, ऐसे चल रहे हैं, ठीक है, कि, कि इनकी इन सभी पॉइंट्स की बेटा एक फिक्स पॉइंट से, पॉइंट ओ क्या है बेटा? फिक्स पॉइंट है, ये फिक्स्ड पॉइंट है। अब इस फिक्स पॉइंट ओ से इन सभी पॉइंट्स की जो बीच की जो डिस्टेंस है बेटा वह एक कांस्टेंट है। क्लियर है? तो इस प्रकार से जो भी बेटा आपका फिगर फॉर्म्ड होगा दैट इज सर्कल। देखो डेफिनेशन में लिख के रखा हूं, और circle is the locus of point. Babu locus of point का मतलब होता है, ठीक है, बिंदु पथ। बिंदु पथ, पथ माने होता है मार्ग। कैसा मार्ग? एक ऐसा, ठीक है, एक जो सर्कल होता है एक बिंदु पथ होता है, माने बिंदुओं का पथ, एक ऐसा बिंदुओं का पथ होता है, ठीक है, विच मूव्स, कौन मूव्स?
ये सब सारे पॉइंट्स, ये सब सारे पॉइंट बेटा इस प्लेन पर बेटा ऐसे इन सच वे ऐसे मूव कर रहे हैं कि that it's distance, इन सभी पॉइंट्स की बेटा डिस्टेंस एक गिवन फिक्स पॉइंट से वो क्या होती है, ऑलवेज कांस्टेंट होती है। क्लियर है? तो इस प्रकार से जो भी फिगर बेटा फॉर्म्ड होगा that is circle. माने कहने का मतलब जो सर्कल होता है बेटा वो लोकस ऑफ पॉइंट होता है। क्लियर है कि जो, जो लोकस ऑफ पॉइंट होता है ये सब सारे पॉइंट्स बेटा एक फिक्स पॉइंट से बेटा, ठीक है, कांस्टेंट डिस्टेंस पे बेटा क्या करते हैं, मूव करते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से जो भी फिगर फॉर्म्ड होता है that is circle. अब सुनो, ये जो बेटा फिक्स पॉइंट होता है वो, इस फिक्स पॉइंट को बेटा हम लोग बोलते हैं सेंटर ऑफ द सर्किल। ये बेटा जो फिक्स्ड पॉइंट ओ होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं सेंटर ऑफ द सर्किल, याद रखना। इसी फिक्स पॉइंट को हम लोग बोलते हैं सेंटर, ठीक है, centre of the circle. Clear है, सेंटर ऑफ द सर्किल। और सुनो सुनो, ये जो हमारी कांस्टेंट डिस्टेंस है, कहां से कांस्टेंट डिस्टेंस, इस फिक्स पॉइंट ओ से और सर्कल पर स्थित किसी भी, ठीक है, बिंदु के बीच की जो दूरी है, ठीक है, ये माने जो कांस्टेंट डिस्टेंस है, इसको बेटा हम लोग बोलते हैं रेडियस। क्या बोलते हैं, radius, radius of the circle. ठीक है बेटा, रेडियस ऑफ द सर्किल बोलते हैं। तो हम लोगों ने दो बात समझा कि फिक्स पॉइंट ओ को ही बेटा सर्किल का हम लोग सेंटर बोलते हैं। ये जो कांस्टेंट डिस्टेंस होती है, ठीक है, माने जो सारे पॉइंट्स इस कांस्टेंट डिस्टेंस आर यूनिट पर बेटा ऐसे मूव कर रहे हैं, ठीक है, तो यही जो कांस्टेंट डिस्टेंस माने और line segment joining the centre of the circle to any point on the circle, ठीक है, is called the radius of the circle. बेटा एक ऐसी लाइन सेगमेंट जो सर्किल के सेंटर से बेटा और सर्कल पर स्थित किसी भी बिंदु को अगर जब मिलाओगे तो जो भी लाइन सेगमेंट बनेगा उसी को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ द सर्किल बोलते हैं। तो I hope आप समझ चुके होंगे कि सर्किल क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या होती है, सर्किल कहते किसको है, सेंटर किसको कहते हैं, रेडियस किसको कहते हैं। देखो यहाँ पर नोट में कुछ पॉइंट लिखा गया है। The fixed point is called the centre and the constant distance is called the radius of the circle. ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। और सुनो, a circle with centre O and radius R is denoted by C bracket में ओ आर। माने एक सर्कल जिसका सेंटर ओ है और जिसकी रेडियस आर है, उसको डिनोट कैसे करोगे, सी, ठीक है, फिर स्मॉल ब्रैकेट में ओ आर। अगर मान लो एक सर्कल है जिसका सेंटर, एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है और रेडियस 5 है, तो उसको कैसे डिनोट करोगे, सी स्मॉल ब्रैकेट में ओ कामा 5। मानी सर्कल है जिसका कि सेंटर ओ है और रेडियस कितना बेटा 5 है। आप इसको ऐसे डिनोट करोगे। तो I hope circle की डेफिनेशन समझ गए होंगे कि सर्कल क्या होता है। आइए अब देखिए सर्कल के कुछ टर्म्स होते हैं, जैसा आप देख सकते हैं लिखा गया terms related to circle. Circle से रिलेटेड कुछ टर्म्स होते हैं, ठीक है, जो हम लोग जान लेते हैं। तो आइए जानते हैं पहला रेडियस के बारे में। मैं रेडियस के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं, ठीक है, एक बार फिर से देखिए, ये देखिए ये सर्कल है, ये हमारा फिक्स्ड पॉइंट मतलब सर्किल का क्या है, सेंटर है। अब सुनो, इस सर्कल पर आपको पता है इन्फानाइट पॉइंट्स हैं, क्योंकि सर्कल बेटा इन अनंत बिंदुओं से, देखो इन्फानाइट पॉइंट्स है, ये सब इस सर्कल पर इन्फानाइट पॉइंट्स है, ठीक है, और सारे पॉइंट्स बेटा मूव कर रहे हैं इस फिक्स पॉइंट ओ से कांस्टेंट डिस्टेंस में मूव कर रहे हैं। तो सुनो, एक ऐसा लाइन सेगमेंट जो सर्किल के सेंटर और सर्कल पर स्थित किसी भी, ठीक है, पॉइंट को जब मिला दोगे तो जो भी लाइन सेगमेंट बनेगा उसी का नाम क्या होता है, रेडियस ऑफ द सर्कल। देखो लिखा गया है कि a line segment joining the centre and joining the centre and a point on the circle is called its radius. माने एक ऐसा लाइन सेगमेंट जो सर्किल के सेंटर को और सर्कल पर स्थित किसी भी पॉइंट को अगर मिला दोगे तो जो भी बेटा लाइन सेगमेंट बनेगा इसी लाइन सेगमेंट का नाम क्या होता है, रेडियस होता है, यही रेडियस होता है। अब सुनो, मैं पूछूं कि एक सर्कल में कितनी रेडियस हो सकती है बेटा, इनफाइनाइट रेडियस हो सकती है, क्योंकि इस सर्कल में बेटा इनफाइनाइट पॉइंट्स है। आप किसी भी पॉइंट को बेटा इस सर्किल के सेंटर से मिला दो, जो भी बेटा लाइन सेगमेंट बनेगा वो रेडियस होगा। देखो ओ बी, ये भी रेडियस, एक मान लो पॉइंट से यहाँ पर है, इसको भी मिला दोगे ये भी क्या हो जाएगा, रेडियस। तो आप देख सकते हैं कि ओ ए, ओ बी, ओ सी बेटा सब बेटा रेडियस है। तो एक सर्किल में बेटा इनफाइनाइट रेडियस होती है और सारी रेडियस बेटा लेंथ में आपस में इक्वल होंगी। क्लियर है, लेंथ में आपस में इक्वल होंगी, माने ओ ए जो होगा वो बिल्कुल बराबर होगा किसके, ओ बी के, और किसके बराबर, ओ सी के, क्योंकि ये जो डिस्टेंस होती है बेटा, ठीक है, ये जो डिस्टेंस है माने ओ ए, ओ बी, ओ सी बेटा, ठीक है, इस फिक्स पॉइंट ओ से बेटा एक कांस्टेंट डिस्टेंस पे ही तो मूव कर रहा है बेटा, ठीक है। तो ये जो हमारी कांस्टेंट डिस्टेंस होती है, इसी कांस्टेंट डिस्टेंस को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियस बोलते हैं। तो हम लोगों ने रेडियस क्या होता है ये समझ चुके हैं। आइए अगला समझते हैं। देखा सरकमफ्रेंस बेटा, किसको समझते हैं, सरकमफ्रेंस। और सुनो, सरकमफ्रेंस समझने से पहले एक टर्म्स होता है बेटा, हम लोग इसको समझते हैं पेरीमीटर। देखो पेरीमीटर, आप लोग पेरीमीटर के बारे में बेटा भली भांति जानते होंगे बाबू। पेरीमीटर जैसे अगर मैं बोलूं कि सर बताइए कि और इस ट्रिएंगल का पेरीमीटर क्या होगा, तो बोलेंगे सर कि जो ट्रिएंगल जो होता है उसका ट्रिएंगल जो पेरीमीटर होता है, पेरीमीटर का मतलब होता है परिमाप, परि का मतलब होता है चारों तरफ, माप का मतलब मेजरमेंट, इसके चारों तरफ की मेजरमेंट माने जो भी इसकी बाउंड्री है बेटा, इन तीनों बाउंड्री की जो लेंथ होगी वही इसका क्या होता है, परिमाप होता है, माने पेरीमीटर होता है, माने the sum of all sides. इसमें तीन साइड्स हैं और तीनों साइड मतलब ए बी, प्लस बी सी और प्लस सी ए, ठीक है। इन तीनों साइड को बेटा जोड़ देंगे, जो भी इसकी लेंथ होगी वही हमारा क्या कहलाएगा, पेरीमीटर। अगर मान लो जैसे क्वाड्रिलेटरल्स है, क्वाड्रिलेटरल्स है, इसकी चारों साइड को ऐड कर दीजिए, मान लीजिए ए बी सी डी, तो A B plus B C plus C D plus D A, माने जो बाउंड्री की बेटा जो लेंथ होगी यही इसका क्या होगा, पेरीमीटर होगा। माने पेरीमीटर का मतलब होगा कोई भी अगर पॉलीगन्स है, कोई भी अगर फिगर है, ठीक है, या कोई भी पॉलीगन्स है, ठीक है, तो उसकी सभी बेटा बाउंड्री का जो लेंथ होता है वही उसका क्या कहलाता है, पेरीमीटर। तो पेरीमीटर आप लोग जानते हैं, लेकिन अब इसमें देखो सर्किल के लिए, सर्किल के लिए क्या है बेटा, इस सर्किल का जो भी पेरीमीटर होगा, पेरीमीटर का मतलब बेटा इसकी जो भी बाउंड्री होगी, देखो boundary, the length of its boundary, ये जो बाउंड्री चारों तरफ की बेटा जो डिस्टेंस होती है, चारों तरफ की बेटा जो लेंथ होती है बेटा, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरीमीटर न बोल के सर्कल के टर्म में बेटा हम लोग बोलते हैं सरकमफ्रेंस। तो सरकमफ्रेंस असल में कुछ भी नहीं है, जो सर्कल का बेटा पेरीमीटर होगा, पेरीमीटर का मतलब जो सर्कल बेटा बाउंड्री की जो लेंथ होगी वही इसका क्या कहलाएगा, पेरीमीटर कहलाएगा। अच्छा सुनो, एक मैं एग्जांपल देता हूं। ये मान लो बेटा सर्कुलर क्या बेटा एक पार्क है, मान लीजिए एक, एक पार्क में आप घूमने गए हो, ठीक है, वो पार्क कैसा है, सर्कुलर। और आपसे कोई पूछ दे कि बताइए कि इस जो सर्कुलर पार्क है, पाथ है या जो सर्कुलर पार्क है इसका सरकमफ्रेंस कितना है। तो मान लीजिए आप बाइक से घूमने गए हो, ठीक है, आपने यहां से इसके यहां से बाइक आपने क्या किया, स्टार्ट किया। अब बाइक स्टार्ट करके बेटा इस सर्कुलर पाथ का बेटा एक राउंड, एक राउंड लगा दो, जितना भी, ठीक है, आपके बेटा बाइक में, ठीक है, आपका जो डिस्टेंस मेजर करने वाला बेटा होता है उसमें आपको बता देगा कि यहां से बेटा यहां तक आपने कितना डिस्टेंस चला, कितना डिस्टेंस कवर किया, ठीक है। तो जितना भी डिस्टेंस होगी, ठीक है, वही बेटा उसकी क्या कहलाएगी, बोलो, सरकमफ्रेंस कहलाएगी। तो सरकमफ्रेंस बेटा कुछ भी नहीं है, जो भी बेटा इस सर्कुलर पाथ बेटा चारों तो बाउंड्री की जो लेंथ होगी, बाउंड्री की जो लेंथ होगी वही बेटा क्या कहलाएगी, बोलो, सरकमफ्रेंस कहलाएगी। और सुनो देखो यहां लिखा गया the perimeter of a circle is called its circumference, माने जो भी सर्कल का पेरीमीटर होगा, पेरीमीटर क्या भाई, जो बाउंड्री की लेंथ होगी बेटा, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, सरकमफ्रेंस। और सुनो सरकमफ्रेंस को बेटा कैपिटल सी से डिनोट करते हैं। अब सरकमफ्रेंस का क्या फार्मूला होता है जब रेडियस पता हो, और सरकमफ्रेंस का बेटा क्या फार्मूला होता है जब डायमीटर पता हो। इस फार्मूले की बात हम लोग बेटा आगे करेंगे, पहले हम लोग टर्म्स समझते हैं कि सरकमफ्रेंस क्या होता है। तो मुझे जहां तक पूरी आशा बेटा आप लोग जो सरकमफ्रेंस जो टर्म्स है, एक सर्कल का जो टर्म्स सरकमफ्रेंस आप उसको समझ चुके होंगे। कुछ नहीं होता, सिंपल है, जो भी सर्किल का साफ साफ पेरीमीटर होगा वही क्या होगा, सरकमफ्रेंस, ठीक है। आइए आगे चलते हैं।
अगली पॉइंट हम लोग समझते हैं बेटा कॉर्ड। क्या समझते हैं? कॉर्ड। देखो कॉर्ड क्या होता है, देखो ये हमारा हो गया सर्कल, और आपको पता होना चाहिए कि सर्कल पे बेटा इनफाइनाइट पॉइंट्स, ठीक है, क्योंकि सर्कल बेटा इनफाइनाइट पॉइंट्स है, क्योंकि ये सर्कल बेटा ये देखो ये सब पॉइंट ही तो मूव करते हैं सब, ये सब सारे पॉइंट्स मूव कर रहे हैं, कहां से? एक फिक्स पॉइंट ओ से बेटा कांस्टेंट डिस्टेंस पे बेटा ये सारे पॉइंट्स क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। अब सुनो, तो सर्कल पे बेटा इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं। अब सुनो, अब किसी भी दो पॉइंट को आपस में मिला, किसी भी दो पॉइंट को, किसी भी दो पॉइंट को अगर आपस में मिला दोगे तो जो भी बेटा लाइन सेगमेंट बनेगा, ठीक है, उसी का नाम बेटा होता है कॉर्ड। माने कि a line segment joining any two points on the circle is called the chord of the circle. कहने का मतलब डेफिनेशन भी लिखा गया, और chord of a circle is a line segment joining any two points on the circle. बेटा किसी भी दो पॉइंट को सर्कल पे स्थित किसी भी आप दो पॉइंट को मिला दीजिए, ठीक है, किसी भी दो पॉइंट को मिला दीजिए, किसी भी दो पॉइंट को, किसी भी दो पॉइंट को, देखो ये सर्किल का सेंटर है, किसी भी दो पॉइंट को मिला दीजिए, ठीक है, किसी भी दो पॉइंट को मिला दीजिए, वो सब क्या कहलाएगा बेटा? कॉर्ड। अगर मैं बोलूं कि एक सर्कल में आप कितनी कॉर्ड ड्रा कर सकते हो, कहोगे सर तो सर्कल पर तो इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं, हम किसी भी दो पॉइंट्स को मिला सकते हैं। इसका मतलब कि एक सर्कल में बेटा इनफाइनाइट कार्ड्स होती है। क्लियर है? ये देखो सारी कार्ड है। अब देखो मैं पूछूं कि इन सभी कार्ड्स में अगर मैं पूछूं कि सबसे लंबी कार्ड कौन सी है, तो सुनो, अगर बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करोगे, ठीक है, तो जो सबसे लंबी कार्ड होगी बेटा, जो सर्किल के सेंटर से होके गुजरेगी, पास करेगी कार्ड बेटा, वह सबसे लंबी कार्ड होगी। तो देखो हमारी जो यही जो कार्ड है बेटा, ये सर्किल के सेंटर से होके पास कर रही है, ठीक है। तो इस बेटा कार्ड को बेटा हम लोग बोलेंगे, क्या बोलेंगे बोलो? डायमीटर बोलेंगे। माने सबसे लंबी कार्ड होगी और सबसे लंबी कार्ड को ही बेटा क्या बोला जाता है, सर्किल का बेटा डायमीटर बोला जाता है। तो अगला टर्म्स आएगा डायमीटर के लिए कि डायमीटर क्या होता है बेटा, कि अ कार्ड, ठीक है, which passes through the centre of the circle is called its diameter. माने एक ऐसी कार्ड बेटा जो सर्किल के बाबू सेंटर से होके गुजरे, उसी कार्ड को हम लोग बोलते हैं सर्किल का बेटा डायमीटर। तो आपने कार्ड समझा, सर्किल पे बेटा स्थित किसी भी दो पॉइंट को बेटा अगर आपस में ज्वाइन कर दोगे तो जो भी बेटा लाइन सेगमेंट बनेगा वो हमारा क्या होगा, कार्ड होगा। अगर वह कार्ड सर्किल के सेंटर से होकर गुजर रही है तो वो हमारी सबसे लंबी कार्ड होगी, और सबसे लंबी कार्ड ही बेटा सर्किल की बेटा क्या कहलाती है, डायमीटर कहलाती है। अच्छा, अगर मैं एक क्वेश्चन पूछूं कि एक सर्किल में कितने डायमीटर कर, ड्रा कर सकते हैं, तो सुनो भाई सर्किल में कितने डायमीटर ड्रा कर सकते हैं, तो ध्यान से देखना, ये भी तो कार्ड है, इसको भी हमने क्या किया, सर्किल के सेंटर से पास कराया। तो ये बेटा ये भी कार्ड हमारी क्या होगी, मान लो टी है और एस है, तो टी एस भी क्या होगी बेटा, बोलो सर्किल की डायमीटर ही होगी। और देखो तो वैसे बेटा ऐसी बहुत सारी कार्ड, ऐसी इनफाइनाइट कार्ड्स बेटा सर्किल के सेंटर से होके गुजार सकते हैं। इनफाइनाइट कार्ड्स बेटा सर्किल के सेंटर से होके पास कर सकती हैं, माने एक सर्किल में बेटा इनफाइनाइट नंबर ऑफ कार्ड्स होती है। क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि how many cards can be drawn in a circle, तो बोलेंगे infinite cards can be drawn through the, ठीक है, can be drawn in the circle बेटा। इनफाइनाइट कार्ड बेटा सर्किल में क्या किए जा सकती हैं, ड्रा किए जा सकती हैं, क्योंकि बेटा ठीक है इनफाइनाइट कार्ड बेटा सर्किल के सेंटर से होकर गुजार सकते हो, इसका मतलब इनफाइनाइट इसके डायमीटर भी होते हैं। इसका मतलब आपसे पूछा जाए कि इसमें कितने डायमीटर ड्रा कर सकते हैं, तो इनफाइनाइट डायमीटर ड्रा कर सकते हैं, ठीक है। अब ध्यान देना आगे, तो आपने कार्ड समझ लिया। अब देखो डायमीटर, डायमीटर मैं समझा चुका हूं, और diameter is a chord of a circle passing through the centre of the circle. बेटा जो हमारा डायमीटर होता है असल में वो कार्ड ही होता है सर्किल का, लेकिन वो कहां से गुजरता है, कहां से, passing through the centre of the circle. बेटा वो सर्किल के सेंटर से होकर गुजरता है। सुनो एक बार फिर से बता दे रहा हूं, देखो ये सर्किल का सेंटर, देखो एक कार्ड है, देखो कार्ड ये सर्किल के बेटा सेंटर से होकर गुजर रही है। देखो यहाँ पॉइंट ए है, ये पॉइंट देखो क्या बी है, तो हमने पॉइंट ए और पॉइंट बी को मिलाया, लेकिन ये बन गई कार्ड। और ये कार्ड की खासियत क्या है कि सर्किल के सेंटर से होकर गुजर रही है। इस कार्ड, इस कार्ड को बोलेंगे हम लोग बेटा डायमीटर। अब सुनो, सर्किल के सेंटर से और सर्किल पे स्थित किसी भी पॉइंट को अगर मिलाओगे बेटा तो उसको हम लोग बोलेंगे रेडियस। क्या बोलते हैं, रेडियस। सर्किल के सेंटर से बेटा और सर्किल पे स्थित किसी भी पॉइंट को जब मिलाते हैं तो वो क्या बनता है बोलो, रेडियस बनता है। अब सुनो, ये जो हमारा ए बी है, ठीक है, ए बी है जो डायमीटर है वो किसके इक्वल होगा, कहोगे सर ओ ए के इक्वल होगा प्लस ओ बी के इक्वल होगा। ये जो हमारा पूरा ए बी डायमीटर है, ए बी डायमीटर किसके equal, O A plus O B के इक्वल होगा। अब बात समझो, जो हमारा ए बी होगा बेटा, A B, A B diameter को मैं स्मॉल डी से रिप्रेजेंट कर दे रहा हूं। बात समझना, जो हमारा ए बी डायमीटर है इसको मैं स्मॉल डी से रिप्रेजेंट कर दे रहा हूं। अब सुनो, ओ ए कितना होगा, स्मॉल आर, ओ ए कितना होगा, स्मॉल आर, अब प्लस ओ बी भी कितना होगा, स्मॉल आर, माने रेडियस होगा भाई, O A radius, O B radius. तो डी इक्वल टू, ध्यान देना, D equal to R plus R equal to कितना, टू आर। तो आज के बाद याद रखना कि जो डायमीटर होता है बेटा वो रेडियस का दो गुना होता है। तो डी इक्वल टू बेटा कितना हो जाएगा, टू आर। और सुनो, अगर यहां से अगर आप आर निकालोगे तो टू चला जाएगा नीचे, तो डी अपान के टू, तो आर इक्वल टू बेटा नोट कर लेना डी अपान के टू। इसका पर नोट्स जल्दी से बनाइए आप लोग, इसका नोट्स आप लोग जल्दी से बनाइए।
ठीक है, आई होप इसका नोट्स आप लोग बना चुके होंगे। D equal to two R या R equal to D upon K two, clear है। चलिए आगे हम लोग समझते हैं। देखो सेकेंड क्या होता है। सेकेंड को समझने से पहले आपको एक चीज समझना होगा, क्या है, लाइन के बारे में। लाइन आप लोग जानते होंगे, लाइन देखो ऐसे, ये लाइन हो गई ए और ए बी, इसको बोलते हैं लाइन। लाइन को डिनोट कैसे किया जाता है, ए बी, इसके तरफ क्या दोनों तरफ तीर होती है। ये जो लाइन बेटा होती है किसी प्लेन पर दोनों तरफ तीर होती है, माने दोनों तरफ इसका बेटा इंडलेसली बेटा, ठीक है, आप दोनों डायरेक्शन में क्या कर सकते हो, एक्सटेंड कर सकते हो, ठीक है। ये लाइन का सिंबल होता है बेटा, लाइन ऐसे ए बी इसके ऊपर ऐसे कर देंगे, दोनों तरफ एरो होगी, एरो होगी, ठीक है, ये लाइन हो गया। अब सुनो, एक ऐसी लाइन जो, एक ऐसी लाइन जो सर्कल को, सर्कल को बेटा, जो सर्कल को दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हुए बेटा निकल जाए, उस लाइन को बेटा बोलते हैं। मान लो ये लाइन एल है सपोज, ये लाइन सपोज एल है, ये जो लाइन है सर्कल को बेटा दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हुए बेटा गुजर रही है, तो इसी लाइन को बेटा बोलेंगे सेकेंड। क्या बोलेंगे, सेकेंड। बेटा ये सर्किल की बेटा क्या होगी, सेकेंड। सेकेंड का मतलब हिंदी में होता है छेदक रेखा, माने दो पॉइंट पे बेटा इसको क्या करते, इंटरसेक्ट करते हुए निकल जाए, ठीक है, इस लाइन को बेटा क्या बोलेंगे, सेकेंड। डेफिनेशन देखो, a line which intersect a circle in two distinct point is called a secant of the circle. बेटा एक ऐसी लाइन, ठीक है, जो सर्किल को बेटा दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हुए बेटा गुजर रही हो, तो उस लाइन को हम बोले लोग क्या बोलेंगे, सेकेंड बोलेंगे, सेकेंड, ठीक है, सेकेंड सर्किल का सेकेंड होगा। अब सुनो आगे आपको अगला टर्म मिलेगा टेंजेंट। क्या मिलेगा, टेंजेंट। अब सुनो टेंजेंट क्या होता है कि एक ऐसी लाइन जो सर्कल को बेटा, ठीक है, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, ठीक है, वन पॉइंट पे, एग्जैक्टली वन पॉइंट पे बेटा इंटरसेक्ट करते हुए निकल जाए, ठीक है, तो इस लाइन को बेटा बोलेंगे हम लोग क्या, टेंजेंट बोलेंगे। देखो ये जो हमारी ए बी लाइन है, इस सर्किल को बेटा बस केवल एक पॉइंट पी पर ही, ठीक है, इंटरसेक्ट करते हुए निकल गई, एग्जैक्टली वन पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हुए निकल गई, तो बेटा इस लाइन ए बी को हम लोग बोलेंगे, ए पी बी को क्या बोलेंगे, सर्किल का टेंजेंट। और सुनो ये जो लाइन है, ठीक है, सर्किल को जिस पॉइंट पे बेटा इंटरसेक्ट कर रही है, इस पॉइंट को याद रखो, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको बोलते हैं point of contact, point of contact बोलते हैं। इस पॉइंट पी को बोलते हैं बेटा पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, माने कि जो टेंजेंट ए बी सर्किल को पॉइंट पी पर अगर इंटरसेक्ट कर रही है बेटा, ये पॉइंट पी क्या कहलाएगा, point of contact. Important point है, आप इसको नोट करिएगा, ठीक है। तो देखो लिखा गया कि a line that intersect the circle in exactly one point, ठीक है, एग्जैक्टली एक ही पॉइंट पे बेटा अगर ये लाइन सर्किल को अगर इंटरसेक्ट कर रही है, टच करते हुए निकल जा रही है, तो समझ लेना इस लाइन को क्या बोलेंगे, टेंजेंट बोलेंगे। क्लियर है, आई होप आप लोग समझ चुके होंगे।
आइए आगे हम लोग बात करते हैं कि position of a point with respect to a circle, ठीक है, माने किसी भी पॉइंट पी का पोजीशन सर्किल के रिस्पेक्ट में क्या होगा, ठीक है। तो तीन कंडीशन होती है बेटा। अगर मान लो एक पॉइंट पी, एक पॉइंट पी सर्कल के बेटा इंटीरियर पार्ट में लाई कर रहा है, सर्कल का अंदर लाई कर रहा है, तो अगर ओ से लेके पी तक की डिस्टेंस, ओ से लेकर के पी तक की डिस्टेंस अगर बेटा लेस है किसके, सर्किल के रेडियस से, तो समझ लेना कि यह पॉइंट पी बेटा सर्कल के बेटा अंदर लाई करेगा। माने कि ओपी की जो डिस्टेंस होगी अगर इस रेडियस से बेटा कम है तो समझ लेना इस पॉइंट पी की जो पोजीशन होगी बेटा इंटीरियर ऑफ द सर्कल होगी। बात समझो, अब point P is said to lie, इस पॉइंट पी को ठीक है लाई कहा जाएगा, किसमें कहां लाई करेगा, ठीक है, इनसाइड द सर्कल, सर्कल के अंदर लाई करेगा। कब, जब ओ से लेके पी तक की जो डिस्टेंस होगी, ठीक है, वो लेस होगी किससे, सर्किल के रेडियस से, तो समझ जाना कि जो पॉइंट पी बेटा होगा सर्कल के बेटा इनसाइड बेटा अंदर लाई करेगा। लेकिन अगर ओ से लेके पी तक की डिस्टेंस, ओ से लेके पी तक की डिस्टेंस एग्जैक्टली बेटा सर्किल की अगर रेडियस के अगर इक्वल है तो समझ जाना जो पॉइंट पी होगा वो सर्कल पर लाई करेगा, ठीक है, बोला जाएगा point P lies on the circle. देखो on the circle, point P circle पर लाई करेगा कब, जब ओपी किसके इक्वल हो, आर की इक्वल, माने ओ से लेके पी तक के जो डिस्टेंस है बेटा वो सर्किल की रेडियस के अगर इक्वल है तो समझ जाना जो पॉइंट पी कहां लाई करेगा, सर्कल पर लाई करेगा। अगला पॉइंट आउटसाइड द सर्कल, अगर पॉइंट पी सर्कल के आउटसाइड लाई करेगा कब, जब ओ से लेकर के पी तक की डिस्टेंस, ओ से लेकर के पी तक की डिस्टेंस बेटा वो ग्रेटर हो जाए, सर्किल की रेडियस से क्या हो जाए, ग्रेटर हो जाए, तो समझ जाना कि पॉइंट पी बेटा सर्कल के आउटसाइड लाई करेगा। तो आपने देखा कि किसी भी पॉइंट पी की बेटा पोजीशन, किसी भी पॉइंट पी की पोजीशन, किसी भी पॉइंट पी की position with respect to a given circle, given circle के रिस्पेक्ट में क्या होगा। तो आपने देखा कि ओपी अगर बेटा लेस है सर्किल की रेडियस से तो पॉइंट पी इनसाइड लाई करेगा। अगर ओपी बराबर क्या है, रेडियस क्या है, तो समझ लेना पॉइंट पी सर्कल पर लाई करेगा। अगर ओपी बेटा ग्रेटर है किससे, सर्किल की रेडियस से, तो पॉइंट पी बेटा सर्कल के आउटसाइड लाई करेगा। ये तीन पॉइंट थी, ठीक है, सर्कल की किसी भी पॉइंट पी की position with respect to circle हम लोगों ने देख लिया। अगला इंटीरियर ऑफ द सर्कल बेटा, भाई सर्कल का इंटीरियर क्या कहलाता है, सुनो, अगर ये मान लो बेटा कोई सर्कल है, तो अगर कोई पॉइंट पी अगर वह सर्कल पर लाई करे, सर्कल पर लाई करे, मान लो बी सी, या कोई पॉइंट पी सर्कल के अंदर लाई करे, ठीक है, माने कहने का मतलब कि ओपी, अगर ओपी बेटा ओ से लेके पी तक जो डिस्टेंस है, ठीक है, वह रेडियस के बराबर हो या रेडियस से क्या हो, कम हो, तो समझ लेना, ठीक है, उसको बोलेंगे इंटीरियर ऑफ द सर्कल। माने कि कोई भी पॉइंट पी या तो एग्जैक्टली ओ से लेके पी तक की डिस्टेंस या तो रेडियस के इक्वल हो या तो, ठीक है, ओपी क्या हो, रेडियस से कम हो, ठीक है। इन सभी पॉइंट्स को क्या बोलेंगे, वो कहां, उसका क्या बोलेंगे, इंटीरियर ऑफ द सर्कल। देखो, a point P lies in the interior of the circle C O R if OP, ठीक है, is equal to or less than R. अगर ओपी बेटा रेडियस के इक्वल है या ओपी रेडियस से बेटा कम है तो उसको बोलेंगे पॉइंट पी कहां लाई कर रहा है, interior of the circle लाई कर रहा है। इस बात को ध्यान देना। एक्सटीरियर ऑफ द सर्कल क्या होता है, एक्सटीरियर ऑफ द सर्कल का मतलब अगर ओपी बेटा रेडियस से बेटा ग्रेटर है तो समझ लेना कि पॉइंट पी बेटा वो कहाँ लाएगा, एक्सटीरियर ऑफ द सर्कल। तो माने इंटीरियर ऑफ द सर्कल का मतलब हो गया कि अगर ओपी बेटा, ठीक है, रेडियस के बराबर हो या ओपी रेडियस से कम हो तो उसको बोलते हैं इंटीरियर ऑफ द सर्कल बोलते हैं, ठीक है। लेकिन ओपी अगर रेडियस से बड़ा हो तो उसको बोलते हैं बेटा एक्सटीरियर ऑफ द सर्कल। ये दो पॉइंट आप हमेशा याद रखना, ठीक है। अगला देखो सर्कुलर बेटा रीजन क्या होता है भाई, सर्कुलर रीजन क्या होता है। देखो एक सर्कल हो गया, एक सर्कल हो गया, ठीक है। तो इस बेटा सर्कल के द्वारा बेटा, ठीक है, जितनी भी एरिया, ठीक है, जो भी घिरी है, जितनी भी एरिया बेटा बाउंड होगी, ठीक है, इन सबको बोल, बोलते क्या, सर्कुलर रीजन, या इसको हम लोग सर्कुलर डिस्क भी बोलते हैं। तो अगर कोई भी, ठीक है, कोई भी रीजन बेटा या तो इस सर्कल पर लाई करे या तो सर्कल के अंदर लाई करे, ठीक है, इन सबको बोलते हैं बेटा सर्कुलर रीजन। और सर्कुलर रीजन को हम लोग सर्कुलर डिस्क भी बोलते हैं। सुनो देखो definition, the region consisting, the region consisting of all points with R, ठीक है, all points with R either on the circle or lie inside the circle is called, ठीक है, the circular region or circular disc. ध्यान देना, कोई भी बेटा पॉइंट या तो सर्कल पर लाई करे या सर्कल के इंटीरियर पॉइंट, पॉइंट में लाई करे, ठीक है। तो जो भी रीजन होगा पूरा ये बेटा इसको कहेंगे हम लोग क्या बोलेंगे, सर्कुलर रीजन बोलेंगे, ठीक है। और सर्कुलर रीजन को बेटा हम लोग सर्कुलर डिस्क बोलते हैं। तो अगर मैं जहां भी अगर आगे बोलूं कि सर्कुलर डिस्क, तो समझ लेना बेटा कि सारी एरिया जो एक सर्कल क्या कर रहा है, कवर कर रहा है। तो सर्कल क्या क्या एरिया कवर करेगा, ठीक है, इस सर्कल के अंदर और जो भी सर्कल पर पॉइंट लाई करेगा, ये पूरी जो एरिया होगी बेटा, ठीक है, इसको हम लोग बोलेंगे, ठीक है, सर्कुलर रीजन। इसको थोड़ा सा मैं अगर शेडेड कर दूं तो देखो शेडेड कर दूं, हम्म, चलो इसको देखो मैं पूरा शेडेड कर दे रहा हूं, इन सबको बोलेंगे बेटा सर्कुलर रीजन। कोई भी पॉइंट या तो सर्कल पर लाई करे, या तो सर्कल पर लाई करे, या तो सर्कल के अंदर लाई करे, इन सभी को बेटा बोलेंगे देखो सर्कुलर डिस्क। ध्यान से देखना, ये सब बेटा बेटा सर्कुलर डिस्क हो गई हमारी, समझ रहे? ये पूरी बेटा हमारी क्या हो जाएगी, ये सर्कुलर डिस्क। बात समझना सब, ठीक है, याद रखो, ठीक है। अच्छे से इसको रंग दे रहा हूं, देखो सर्कुलर डिस्क ऐसे, भाई जो भी एरिया, जो भी बेटा एरिया बेटा ऐसे बाउंड हो रही है बेटा, ठीक है, घिरी एरिया, ये सब हमारी क्या कराएगी बोलो, सर्कुलर डिस्क हो गई। बात समझ, तो ये माने ये सर्किल कितना एरिया कवर करेगा, जो देखो रेड कलर में है ना, ये सब इतना एरिया कवर करा, ये हमारी क्या होगी बोलो, एक सर्कुलर डिस्क हो गई, ठीक है। तो कोई भी पॉइंट या तो सर्कल पर लाई करे या तो सर्कल के अंदर लाई करे, माने जो घिरी एरिया है इसी को बेटा हम लोग बोलेंगे ये हमारा सर्कुलर डिस्क हो गया, समझ गए, या सर्कुलर रीजन हो गया। माने सर्कल इतनी एरिया क्या कर रहा है, इस प्लेन पर क्या कर रहा है, कवर कर रहा है, बाउंड कर रहा है, ये हमारा बेटा सर्कुलर डिस्क हो जाएगा या सर्कुलर रीजन हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो अगली पॉइंट देखो कॉन्सेंट्रिक सर्किल क्या होता है भाई, कॉन्सेंट्रिक सर्किल क्या होता है, देखो ये दोनों सर्किल है, ये भी सर्किल है, अच्छा कलर दूसरा ले लेते हैं हम लोग, देखो बात समझना सब, देखो ये भी सर्किल है और ये भी सर्किल है, इसका सेंटर ओ, इसका सेंटर ओ डैश, इन दोनों का देखो सेंटर अलग अलग है, ये भी सर्किल था, ये भी सर्किल था, लेकिन देखो दोनों का सेंटर अलग अलग है ना। लेकिन कॉन्सेंट्रिक सर्किल किसको बोलेंगे कि ऐसे सर्किल जिनका सेंटर सेम हो और रेडियस अलग अलग हो, ऐसे सर्किल्स को बेटा कॉन्सेंट्रिक सर्किल बोला जाता है। हिंदी में बोलते हैं सकेंद्री वृत्त, माने जिसका ऐसे वृत्त जिसका केंद्र सेंटर एक ही हो। ये सेंटर एक सर्किल हो गया, एक सर्किल ए बी हो गया, और दोनों सर्किल की खासियत क्या है कि दोनों का सेंटर बेटा एक ही है और दोनों की रेडियस अलग है। इस रेडियस को बेटा हम लोग स्मॉल are और इसकी रेडियस को बड़े सर्किल कैपिटल आर, ठीक है बेटा, इसको बोलेंगे हम लोग कॉन्सेंट्रिक सर्किल, ठीक है। तो ऐसे सर्किल्स जिनका सेंटर सेम हो और रेडियस क्या हो, अलग अलग हो, तो ऐसे बेटा सर्किल्स को हम लोग बेटा बोलते हैं कॉन्सेंट्रिक सर्किल। देखो डेफिनेशन लिखा गया, circles which have the same centre and different radii are called concentric circle. बेटा ऐसे सर्किल बेटा जिनका सेंटर सेम हो और रेडियस क्या हो, डिफरेंट डिफरेंट हो बेटा, तो ऐसे सर्किल को बोला जाता है कॉन्सेंट्रिक सर्किल बोला जाता है। और सुनो एक मैं आपको बात बता देता हूं, हो सकता है आगे हो सकता है टॉपिक मिले, देखिए है कि नहीं, नहीं ठीक है। क्या लिखा गया, एरिया ऑफ अ सर्किल। उससे पहले मैं आपको कुछ चीजें बताता हूं।
ये जो हमारा कंसेंट्रिक सर्किल हो गया, तो यहाँ पे देखो दो कंसेंट्रिक सर्किल है, एक छोटा एक बड़ा है। तो देखो तो दो कंसेंट्रिक सर्किल अगर मैं बीच पूछूं एरिया, मैं पूछूं कि दो दोनों सर्किल है, जो दोनों क्या है कॉन्सेंट्रिक सर्किल है, तो दोनों कॉन्सेंट्रिक सर्किल के बीच की एरिया क्या होगी, तो बड़े सर्किल की एरिया में से छोटे सर्किल की एरिया माइनस कर दोगे, माने देखो मैं इस को रंग दे रहा हूं ऐसे, देखो यही वाली एरिया, इसी एरिया को बेटा हम लोग बोलेंगे, ठीक है, area between two concentric circle. ये जो रेड, ठीक है, कलर से बेटा रंग रहा हूं बेटा, इन क्या दोनों सर्किल के बीच की एरिया यही है, ठीक है, एरिया ही है। और इस एरिया को बेटा हम लोग एक नाम देते हैं, क्या नाम देते हैं, बोलते हैं एरिया ऑफ रिंग। क्या बोलते हैं, area of ring, area of ring. जब भी बोला जाए कि एरिया ऑफ रिंग तो समझ जाना बेटा कि दो कॉन्सेंट्रिक सर्किल की बीच की एरिया जो होती है उसी को बेटा हम लोग एरिया ऑफ रिंग बोलते हैं। इस बड़े सर्किल की एरिया में से इस छोटे सर्किल की एरिया माइनस कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, इन दोनों सर्किल के बीच की एरिया। देखो बड़ा सर्किल है छोटा सर्किल है, इन दोनों सर्किल के बीच की एरिया यही ना होगा, ठीक है। देखो इस कैपिटल आर को बोलते हैं आउटर रेडियस और स्मॉल are को बोलते हैं इनर रेडियस। तो बड़े सर्किल की एरिया, देखो सर्किल की एरिया का जो फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर होता है, पाई आर स्क्वायर. तो पाई आर स्क्वायर में से बेटा ये छोटा सर्किल की जो एरिया होगी वो स्मॉल पाई आर स्क्वायर, अगर माइनस कर दोगे बेटा ये क्या हो जाएगी, एरिया ऑफ रिंग, ठीक है। इसको हिंदी में बोलते हैं वलय का क्षेत्रफल। वलय हिंदी में क्या बोलते हैं, वलय का क्षेत्रफल। वलय का क्षेत्रफल का मतलब कि दोनों सर्किल के बीच की जो एरिया होती है बेटा यही आपका वलय होता है। इसी, इसी वलय का क्षेत्रफल को बेटा हम लोग अंग्रेजी में एरिया ऑफ रिंग बोलते हैं, ठीक है, जो कि pi r square minus small pi r square होता है। इसकी चर्चा हम लोग अभी आगे करेंगे। यहाँ पर कंसेंट्रिक सर्किल था तो आपको बता दिया। आगे देखो, देखो आर्क ऑफ अ सर्कल क्या है, आर्क ऑफ अ सर्कल। भाई सर्कल का आर्क क्या होता है, आर्क को कैसे डिनोट करते हैं, ठीक है। आर्क सेंटर पर एंगल भी बनाता है, उसको हम लोग सेंट्रल एंगल के नाम से जानते हैं, ठीक है। आर्क में माइनर आर्क भी होता है, मेजर आर्क भी होता है। अगर माइनर और मेजर आर्क दोनों अगर, ठीक है, माने दो अगर एक सर्कल के बेटा अगर दो टुकड़े किए जाए और दोनों टुकड़े अगर आपस में इक्वल हो जाए तो उसको हम लोग सेमी सर्किल बोलते हैं। थोड़ा सा इस पर हम लोग डिटेल बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि आर्क क्या होता है। थोड़ा सा मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं। जैसे देखो आप लोग बैंगल, बैंगल का मतलब समझ चूड़ी, ठीक है, जो हम लोगों की मम्मी, ठीक है, लोग पहनती चूड़ी, ठीक है, चूड़ी। अगर एक बैंगल देखो किस शेप की होती है, क्योंकि सर जो बैंगल होती है वो तो क्या सर्कुलर शेप की होती है, ठीक है, सर्कल ही है। अगर बैंगल बेटा ये मान लो बैंगल चूड़ी अगर ये टूट जाए यहां से और यहां से ब्रेक हो जाए, ब्रेक हो जाएगा तो इसका दो टुकड़ा हो जाएगा, इसका दो टुकड़ा हो जाएगा, एक टुकड़ा, एक टुकड़ा ऊपर वाला, एक टुकड़ा ऊपर वाला और एक टुकड़ा इसका, इसका एक टुकड़ा नीचे वाला, एक टुकड़ा नीचे वाला। ये सर्किल का सेंटर सपोज मान लो ओ, ठीक है, ध्यान देना।
इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, ठीक है, इसको सी कर दिया और सपोज इसको डी कर दिया, बात समझना। तो एक टुकड़ा कौन सा हो गया, ए सी बी, एक टुकड़ा कौन सा हो गया, बी डी ए, ठीक है। इन्हीं दोनों टुकड़ों को बेटा हम लोग क्या बोलेंगे, सर्किल का बेटा आर्क बोलेंगे। क्या बोलेंगे, आर्क। असल में आर्क क्या होता है, a continuous piece of a circle is called an arc. Circle का बेटा एक कंटिन्यूअस टुकड़ा, देखो ये पूरा हमारा कंप्लीट सर्कल था, कंप्लीट बैंगल थी, यहां से लेके यहां तक क्या है बोला, इस पूरे बैंगल का, इस पूरे सर्किल का एक कंटिन्यूअस टुकड़ा ही तो है। इसी बेटा टुकड़े को बेटा हम लोग बोलते हैं क्या, आर्क। सर्किल का बेटा आर्क बोलते हैं, ठीक है। ये भी कंटिन्यूअस टुकड़ा है, इसको भी हम लोग क्या बोलते हैं, आर्क बोलते हैं। और सुनो, आर्क को कैसे डिनोट किया जाता है, देखो लिखेंगे जो आर्क हमारा एसीबी है, देखो जो हमारा आर्क जो एसीबी है, आर्क ए सी बी को डिनोट कैसे किया जाता है, लिखोगे ए सी, देखो ए सी बी लिख करके ऐसे, देखो ऐसे ऐसे कर दोगे, इसको पढ़ा जाएगा आर्क ए सी बी। या इस आर्क ए सी बी को सिंपली बस आप ऐसे लिख सकते हो, बस पहला पॉइंट ए, लास्ट वाला पॉइंट बी लिख करके बेटा इसको ऐसे कर दो, बस ये आर्क ए बी हो गया। अब देखो इस वाले आर्क को कैसे लिखेंगे, जो हमारा arc A R C, A R C arc जो हमारा बी डी ए है, बी डी ए है, इसको कैसे डिनोट करेंगे, लिखेंगे बी डी ए, इसके ऊपर ऐसे कर देंगे, हमारा आर्क बी डी ए हो गया, हमारा आर्क बी डी ए हो गया। अच्छा, इसको सिंपली आप लिख सकते हो पहला पॉइंट बी और लास्ट वाला पॉइंट ए, बस इसको पूरा ना लिख करके बी ए ऐसे भी कर दोगे तो हमारा आर्क हमारा क्या बी से लेकर के ए तक भी हमारा आर्क बी हो गया, बस समझ रहे हो। हालांकि ये माइनर आर्क है, ये मेजर आर्क है। अभी क्यों माइनर आर्क है, ये मेजर आर्क क्यों है, मैं इसकी भी बातें कर लेता हूं। सुनो, ये हमारा सर्किल का सेंटर हो गया। अब देखो एक शब्द होता है सेंट्रल एंगल, मिलेगा आपको आगे, अभी बता दे रहा हूं सेंट्रल एंगल। अब देखो सेंट्रल एंगल क्या होता है कि the angle subtended by arc, ठीक है, at the centre of the circle is called central angle. देखो ये जो हमारा आर्क ए सी बी है, इस सेंटर पर देखो angle A O B, angle हमारा ए ओ बी बना रहा है। इस ए ओ बी को हमने क्या मान लिया, थीटा। तो बेटा यही जो थीटा बेटा है ये हमारा सेंट्रल एंगल है। इस आर्क ए बी के द्वारा जो भी सेंटर जो बना एंगल होगा वो हमारा क्या होगा, सेंट्रल एंगल। इसको मैंने थीटा से डिनोट कर दिया। बात समझ रहे हो कि नहीं? अगर ये सेंट्रल एंगल थीटा का मान, थीटा का मान अगर 180 डिग्री से बेटा अगर कम है, जो भी आर्क बेटा सेंटर पर सेंट्रल एंगल थीटा अगर 180 डिग्री से कम बनाएगा तो बेटा इस आर्क को बेटा हम लोग बोलेंगे माइनर आर्क।
क्या बोलेंगे बोलो? माइनर आर्क बोलेंगे। और देखो ऊपर वाला भी आर्क है, अब देखो ये ऊपर वाला आर्क बेटा, ये जो मान लो थीटा, इसको डैश मान लो, थीटा सपोज डैश मान लो, अगर ये जो थीटा डैश बेटा, ठीक है, अगर 180 डिग्री से देखो बेटा ये यहां से लेके यहां तक 180 डिग्री से अधिक है, ठीक है, तो बेटा इस वाले आर्क को बेटा बोलेंगे हम लोग मेजर आर्क। क्या बोलेंगे? मेजर आर्क बोलेंगे। तो I hope आप समझ चुके होंगे कि माइनर आर्क किसको बोलेंगे और मेजर आर्क किसको बोलेंगे, ठीक है। तो एंगल अगर आपको पता है तो एंगल के थ्रू आप बता सकते हो कि इस जो ये आर्क है माइनर आर्क होगा कि मेजर आर्क होगा। अगर सेंट्रल एंगल थीटा का मान बेटा अगर 180 डिग्री से कम है तो समझ जाना जो आर्क होगा वो हमारा माइनर आर्क होगा। अगर सेंट्रल एंगल थीटा बेटा अगर 180 डिग्री से अधिक होगा, माने ऊपर वाला आर्क बेटा अगर सेंटर पर जो सेंट्रल एंगल जो भी थीटा डैश बना रहा है, ठीक है, अगर 180 डिग्री से अगर ज्यादा बना रहा हो तो समझ जाना वो वाला आर्क क्या होगा, मेजर आर्क होगा। I hope आप लोग आर्क के बारे में समझ गए होंगे। अच्छा, एक बात मैं आर्क के बारे में और बता रहा हूं, थोड़ा सा समझो। जैसे देखो ये हमारा क्या हो गया, सर्कल, इसको ऐसे ए बी कर लो। अच्छा, ए बी से पहले एक चीज और जानो, ऐसे ये मान लो हमारा क्या हो गया, डायमीटर। क्या हो गया, डायमीटर। ये हमारा डायमीटर हो गया, ए ओ बी डायमीटर हो गया। अब ध्यान देना, एक जो डायमीटर होता है, ठीक है, सर्कल को बेटा टू इक्वल आर्क में डिवाइड करता है, माने कि और diameter divides a circle into two equal arcs, ठीक है। एक बेटा जो डायमीटर होगा सर्कल को बेटा दो इक्वल आर्क में डिवाइड करेगा, एक आर्क नीचे वाला, एक आर्क नीचे वाला और एक आर्क ऊपर वाला, एक आर्क ऊपर वाला, एक आर्क देखो ऊपर वाला। अब खासियत क्या होगी, इन दोनों आर्क की जो लेंथ होगी वो आपस में इक्वल, इन दोनों आर्क की जो लेंथ होगी ये आपस में क्या होगी, इक्वल। माने यहां से यहां तक जो भी लेंथ होगी उतना ही लेंथ क्या होगी, यहां से यहां तक की होगी। माने कि एक बटा डायमीटर सर्कल को टू इक्वल आर्क में डिवाइड करता है, ठीक है। और इन प्रत्येक आर्क को ही बेटा बोलते हैं सेमी सर्किल। बोलो क्या बोलेंगे, सेमी सर्कल बोलेंगे। इसको भी क्या बोलेंगे, सेमी सर्कल। क्या बोलेंगे, सेमी सर्कल बोलेंगे। I hope semi circle क्या होता है आप लोग समझ गए होंगे। माने कि अगर एक डायमीटर सर्कल को बेटा टू इक्वल आर्क में डिवाइड करता है, इन प्रत्येक आर्क को ही बेटा क्या बोलते हैं, सेमी सर्किल। तो हम लोग जो माइनर आर्क था और जो मेजर आर्क था उसकी डेफिनेशन हम लोग एक तरह से और डिफाइन कर सकते हैं कि देखो इसको मान लो, सुनो, ये मान लो सी, यहां से यहां तक क्या मान लो डी, तो सुनो ये जो ये वाली जो लेंथ होगी, यहां से यहां तक की लेंथ, देखो सी डी आर्क की जो लेंथ होगी इसको मैं मान ले रहा हूं कि स्मॉल एल, और देखो डी से लेके डी से लेकर के डी से लेकर के पूरा सी तक जो मेजर आर्क की लेंथ होगी उसको मैं मान ले रहा हूं कि कैपिटल एल, क्या कैपिटल एल। देखो तो अगर माइनर आर्क की लेंथ को डिफाइन करना दूसरे शब्दों में, ठीक है, तो अगर इस जिस भी आर्क की लेंथ सेमी सर्किल की लेंथ से अगर कम है तो समझ जाना वो माइनर आर्क, और जिस भी आर्क की लेंथ सेमी सर्किल की लेंथ से बेटा अधिक है तो समझ जाना वो हमारा क्या होगा, मेजर आर्क होगा। मेरे कहने का मतलब कि the length of arc, the length of arc is less, is less than the length of the semi circle is called a minor arc, is called a minor arc. मेरे कहने का मतलब बेटा कि जिस भी आर्क की लेंथ अगर सेमी सर्कल की लेंथ से अगर बेटा कम है, देखो सेमी सर्कल की लेंथ कहां से कहां तक होगी, यहां से लेके यहां तक सेमी सर्कल की लेंथ होगी, और यहां से यहां तक आर्क हमारी क्या हो, यहां से यहां, यहां तक आर्क क्या माइनर आर्क है। इस माइनर आर्क की जो लेंथ है बेटा इस सेमी सर्कल की लेंथ से बेटा कम है, इसलिए इस लेंथ को बेटा, इस आर्क ऑफ लेंथ को बोलेंगे माइनर आर्क बोलेंगे। और देखो यहां से यहां तक जो हमारी आर्क बेटा वो मेजर आर्क की लेंथ है, इस मेजर आर्क की लेंथ बेटा इस सेमी सर्कल की लेंथ से बेटा क्या ज्यादा है, इसलिए इस वाले आर्क को क्या बोलेंगे हम लोग, मेजर आर्क बोलेंगे। और माइनर आर्क की लेंथ को बेटा स्मॉल एल से डिनोट करते हैं, और जो मेजर आर्क है उसकी लेंथ को बेटा कैपिटल एल से डिनोट करते हैं। और सुनो, माइनर आर्क की लेंथ, माइनर आर्क की लेंथ और प्लस मेजर आर्क की लेंथ अगर दोनों को जोड़ दोगे तो जितनी भी सर्किल की सरकमफ्रेंस होगी वो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि सर्किल का सरकमफ्रेंस क्या होती है, इन चारों तरफ की बाउंड्री का लेंथ ही सर्कल का सरकमफ्रेंस होता है। तो यहां से यहां तक स्मॉल एल और यहां से यहां तक कैपिटल एल, दोनों लेंथ को जोड़ देंगे वो सर्कल के क्या सरकमफ्रेंस के बराबर हो जाएगा। इसका मतलब कि माइनर आर्क की लेंथ और मेजर आर्क की लेंथ, ठीक है, दोनों का समेशन ही सर्कल के सरकमफ्रेंस के बेटा बराबर होता है। तो I hope आप लोग आर्क के बारे में समझ गए होंगे। तो आर्क को हम लोग दो प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं कि माइनर होगा कि मेजर। एक तो आपको सेंट्रल एंगल पता हो, अगर सेंट्रल एंगल थीटा 180 से कम हो समझ जाना वो आर्क आपका माइनर आर्क होगा। अगर सेंट्रल एंगल थीटा 180 डिग्री से अधिक हो तो समझ जाना वो हमारा क्या होगा, बोलो आपका मेजर आर्क होगा। या तो आर्क की लेंथ सेमी सर्किल की लेंथ से बेटा कम है तब भी आपका माइनर आपका आर्क होगा। अगर आर्क की लेंथ सेमी सर्कल की लेंथ से बेटा अधिक हो समझ जाना वो आपका मेजर आर्क होगा। और माइनर आर्क की लेंथ और मेजर आर्क की लेंथ दोनों का समेशन सर्कल के बेटा पेरीमीटर अर्थात सर्कमफ्रेंस के बेटा बोलो क्या होता है, बराबर होता है। इतनी बातें आप लोग ठीक है आर्क के बारे में जानते रहिएगा। आगे बहुत सारे फार्मूला बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा, अभी उसके जो टर्म्स है उसी को बता रहा हूं।
सेंट्रल एंगल, सेंट्रल एंगल को बेटा हम लोग बोलते हैं degree measure of the arc. मैंने बताया, बता चुका हूं कि जो भी बेटा आर्क, जो भी आर्क बेटा सेंट्रल पर, सेंटर पर जितना भी एंगल सबटेंड करता है उसी बेटा एंगल को हम लोग क्या बोलते हैं, सेंट्रल एंगल। माने कि the angle subtended by arc, ठीक है, at the centre of the circle is called central angle. माने कि जो भी बेटा आर्क का सेंटर पर जितना भी एंगल सबटेंड करेगा, ठीक, उसी का नाम क्या होता है, सेंट्रल एंगल। या सेंट्रल एंगल को दूसरे शब्दों में बेटा बोलते हैं degree measure of an arc. क्या बोलते हैं, degree measure of an arc. Arc के द्वारा जो भी बेटा सेंटर पर जो भी एंगल बनता है उसी को हम, हम लोग क्या बोलते हैं, डिग्री मेजर बोलते हैं। इस बात को आप लोग हमेशा याद रखना। और सुनो एक चीज मैं और बता दे रहा हूं, अगर बताओ एक क्वेश्चन पूछूं कि बेटा इस सेमी सर्किल के बेटा डिग्री मेजर क्या होगा, कहोगे सर जो सेमी सर्किल का जो डिग्री मेजर होगा वह 180 डिग्री होगा, क्योंकि ये जो सेमी सर्किल बेटा इस सेंटर पर 180 डिग्री का एंगल बनाता है, तो बेटा इस वाले आर्क को क्या बोलेंगे, सेमी सर्किल बोलेंगे। और ध्यान देना the degree measure of a semi circle is 180 degree होता है। ऊपर वाला भी सेमी सर्किल है क्योंकि ये हमारा डायमीटर है तो ठीक है, ये भी हमारा कितना 180 डिग्री, 180, 180 कितना 360 डिग्री। माने कहने का मतलब है कि बेटा इस सर्किल के बेटा डिग्री मेजर कितना होगा, तो बेटा ये जो सर्किल होता है इस पूरे सेंटर बेटा टोटल 360 डिग्री के एंगल क्या करता है, सबटेंड करता है। ये पूरा जो सर्किल है बेटा इस सेंटर पर 360 डिग्री के एंगल सबटेंड करता है। इसलिए याद रखना the degree measure of circle is 360 degree, लेकिन the degree measure of semi circle is 180 degree and the degree measure of minor arc is less than 180 degree और degree measure of major arc is greater than 180 degree. इस बातों का ध्यान देना। अभी एक टर्म्स मिलेगा आपको आगे, quadrant of a circle. Quadrant of a circle क्या होता है कि सर्किल का बेटा एक, एक चौथाई part, one fourth of a circle is called a quadrant of a circle. सुनो, जैसे सर्किल हो गया, देखो दो परपेंडिकुलर डायमीटर, एक हमारा ए बी डायमीटर है और एक हमारा क्या है, सी डी डायमीटर है। इन दोनों डायमीटर की खासियत क्या है कि दोनों डायमीटर बेटा आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। अगर दो अगर परपेंडिकुलर डायमीटर होंगे तो समझ लेना सर्किल को चार इक्वल टुकड़ों में, कितने, चार इक्वल टुकड़ों में डिवाइड करेंगे। इस प्रत्येक टुकड़े को बेटा क्या बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं हम लोग, quadrant ऑफ अ सर्किल बोलते हैं। ध्यान देना, ये पूरा हमारा अगर सर्कुलर डिस्क हो गया, अगर सर्कुलर डिस्क को बेटा दो परपेंडिकुलर डायमीटर बेटा फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं, इस प्रत्येक बेटा पार्ट को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, quadrant ऑफ अ सर्किल बोलते हैं। बोलो क्या बोलते हैं, बोलेंगे quadrant ऑफ अ सर्किल बोलेंगे। अब सुनो, ये जो हमारा quadrant होता है, quadrant होता है, ठीक है, इसका जो सेंट्रल एंगल बेटा होता है वह 90 डिग्री का होता है। क्या होता है बोलो, 90 डिग्री का होता है, ठीक है। क्योंकि ये प्रत्येक आर्क आपस में इक्वल होंगे तो x plus x plus x plus x फोर एक्स इक्वल टू तीन सौ साठ डिग्री, एक्स निकालोगे तो नब्बे डिग्री आएगा। तो याद रखना the degree measure of quadrant is नब्बे डिग्री, या बोल सकते हो कि the central angle of a quadrant is नब्बे डिग्री, माने जो quadrant का जो सेंट्रल एंगल होता है वो नब्बे डिग्री को होता है। माइनर आर्क का सेंट्रल एंगल 180 डिग्री से कम, मेजर आर्क का सेंट्रल एंगल 180 डिग्री से ज्यादा। और सेंट्रल एंगल किसका, इस सेमी सर्किल का 180 डिग्री, और सेंट्रल एंगल किसका, पूरा सर्किल का कितना, 360 डिग्री। सेंट्रल एंगल को ही बेटा बोलते क्या, degree measure of an arc बोलते हैं। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले पॉइंट देखते हैं क्या है। सेमी सर्किल, ये मैं आपको बता चुका हूं। और diameter of a circle divides it into और two equal arcs, each of these two arcs is called semi circle. एक बेटा सर्किल का जो डायमीटर होता है उस सर्कल को बेटा दो इक्वल आर्क में डिवाइड करता है, इन्हीं प्रत्येक इक्वल आर्क को ही बेटा क्या बोला जाता है, सेमी सर्किल बोल, बोला जाता है। ये मैं आपको बता चुका हूं। The degree measure of a semi circle is 180 degree. अभी हम लोग पीछे तो बात कर रहे थे कि सेमी सर्किल के बेटा जो डिग्री मेजर होता है वह कितनी डिग्री, 180 डिग्री, ये भी कितनी 180 डिग्री, ठीक है, मैं आपको बता चुका हूं। आगे आगे देखो, minor and major arcs of a circle, ये भी मैं आपको बता चुका हूं, यहां भी लिखा भी है, इसको भी देख लो। जैसे सर्कल हो गया, ऐसे कर लो ए बी, माइनर आर्क की लेंथ को बेटा हम लोग स्मॉल एल से डिनोट करते हैं और मेजर आर्क की जो लेंथ होती है उसको कैपिटल एल से डिनोट करते हैं। ये जो माइनर आर्क होता है बेटा, सेंटर जो सेंट्रल एंगल थीटा बनाता है 180 डिग्री से कम बनाता है और ये वाला 180 डिग्री से आपका ज्यादा बनाता है। तो सुनो क्या लिखा है, if the length of an arc is less than the length of the arc of the semi circle, करा है यदि इस आर्क की length semi circle, semi circle की लेंथ से बेटा, सेमी सर्किल की लेंथ से बेटा, ठीक है, सेमी सर्किल, सेमी सर्किल की लेंथ से अगर कम है, कम है तो समझ जाना इस वाले आर्क को क्या बोलेंगे, बोलो क्या बोलेंगे, माइनर आर्क बोलेंगे। वैसे सेमी सर्किल क्या होगा, ये ऐसे और ये ऐसे, इसको सी और डी, तो देखो सी से लेके पूरा ये डी तक हमारा सेमी सर्किल की लेंथ होगी और ए से लेके बी तक हमारी ये माइनर आर्क की लेंथ होगी। इस माइनर आर्क की जो लेंथ बेटा इस सेमी सर्किल की लेंथ से बेटा ये तो कम ही तो है, इसलिए इस आर्क को बोलेंगे हम लोग semi circle, sorry minor arc बोलेंगे, ठीक है। और देखो ऊपर वाला देखो बी से लेके ए तक ये हमारा क्या है, मेजर आर्क की लेंथ है। इस मेजर आर्क की लेंथ बेटा इस सेमी सर्किल की लेंथ से बेटा ज्यादा है, इसलिए बेटा यहां से यहां तक की जो लेंथ होगी बेटा उसको हम लोग बोलेंगे, क्या बोलेंगे बोलो, मेजर आर्क बोलेंगे। लिखा भी है आगे कि ठीक है, सेमी सर्कल, ठीक है, then it is called a minor arc, otherwise it is a major arc. माने कि अगर माइनर आर्क नहीं होगा तो दूसरा क्या हो जाएगा, मेजर आर्क होगा। एक माइनर आर्क है तो दूसरा क्या हो जाएगा, मेजर आर्क हो जाएगा। तो याद रखना बेटा कि जिस भी बेटा आर्क की लेंथ बेटा, ठीक है, सेमी सर्कल की लेंथ से बेटा, ठीक है, अगर कम है तो उस आर्क को हम लोग बोलेंगे माइनर आर्क। लेकिन जिस आर्क की लेंथ बेटा सेमी सर्कल की लेंथ से बेटा अधिक हो उसको क्या बोलेंगे, मेजर आर्क बोलेंगे। ये मैं आपको पीछे ही समझा चुका था, डेफिनेशन अपना नोट करते चलना। सेगमेंट ऑफ अ सर्कल, भाई ये सेगमेंट ऑफ अ सर्कल क्या होता है, ये चीज क्या होती है, आओ इसको समझते हैं। देखो एक हमारा देखो सर्कल हो गया, क्या हो गया, सर्कल हो गया। अब सुनो, एक हमारा कार्ड हो गया, card, card A B card हो गया, ये हमारा आर्क हो गया, ठीक है, ये सर्कल का सेंटर ओ हो गया, ठीक है। तो कार्ड के द्वारा और करस्पॉन्डिंग बेटा आर्क के द्वारा जो भी बेटा एरिया, ठीक है, बाउंड होगी, जो भी घिरी एरिया होगी, इसी को बेटा हम लोग बोलते हैं सेगमेंट। क्या बोलते हैं, सेगमेंट बोलते हैं, सेगमेंट ऑफ अ सर्किल, ठीक है। माने कि the region bounded by arc, ठीक है, and a chord is called a segment of a circle, ठीक है। अब सुनो, देखो definition, the part of the circular region, भाई सर्कुलर रीजन का, ठीक है, पार्ट, कौन सा पार्ट, जो बाउंडेड माने घिरा हो, किसके द्वारा घिरा हो, एन आर्क, आर्क के द्वारा घिरा हो, एंड कार्ड, कार्ड के द्वारा घिरा हो, including the arc and the chord. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसमें आर्क भी इंक्लूड होना चाहिए और कार्ड भी क्या इंक्लूड होना चाहिए, ठीक है। तो जो भी एरिया होगी बेटा उसको बोलेंगे हम लोग सेगमेंट। क्या बोलेंगे, is called segment of the circle. Simple है, ठीक है। किसी भी सर्किल का बेटा, किसी भी सर्कुलर रीजन का वह पार्ट जो कार्ड के द्वारा और आर्क के द्वारा घिरा हो, लेकिन सर्कल का कार्ड और आर्क दोनों उसमें इंक्लूड होना चाहिए, उस एरिया को बेटा बोलेंगे सेगमेंट ऑफ अ सर्किल। अब सुनो, अब देखो तो ये हमारा क्या हो गया, सेगमेंट हो गया। अब इस सेगमेंट को बेटा हम लोग बोलेंगे माइनर सेगमेंट। क्या बोलेंगे, माइनर सेगमेंट बोलेंगे। क्यों माइनर सेगमेंट बोलेंगे, इसलिए बोलेंगे क्योंकि ये वाला जो सेगमेंट है बेटा, ये कौन सा, ये कैसा आर्क है, क्योंकि ये माइनर आर्क है, ठीक है। तो जो बेटा जो माइन, जो भी सेगमेंट बेटा माइनर आर्क को इंक्लूड करेगा उस सेगमेंट को हम बोलेंगे माइनर सेगमेंट। और जो भी आर्क बेटा मेजर, जो भी सेगमेंट मेजर, मेजर आर्क को इंक्लूड कर रहा हो उस आर्क, उस सेगमेंट को हम लोग बोलेंगे मेजर सेगमेंट। क्या बोलेंगे, मेजर सेगमेंट।
ठीक है, देखो ये हमारा सेगमेंट है, क्यों? क्योंकि कार्ड के द्वारा और आर्क के द्वारा घिरी एरिया है, ठीक है, और इस सेगमेंट में हमारा मेजर आर्क है, इसलिए इसको हम लोग बोलेंगे मेजर सेगमेंट। इस पूरी एरिया को मेजर सेगमेंट बोलेंगे। और इस वाले सेगमेंट में हमारा माइनर आर्क इंक्लूड था, इसलिए इस सेगमेंट को हम लोग क्या बोलेंगे, माइनर सेगमेंट। एक पॉइंट है कि जो सर्किल का सेंटर होता है वो बेटा मेजर सेगमेंट में ही लाई करता है, माने कि the centre of the circle lies in the major segment. हमेशा बेटा जो सर्किल का सेंटर होगा वो मेजर सेंटर, मेजर सेगमेंट में ही बेटा लाई करेगा, माइनर सेगमेंट में सर्किल का सेंटर कभी भी लाई नहीं करेगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसे बेटा याद किए रखना। तो इसका मतलब हम लोग सेगमेंट समझ चुके हैं। सेगमेंट बेटा कुछ भी नहीं होता, सिंपल होता है, किसी कार्ड के द्वारा और करस्पॉन्डिंग आर्क के द्वारा, ठीक है। जो भी घिरी एरिया होती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सेगमेंट। और याद रखना कि सेगमेंट में सर्कल का कार्ड और साथ साथ आर्क दोनों इंक्लूड होता है। और सुनो, एक होता अल्टरनेट सेगमेंट, माने कि माइनर सेगमेंट और मेजर सेगमेंट को ही बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, अल्टरनेट सेगमेंट बोल, बोलते हैं। अगर कोई बोलेगा what is the alternate segment, देखो लिख दे रहा अल्टरनेट सेगमेंट, अल्टरनेट सेगमेंट। अब देखो अल्टरनेट सेगमेंट क्या होता है कि minor and major segment are called alternate segment, माने माइनर सेगमेंट और, अ, मेजर सेगमेंट को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, एक शब्दों में आपको अल्टरनेट सेगमेंट बोलते हैं। बात समझ रहे कि नहीं? माने एक शब्दों में अगर माइनर सेगमेंट और मेजर सेगमेंट को बोलना है तो बोल देंगे अल्टरनेट सेगमेंट। क्लियर है? अब माइनर सेगमेंट की एरिया और मेजर सेगमेंट की एरिया अगर दोनों की बेटा एरिया जोड़ोगे तो जितना भी सर्कल का बेटा एरिया होगा उसके बराबर होगा, क्योंकि देखो ये वाली एरिया और ये वाली एरिया दोनों को जोड़ दोगे तो जितनी भी सर्कल की एरिया होगी पाई आर स्क्वायर उसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, अगले पॉइंट देखो, अगले पॉइंट क्या है, अल्टरनेट सेगमेंट ऑफ अ सर्कल। ये मैं आपको बता चुका हूं। देखो माइनर एंड मेजर सेगमेंट, ठीक है, of a circle are called the alternate segment of a circle. ये मैं आपको बता चुका हूं। जो माइनर सेगमेंट और मेजर सेगमेंट कोई बेटा क्या बोलते हैं, सर्कल का अल्टरनेट सेगमेंट बोलते हैं, ये मैं आपको बता चुका हूं। आगे देखो सेक्टर ऑफ अ सर्कल, भाई ये क्या होता है, देखो अगर ये हमारा अगर सपोज सर्कल हो गया, ठीक है, और मान लो ए से लेके बी तक ये हमारा कौन सा आर्क हो गया, माइनर आर्क हो गया। इस माइनर आर्क और सर्कल का सेंटर ओ को इस पॉइंट ए से मिला दो, ये रेडियस हो गया। सर्कल के सेंटर को बेटा इस बी को मिला दो, ये भी हमारा रेडियस हो गया। यहाँ दो रेडियस और करस्पॉन्डिंग आर्क के बेटा द्वारा जो घिरी एरिया होती है बेटा, इसी को हम लोग बोलते हैं सेक्टर। क्या बोलते हैं, S E C T O R क्या बोलते हैं बोलो? सेक्टर बोलते हैं। माने the area bounded by arc and two bounding radii is called sector of the circle. माने एक ऐसी एरिया जो आर्क के द्वारा और टू बाउंडिंग रेडियाई के द्वारा घिरी हो, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? सेक्टर। अब ये वाला सेक्टर में क्या है कि माइनर सेक्टर है, माइनर आर्क है, ठीक है। इस वाले सेक्टर में बेटा कौन सा आर्क इंक्लूड है? माइनर आर्क इंक्लूड है, इसलिए इसको हम लोग बोलेंगे माइनर सेक्टर। क्या बोलेंगे? माइनर सेक्टर। अब देखो ऊपर वाला भी देखो सेक्टर होगा, क्यों? ये पूरा आर्क हो गया, कैसा आर्क है? मेजर आर्क है, और ये दो रेडियाई है कि द्वारा जो घिरी एरिया है इसको भी क्या बोलेंगे? सेक्टर। लेकिन इस वाले सेक्टर में बेटा आपका मेजर आर्क इंक्लूड है, इसलिए इसको हम लोग बोलेंगे मेजर सेक्टर। क्या बोलेंगे? मेजर सेक्टर। फिर से देख लो, the region enclosed by an arc and arc and a circle, ठीक है, आर्क क्या लिखा है? The region enclosed by an arc of a circle, ठीक है, आर्क ऑफ अ सर्कल, आप, आप आर्क का सब, the region enclosed by an arc of a circle this, ठीक है, and its two bounding radii, two bounding radii is called a sector of the circle. माने कि, कि रीजन किसके द्वारा बाउंडेड होना चाहिए, किसके द्वारा इंक्लोज होना चाहिए? सर्कल के आर्क के द्वारा और टू बाउंडिंग रेडियाई के द्वारा। जो भी रीजन बेटा इंक्लोज होगा, घिरा होगा, उसी को हम लोग बेटा बोलते हैं सेक्टर। अब ये वाला सेक्टर माइनर सेक्टर क्यों? क्योंकि इस सेक्टर में बेटा आपका माइनर आर्क इंक्लूड है, इसलिए माइनर सेक्टर। इस वाले आर्क में बेटा मेजर आपका आर्क इंक्लूड है, इसलिए मेजर सेक्टर। और सुनो, इस माइनर सेक्टर की एरिया और मेजर सेक्टर की एरिया, दोनों की एरिया का अगर जोड़ दिया जाए तो बेटा जितनी भी सर्कल की एरिया होगी उसकी आपका बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों ने समझ लिया कि माइनर सेक्टर क्या होगा, मेजर सेक्टर क्या होगा, दोनों की एरिया जोड़ेंगे तो सर्कल की एरिया के बराबर हो जाएगा, ठीक है। हम लोगों ने सेक्टर समझा। आगे देखो, quadrant ऑफ अ सर्कल, ये मैं आपको समझा चुका हूं, फिर आया समझ लो। One fourth of a circle is called a quadrant. भाई सर्कल का बेटा एक चौथाई भाग ही बेटा क्या होता है, सर्कल का quadrant होता है। और डिग्री मेजर जो quadrant का होता है मैंने बताया था वो नब्बे डिग्री होता है, आप लोग याद रखना। देखो formula on area of a circle, sector and segment. बेटा हम लोग अब फार्मूला की बात करने जा रहे हैं कि सर्कल की एरिया क्या होगी, सेमी सर्कल की एरिया क्या होगी, समझ रहे हो ना, quadrant की एरिया क्या होगी, सर्कुलर एरिया ऑफ रिंग क्या होगी। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि सेक्टर की एरिया क्या होगी। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि जो आर्क की लेंथ क्या होगी, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि सेगमेंट की एरिया क्या होगी। इन सब फार्मूला की बात करने वाले हैं। फिर हम लोग अभी आगे आगे बात करेंगे कि अगर दो सर्कल अगर इंटरनली टच करें तो क्या कंडीशन होगी, अगर दो सर्कल एक्सटर्नली टच करें तो क्या कंडीशन होगी, ठीक है, क्योंकि इस पर आपका डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इन सब की बातें हम लोग करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग समझते हैं सारे फार्मूले के बारे में, सर्कल का सर्कमफ्रेंस क्या होता है और उसकी एरिया क्या होती है, वन बाई वन करके हम लोग समझते हैं। ठीक है, आइए देखो, तो देखिए अब आप लोग क्या करिए, नोट्स बनाना शुरू कर दीजिएगा। ठीक है, सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूं कि जो सर्कल का बेटा सर्कमफ्रेंस होता है वह क्या होता है, उसकी मैं बात करूंगा। देखो, जब सर्कल की बेटा सर्कमफ्रेंस की हम लोग बात करने जा रहे हैं तो इसमें देखो हुआ क्या कि चाहे आप कोई भी सर्कल लो, दुनिया का कोई भी सर्कल, छोटे से छोटे या बड़ा से बड़ा, कोई भी सर्कल लो, कोई भी सर्कल लो, इसकी सर्कमफ्रेंस को मान लो सी वन और इसके डायमीटर को मान लो डी वन, इसके सर्कमफ्रेंस को मान लो सी टू और इसके डायमीटर को मान लो डी टू, इसके सर्कमफ्रेंस को मान लो सी थ्री और इसके डायमीटर को क्या मान लो डी थ्री, और इसके सर्कमफ्रेंस को मान लो सी फोर और इसके डायमीटर को क्या मान लो डी फोर मान लो। तो हुआ क्या, अब देखो ये हमारा सर्कल हो गया। इस सर्कल को बेटा यहां से जब कट करके बेटा ना आप ऐसे ऐसे फैलाओगे ना, एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगा। आप लोगों के पास बेटा रबड़ होगा, रबड़ जो सर्किल का शेप का रबड़ होता है, जो बाद में भी लगाया जाता है सर्कुलर शेप का, उस बेटा रबड़ को बेटा क्या करना, आप कैंची से एक जगह से कट करना, कट करके बेटा उसको ऐसे करके फैलाना, ऐसे स्ट्रेट दोनों हाथों से एकदम टाइट कर देना, तो जानते हो वह क्या बन जाएगा, देखो एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगा। और जो यहां से यहां तक की जो लेंथ होगी बेटा, यही इसकी क्या होगी, सरकमफ्रेंस होगी सी वन, समझ रहे हो ना। और इसके डायमीटर से, इसके सरकमफ्रेंस बेटा इसके डायमीटर डी वन से आप डिवाइड कर देना। जब डिवाइड करोगे ना तो बेटा यहां से यहां तक की लेंथ को मेजर कर ही सकते हो, और जो भी यहां से यहां तक लेंथ होगी बेटा वही सर्किल के बेटा सरकमफ्रेंस कहलाएगी। ठीक है, इसी सर्कल को बेटा ऐसे फोल्ड कर दोगे ये इस शेप में हो जाएगा, यही जो लेंथ है ये चारों तरफ की ऐसी लेंथ हो जाएगी, कट करके फैलाओगे ऐसे लेंथ हो जाएगी। तो मेजर करके बेटा मेजर कर लेना, प्रैक्टिकल कर लेना आप घर पर, यहां से यहां तक जो भी लेंथ होगी वही सर्किल का सर्कमफ्रेंस होगी, और इसके डायमीटर से डिवाइड करोगे तो आपको एक वैल्यू निकल के आएगी। उस वैल्यू वैल्यू क्या निकल के आएगी, 3.14, ठीक है, 572 ऐसे करके वैल्यू निकलती आएगी। ठीक है, डिवाइड करोगे तो ये वैल्यू, ठीक है, इसको करते जाना, डिवाइड करते जाना, इसका रिमाइंडर कभी भी जीरो आने वाला नहीं है। माने एक ऐसी डेसिमल आएगी, ठीक है, जो क्या होगी, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग डेसिमल आएगी। अब डिवाइड करते जाना किसी भी सर्किल के सर्कमफ्रेंस में, उसके डी डायमीटर से डिवाइड करोगे तो आपको 3.14 समथिंग समथिंग वैल्यू मिलती जाएगी। एक कैसी वैल्यू मिलेगी आपको, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग वैल्यू मिलेगी, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग वैल्यू मिलेगी। ठीक है, और जो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग डेसिमल होता है, वैसे बेटा नंबर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर बोलते हैं, ठीक है। अब सुनो, अब यहाँ भी, अब देखो यहाँ से कट करके इसको भी बेटा आप जब फोल्ड करोगे तो हमारा क्या हो जाएगा सी टू, इसके डायमीटर, इसके डायमीटर डी टू से डिवाइड करोगे, एग्जैक्ट एकदम सेम यही वैल्यू मिलेगी three point one four five seven, ये समथिंग यही वैल्यू मिलेगी। और देखो इसको भी एक जगह से कहीं से भी कट करके, ठीक है, ऐसे फोल्ड करके बेटा, ठीक है, इसके डायमीटर सी थ्री ना, इसके सरकमफ्रेंस में, इसके सरकमफ्रेंस में इसके डायमीटर से ही डिवाइड करोगे तो 3.14, ठीक है, समथिंग यही वैल्यू मिलेगी जो सब में मिल रही थी। फिर इस वाले सर्किल के भी बेटा कहीं से बेटा कट करके इसको ऐसे फोल्ड करोगे, एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, मान लो सी फोर, ठीक है, इसका सरकमफ्रेंस कितना हो गया सी फोर, तो सी फोर में भी बेटा इसके डायमीटर डी फोर से अगर डिवाइड करोगे तो यही वैल्यू 3.1457 यही वैल्यू मिल रही है। तो हम लोगों ने देखा कि चाहे छोटा से छोटा क्यों ना सर्किल हो, चाहे खूब बड़ा से बड़ा क्यों ना सर्किल हो, उसके बेटा सरकमफ्रेंस में उसी के बेटा डायमीटर से अगर हम लोग डिवाइड कर रहे हैं तो एक बेटा कांस्टेंट वैल्यू मिल रही है। यही कांस्टेंट वैल्यू सब में मिल रही है, हर एक सर्कल के लिए है, हर एक सर्कल के यही कांस्टेंट वैल्यू आ रही है। अब इस कांस्टेंट वैल्यू को बोल दिया गया, क्या बोल दिया गया, इस कांस्टेंट वैल्यू का एक नाम रखा गया, पाई रखा गया। इस कांस्टेंट वैल्यू का क्या नाम रख दिया भाई, पाई रख दिया गया। इस कांस्टेंट वैल्यू को एक नाम दे दिया गया पाई। अच्छा पाई क्यों दिया गया, पाई के बेटा लेटिन जो मीनिंग होता है वह सरकमफ्रेंस से मतलब होता है, पेरीमीटर से मतलब होता है, इसलिए इसको, इस कांस्टेंट वैल्यू को ही, ठीक है, आपको पाई दे दिया, क्योंकि पाई का जो लेटिन नेम होता है, ठीक है बेटा, वो सरकमफ्रेंस पेरीमीटर से रिलेटेड होता है, इसलिए इसको पाई रख दिया गया, इसी कांस्टेंट वैल्यू को पाई रख दिया गया। इसका मतलब एक बात हम लोग बोल सकते हैं, दुनिया का कोई भी सर्किल हो, ठीक है, उसके सर्कल, उसके सरकमफ्रेंस और उसके डायमीटर में जो रेशियो होता है वो बेटा कांस्टेंट रेशियो होता है, 3.14 होता है, उसी वैल्यू को हम लोग आज के बाद याद रखेंगे पाई। ये जो वैल्यू है इसी वैल्यू को नाम क्या दे दिया गया, पाई। जरा क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसका मतलब बोल सकते हैं कि what is pi, what is pi, pi is the ratio of circumference, ठीक है, टू द डायमीटर. सर्कमफ्रेंस और डायमीटर का रेशियो ही बेटा क्या कहलाता है, पाई कहलाता है। आज के बाद मत भूलना। क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो c is equal to क्या हो जाएगा, पाई का डी में करो, c is equal to क्या हो जाएगा, पाई डी। तो आज के बाद याद रखना कि अगर सर्कल का बेटा सरकमफ्रेंस निकालना हो, अगर आपको डायमीटर पता हो तो पाई में डी का मल्टीप्लाई कर देंगे, डायमीटर का मल्टीप्लाई कर देंगे, बेटा सर्कल का बेटा क्या निकल जाएगा, सरकमफ्रेंस निकल जाएगा। और आपको मैं एक बात बता चुका हूं कि डी इक्वल टू बेटा टू are, आपको बता चुका हूं, जो डायमीटर होता है बेटा रेडियस का दोगुना होता है। अगर डी का मान, अगर डी का मान अगर यहां पर टू are रख दोगे, ठीक है, तो देखो c is equal to two पाई को यहाँ लिख लो और आर को बाद में। तो सी is equal to बेटा कितना हो गया बोलो, टू पाई आर. माने सर्कल का बेटा सर्कमफ्रेंस अगर आपको निकालना हो, अगर दिया क्या है सर्कल का बेटा अगर रेडियस दिया है तो सी इक्वल टू फार्मूला क्या लगाओगे, टू पाई आर. इसका मतलब हम लोगों ने प्यारा दो फार्मूला देख लिया। क्या, सर्कल का जो सर्कमफ्रेंस, सर्कल का circumference C is equal to हम लोगों ने पाई डी देखा और सी इज इक्वल टू क्या देखा, टू पाई आर देखा, ठीक है। बेटा दोनों फार्मूला बेटा सर्कल का बेटा सर्कमफ्रेंस निकालने का होता है। अगर आपको डायमीटर पता हो, ठीक है, तो बस डायमीटर का पाई में मल्टीप्लाई कर देना, पाई कितना 3.14 जो वैल्यू है, ठीक है, इसी वैल्यू में बेटा इसके डायमीटर का मल्टीप्लाई कर देना, निकल जाएगा सर्कल का सर्कमफ्रेंस, मतलब उसकी बाउंड्री की लेंथ पता चल जाएगी। अगर अगर आपको रेडियस पता हो तो देखो टू पाई में, टू पाई में बेटा उस रेडियस का मल्टीप्लाई कर देना, क्या निकल जाएगा, सर्कल का सर्कमफ्रेंस निकल जाएगा। तो आज के बाद मत भूलना कि आ, सर्कल का जो सर्कमफ्रेंस का फार्मूला क्या होता है, क्या होता है, पाई डी होता है। अगर भूल भी जाए तो आपको पता होना चाहिए कि सी और डी का रेशियो ही पाई कहलाता है, तो C equal to pi D हो जाएगा। और डी का मान रख दोगे टू आर, तो डी का मान क्या रख दोगे, टू आर रख दोगे तो टू पाई आर हो जाएगा। क्लियर है। तो हम लोगों ने किसके बारे में जाना, सर्कल के बेटा सर्कमफ्रेंस के बारे में हम लोगों ने जाना, ठीक है। आओ हम लोग बात करते हैं कि सर्कल की बेटा एरिया क्या होगी, सर्कल की एरिया को, ये सर्कल बेटा कितनी एरिया क्या करेगा, ठीक है, इनक्लोज करेगा, कितनी एरिया बेटा इस प्लेन पर बाउंड करेगा। बेटा इसकी एरिया बेटा मैं यहाँ पर आपको डायरेक्टली बस फार्मूला लिख दे रहा हूँ, इसकी एरिया आप याद कर लेना। सर्कल की बेटा जो एरिया होती है बाबू वो होती है पाई में बेटा रेडियस के स्क्वायर से बेटा मल्टीप्लाई कर दोगे, इस सर्कल की बेटा आपको एरिया निकल जाएगी। इस पाई में बेटा कांस्टेंट वैल्यू में बेटा सर्कल की भी जो भी रेडियस होगी उसके स्क्वायर का बेटा इस पाई में मल्टीप्लाई कर दोगे, सर्कल की बेटा आपको जो भी एरिया होगी वो आपको पता चल जाएगी, ठीक है। अच्छा, हम लोग एक बात जानते हैं कि जो आर होता है वह डी अपान के टू, आप जानते हो ना जो रेडियस होता है बेटा वो डायमीटर का क्या होता है, आधा होता है। अगर हम देखें तो सी is equal to इस आर के जगह हम लोग रख सकते हैं डी अपान के टू, रख दो तो पाई इस डी के आर के जगह रख देना कितना, डी अपान के टू, स्क्वायर है तो आप भी क्या कर देना, स्क्वायर कर देना, तो ए इक्वल टू बेटा हो जाएगा पाई और डी स्क्वायर, अब देखो टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर। तो आज के बाद याद रखना अगर सर्कल का अगर आपको डायमीटर पता हो और एरिया निकालना हो तो आप इस फार्मूले से डायरेक्ट निकाल सकते हो, कितना, पाई डी स्क्वायर अपान के फोर, माने पाई आर स्क्वायर करोगे तो बस केवल सर्कल की एरिया होगी, लेकिन पाई डी स्क्वायर अपान के फोर कर दोगे ए बी सर्कल की एरिया, जहां आपका डी डायमीटर है लेकिन यहाँ पर आर क्या है, रेडियस है। लिख सकते हो जो आर है बेटा रेडियस है, रेडियस है, लेकिन यहाँ पर जो डी है बेटा वो सर्कल के बेटा क्या बोलो, डायमीटर है, ठीक है। तो अगर सर्कल बेटा डायमीटर पता हो तो area pi D square upon की फोर से आप डायरेक्ट निकाल सकते हो। अदरवाइज अगर आपको डायमीटर पता हो तो आप पहले रेडियस निकाल लो, ठीक है। रेडियस कैसे निकालोगे, डायमीटर का आधा कर देना, रेडियस निकल जाएगी। जब रेडियस निकल जाएगी तो इस फार्मूले पर पुट करके बेटा सर्कल की एरिया निकाल लेना। अदरवाइज आप रेडियस नहीं निकालना चाहते हो, आप चाहते हो कि डायरेक्ट अगर डायमीटर दिया हो तो एरिया निकाल लें, तो आप इस फार्मूला का इस्तेमाल करके आप डायरेक्ट एरिया क्या कर सकते हो, फाइंड आउट कर सकते हो। तो हम लोगों ने देखा इस सर्कल की एरिया, फिर से देखो सर्कल का सर्कमफ्रेंस टू पाई आर या पाई डी, सर्कल की एरिया पाई आर स्क्वायर या पाई डी स्क्वायर अपान के फोर। क्लियर है? अब आगे देखो, तो सर्कल की एरिया हम लोग देख लिए। अब देखो हम लोग बात करेंगे कि, अ, सेमी सर्कल के लिए, ठीक है। तो एरिया क्या होगी सेमी सर्कल की? एरिया ऑफ सेमी सर्किल, भाई सेमी सर्कल की एरिया क्या होगी? सुनो, ये हमारा सर्कल, तो एक जो डायमीटर होता है बेटा सर्कल को, ठीक है, सर्कुलर डिस्क को, ठीक है, टू इक्वल रीजन में डिवाइड करता है, ठीक है, ऐसे करके, ठीक है। तो इस सेमी सर्कल की एरिया क्या होगी, इसको मैं मिटा दे रहा हूं, बस इस सेमी सर्कल की एरिया क्या होगी भाई, तो पूरा सर्कल की एरिया पाई आर स्क्वायर, तो सेमी सर्कल की एरिया कितनी, कितनी होगी, पाई आर स्क्वायर का आधा, तो ये हो जाएगा बेटा पाई आर स्क्वायर अपान की टू बेटा, या one upon two pi r square, याद रखना one upon two pi r square बोल सकते हो, पाई आर स्क्वायर अपान के टू बोल सकते हो, या तो अदरवाइज वन अपान के टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है, ऐसे लिख लो वन अपान के टू पाई आर स्क्वायर सबसे अच्छा। सेमी सर्कल की एरिया बेटा one upon two pi r square, आप इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है बेटा। सेमी सर्कल की जो एरिया होती है बेटा one upon two pi r square होती है। अच्छा डायमीटर दिया तब एरिया कैसे निकालेंगे डायरेक्ट, तो एक काम करो one upon two pi r की जगह रख देना डी अपान के टू, क्या रख देना डी अपान के टू का स्क्वायर, तो वन अपान टू रहने दो, पाई भी रहने दो, कैलकुलेट करोगे तो डी स्क्वायर हो जाएगा, ये टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, तो फाइनली हो जाएगा पाई ए डी स्क्वायर, और सुनो फोर टू जा हो जाएगा एट, हो जाएगा एट ए स्क्वायर टू, या लिख सकते हो कि a square to one upon eight अब पाई डी स्क्वायर, माने ये बेटा सेमी सर्कल की एरिया है क्या, one upon eight pi d square, ये सेमी सर्कल की एरिया है। लेकिन कब, जब सर्कल का बेटा डायमीटर दिया हो, अगर सेमी सर्कल की एरिया निकालना हो तो डायरेक्ट आप इस फार्मूले से निकाल सकते हो, अदरवाइज अगर डायमीटर के थ्रू रेडियस निकाल सकते हो तो आप निकालना one upon two pi r square पर भी एरिया निकाल सकते हो। तो ये भी बेटा एरिया है किसकी, सेमी सर्कल की, कब, जब रेडियस पता हो, और ये भी एरिया सेमी सर्कल की हो लेकिन कब, जब डायमीटर पता हो। तो one upon eight pi d square बेटा ये हमारी सेमी सर्कल की एरिया है, one upon two pi r square बेटा ये सेमी सर्कल की एरिया कितना, कब, जब आपको रेडियस पता हो। तो दोनों बातें बेटा आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आओ तो सेमी सर्कल की एरिया की बात हम लोग कर लिए, अब आओ सेमी सर्कल की पेरीमीटर क्या होता है इसकी हम लोग बात करते हैं, ठीक है। Perimeter, perimeter of semi circle, देखो जब बेटा सर्कल था, जब हमारा क्या था, सर्कल था, तो इसका जो, आ, सरकमफ्रेंस था two pi r, two pi r का मतलब देखो ये हमारा डायमीटर है, तो डायमीटर क्या करता है, सर्कल को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, टू इक्वल आर्क में डिवाइड करता है। ये भी आर्क की लेंथ कितनी होगी, पाई आर, इस भी आर्क की लेंथ कितनी होगी, पाई आर. तो pi r plus pi r कितना, पाई आर ये वाला आर्क और प्लस पाई आर ए वाला आर्क, कितना हो गया बोलो? टू पाई आर. ये हमारा क्या होता था पूरा सर्कल का जो सर्कमफ्रेंस हमारा टू पाई आर होता था। यहां से यहां तक पाई आर और यहां से यहां तक कितना पाई आर, तो pi r plus pi r कितना टू पाई आर. लेकिन हम लोग बात करने वाले हैं बस केवल सेमी सर्किल की। अगर सेमी सर्किल बनाओगे तो सेमी सर्किल कैसे बनता है? ऐसे बनता है। सेमी सर्किल ऐसे बनता है, ऐसे बनता है सेमी सर्किल। अब देखो इसका पेरीमीटर क्या होगा, जानते हो पेरीमीटर का क्या मतलब होता है कि पेरीमीटर का मतलब आप यहां से चले, देखो भाई इसकी पूरी बाउंड्री के लेंथ, आपने यहां से चला, यहां चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए, आपने कितना चला? कहोगे सर हमने पाई आर चल लिया, नहीं चले क्या? देखो, और यहां से यहां तक आपने कितना चला पाई आर, बताओ क्या एक कंप्लीट चक्कर पूरा हो गया? नहीं भाई, देखो यहां से पाई आर और यहां से पाई आर, एक पूरा कंप्लीट चक्कर हो गया, इसलिए pi r plus pi r two pi r हो गया। लेकिन सेमी सर्किल के लिए बेटा जो पेरीमीटर होगा पूरी बाउंड्री की लेंथ ना होगी, तो बाउंड्री कहां से कहां तक आपको, आपको एक इसका एक राउंड लगाना है तो क्या करोगे, ए से चल के पुनः ए पर आना होगा, तो आपने ए से चला यहाँ पर पाई आर चला, फिर आपको यहां से यहां तक आर चलना पड़ेगा, फिर पुनः आर चलना पड़ेगा, तब जाके बेटा आपका एक कंप्लीट चक्कर होगा। माने जो सेमी सर्किल का जो पेरीमीटर होगा वो बेटा क्या होगा बोलो, जो सेमी सर्किल का जो पेरीमीटर होगा बाबू वह क्या होगा बोलो, आपने ऊपर क्या चला पाई आर प्लस ये आपको आर प्लस आर आपको टू are और चलना पड़ा। इसका मतलब बाबू याद रखना जो सेमी सर्किल का पेरीमीटर आपका पाई आर ही नहीं होता है बल्कि pi r plus two r होता है, क्योंकि एक कंप्लीट चक्कर मारने के लिए बेटा ऊपर तो आपको पाई आर चलना पड़ेगा और साथ ही साथ ए पॉइंट पर पहुंचने के लिए आपको आर प्लस आर डायमीटर का डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, टू are जितना होगा उतना डिस्टेंस आपको कवर करना पड़ेगा, तो pi r plus two r याद रखना, ठीक है। तो याद रखो कि जो भी सेमी सर्किल का जो पेरीमीटर होता है बेटा वो जानते हो क्या होता है, पाई आर प्लस क्या डायमीटर, पाई आर प्लस जो हमारा बी ए क्या डायमीटर तो ना, तो पाई आर प्लस डायमीटर या पाई आर प्लस डायमीटर किसके इक्वल है, टू are के इक्वल है, तो pi r plus two r. अब सुनो दोनों में से आप आर कॉमन ले सकते हो, तो अंदर क्या बचेगा, कहोगे सर पाई प्लस क्या बचेगा, बोलो टू बचेगा। अच्छा अगर आर की वैल्यू इस पाई का मान बेटा अगर बाई बड़े सात रख दिया जाए, सुनो वैसे पाई की वैल्यू 3.14 होती है, ठीक है, और खासियत ये होती है कि बाईस बड़े सात का भी मान डेसिमल के टू प्लेसेस तो बेटा 3.14 होता है। इसका मतलब कि पाई का मान बेटा बाईस बड़े सात के बेटा लगभग बराबर, एग्जैक्टली बराबर नहीं होता, लगभग बराबर होता है कि पाई की वैल्यू बेटा डेसिमल के टू प्लेसेस तक 3.14 होती है और बाईस बड़े सात की भी वैल्यू डेसिमल के टू प्लेसेस तक 3.14 होती है, माने कि लगभग बराबर होता है, एग्जैक्टली बराबर नहीं होता। पाई की वैल्यू बेटा बाईस बड़े सात के बराबर नहीं होती है, डेसिमल के टू प्लेसेस तक बराबर होती है। तो अगर मैं, ठीक है, क्वेश्चन जब हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है, तो पाई की एक ऐसी वैल्यू रखी जाए कि जो, ठीक है, कट जाए, तो हम क्या रख देते हैं, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रख देते हैं। लेकिन बेटा पाई की वैल्यू बाईस बटे सात बिल्कुल नहीं होती, क्योंकि पाई बड़े पाई जो है 3.14 समथिंग समथिंग आपका एक ही रेशनल नंबर होता है, और जबकि बाईस बटे सात बेटा क्या एक रेशनल नंबर होता है। तो पाई की वैल्यू बेटा बाईस सात बाईस बटे सात बिल्कुल नहीं होती है, उसके लगभग वैल्यू बेटा बराबर होती है, इसलिए पाई की वैल्यू हम बाईस बटे सात रख सकते हैं, ठीक है। अगर पाई की वैल्यू अगर बाईस बटे सात रख दिया जाए, ठीक है, प्लस टू, तो इसको जरा कैलकुलेट कर लो, तो आर इसके अपान वन करो, तो वन का ट्वेंटी टू में तो ट्वेंटी टू होगा, प्लस सेवन टू जा कितना बोलो, फोर्टीन अपान के सेवन वन जा सेवन, इसको कैलकुलेट करो तो आर इंटू बाईस चौदह जोड़ोगे हो जाएगा छत्तीस, नीचे कितना सात, इक्कीस के पी के इक्वल, या पी इक्वल टू बोलो, पी इक्वल टू क्या आ गया, लिख देना छत्तीस बटा के सात इंटू are को बाद में लिख दो। तो याद रखो आज के बाद कि जो भी सेमी सर्किल का जो पेरीमीटर होगा बेटा वो छत्तीस बटा के सात इंटू are होता है। आज के बाद मत भूलना, कोई पूछता है कि सेमी सर्किल का पेरीमीटर तो आप इसको भी बता सकते हो, बताओ कि पाई आर प्लस डी जहाँ डी डायमीटर है, या आप इसको भी बता सकते हो pi r plus two r, या आप इसको भी बता सकते हो कि pi P equal to r bracket में पाई प्लस टू बता सकते हो, या तो पी इक्वल टू छत्तीस बटा सात इंटू are, कुछ भी बताओ सब सही है, ठीक है। अगर आपसे मान लो कोई टीचर पूछ दिया कि what is the perimeter of semi circle, तो बताओ कि pi r plus d, where what is d, d is the diameter of a circle. या कोई बोलता बच्चा कि sir pi r plus two r, ये भी सही है। कोई बच्चा बोलता कि आर ब्रैकेट में पाई प्लस टू, ये भी सही है। इसको कैलकुलेट कर दोगे पाई का बड़े बड़े साथ रख करके तो पेरीमीटर कितना हो जाएगा सेमी सर्किल का, छत्तीस छक्के स्क्वायर छत्तीस नीचे सात, छत्तीस बटा सात इंटू are, ये भी सर्किल का पेरीमीटर होता है। बात समझ रहे हो कि नहीं? तो आप हर एक टर्म्स में बेटा सर्किल सेमी सर्किल का जो पेरीमीटर होगा आप उसको याद रख सकते हैं। ये रही सेमी सर्किल की पेरीमीटर के बाद। अब हम लोग बात करेंगे कि हम लोगों ने सर्किल की एरिया देखा, सर्किल का पेरीमीटर देखा, हम लोगों ने सेमी सर्किल की एरिया देखा और सेमी सर्कल का क्या देखा, पेरीमीटर देखा। अब हम लोग देखेंगे कि quadrant की एरिया क्या होगी और quadrant का पेरीमीटर क्या होगा, इसकी भी हम लोग बात करेंगे। तो सुनो, अब देखो भाई quadrant आप जानते हो एक सर्कल हो गया, ठीक है, तो दो बेटा परपेंडिकुलर बेटा डायमीटर सर्कल को बेटा, ठीक है, फोर इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं। याद रखना कि दो परपेंडिकुलर बेटा डायमीटर सर्कल को, ठीक है, सर्कल को बेटा फोर इक्वल पार्ट में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। One fourth of a circle is called, ठीक है, quadrant ऑफ अ सर्कल, ये आप जानते हो। तो सुनो, इस quadrant की बेटा प्रत्येक quadrant की जो एरिया होगी, सर्कल की एरिया का बेटा एक चौथाई भाग है, तो एरिया भी एक चौथाई होगी, तो एरिया जो हो जाएगी बेटा वन अपान के फोर पाई आर स्क्वायर. बेटा सर्कल क्या हो बोलो, एक quadrant की एरिया मैं लिख दे रहा हूं कि area of quadrant of a circle, area of quadrant, quadrant of a circle, इसका नोट्स बेटा बना लेना, ठीक है, one upon four pi r square, one upon four pi r square. अगर डायमीटर के टर्म में अगर बताना एरिया तो आर के रख दोगे डी अपान के टू स्क्वायर कर लो तो हो जाएगा one upon four pi into d square और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर। फाइनली कैलकुलेट किया जाए तो पाई डी स्क्वायर नीचे फोर फोर जाए सिक्सटीन। तो याद रखना कि अगर आपको डायमीटर पता हो, ठीक है, quadrant का ठीक है, सर्कल का क्या पता, डायमीटर पता हो, तो quadrant की जो एरिया होगी वो बेटा पाई डी स्क्वायर अपान के सिक्सटीन या one upon sixteen pi D square होगी, ठीक है। जब रेडियस पता हो तो one upon four pi r square आप इस्तेमाल करोगे। बात समझ रहे हो ना? ये बेटा क्या है, ये quadrant की area one upon four pi r square, circle की बेटा एरिया का वन फोर्थ पार्ट ही बेटा quadrant की एरिया होगी, ठीक है। अब आओ इसके हम लोग पेरीमीटर की भी बात कर लेते हैं। तो सुनो, ध्यान देना, पेरीमीटर की भी बात करते हैं, क्या होता है पेरीमीटर। सुनो, ये हमारा देखो दो परपेंडिकुलर डायमीटर, मैंने बताया कि सर्कल को बेटा, ठीक है, फोर इक्वल पार्ट में बांटते हैं और प्रत्येक पार्ट को बेटा क्या बोलते हैं, quadrant बोलते हैं। अब देखो, अब इसका पेरीमीटर की बात हो रही है। अब देखो, अब जानते हो कि पूरा ये टोटल पूरा कितना होता है, पाई आर होता है, पाई आर होता है। नीचे वाला भी कितना होता है, पाई आर, मिलके टोटल टू पाई आर. अब देखो यहां से यहां तक पाई आर है, तो इसका आधा यहां से यहां तक कितना होगा, कहोगे सर यहां से यहां तक होगा पाई आर अपान के टू, ये भी कितना होगा पाई आर अपान के टू, ये भी टुकड़ा कितना होगा पाई आर अपान के टू, और ये भी टुकड़ा कितना होगा पाई आर अपान के टू। बोलो होगा कि नहीं, बोलो भाई, यहां से यहां तक पाई आर, ठीक है, तो ये दोनों टुकड़ा आपस में इक्वल होगा, तो पाई आर अपान के टू, ये भी पाई आर अपान के टू, ये भी हमारा कितना पाई आर अपान के टू, और ये भी कितना बोलो बेटा पाई आर अपान के टू होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल। पाई आर अपान के टू, ये भी बेटा कितना पाई आर अपान के टू, ये भी कितना पाई आर अपान टू, ये भी कितना पाई आर अपान, सबको जोड़ोगे तो टू पाई are ही आएगा। अब सुनो, तो मेरे कहने का मतलब quadrant तो मुझे लगता है कि ऐसे ही बन जाएगा, ये quadrant रहा। अब देखो इसके हम लोग बात, बात करते हैं कि पेरीमीटर की बात करते हैं, ये हमारा सर्किल का सेंटर है, ए मान लो, इसको बी मान लो, बताओ यहां से यहां तक कितना होगा, कहोगे सर हमारा पाई आर अपन के टू होगा, ये कितना होगा आर होगा, ये भी कितना होगा आर होगा। तो पेरीमीटर का मतलब जानते हो, आपने यहां से चला, यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर पुनः आ गए, इसको बोलते हैं पेरीमीटर। तो ये वाली डिस्टेंस कितनी होगी, ये वाली आर की लेंथ कितनी होगी, ये पाई आर अपान के टू होगी। अब प्लस ये कितनी आर, प्लस ये कितनी आर, तो जोड़ दो कितना टू are. तो याद रखना कि पाई आर अपान के टू, ठीक है, माने यही हो गया पी इक्वल टू बेटा हो गया पाई आर अपान के टू प्लस कितना टू are. ये बेटा क्या हो गया quadrant का बेटा पेरीमीटर हो गया कितना पाई आर अपान के टू, यहां से यहां तक जो लेंथ होगी बेटा वो पाई आर अपान के टू होगी, और ये वाली आर प्लस ए आर, ठीक है, पूरी बाउंड्री की लेंथ कितनी हो जाएगी पाई आर अपान के टू और आर प्लस are कितना टू are. बेटा ये हमारा क्या होता है quadrant का पेरीमीटर होता है। तो I hope आप लोग quadrant का पेरीमीटर क्या होता है ये भी समझ चुके होंगे, ठीक है। आइए आइए हम लोग बात करते हैं कि एरिया ऑफ रिंग। हालांकि एरिया ऑफ रिंग की मैं बात कर चुका हूं, थोड़ा सा आप यहाँ भी बात कर लेंगे। अब एरिया ऑफ रिंग क्या होगा बेटा, देखो दो कॉन्सेंट्रिक सर्किल बना लो, एक कॉन्सेंट्रिक सर्किल ये ऐसे, बेटा दो ऐसे सर्किल्स जिसका सेम सेंटर हो और रेडियस क्या हो डिफरेंट डिफरेंट हो बेटा, इसको बोलता बोलते हैं कॉन्सेंट्रिक सर्किल। और बेटा इन दोनों सर्किल की बेटा की जो बीच की एरिया होगी उसी को बेटा हम लोग बोलते हैं एरिया ऑफ रिंग। देखो इस बड़े वाले सर्किल, इस सर्किल की बीच की एरिया देखो यही होगी, यही एरिया होगी, ये दोनों सर्किल की बेटा बीच की एरिया होगी, ठीक है। और देखो ये हमारी इनर रेडियस, ये हमारी क्या outer radius, outer radius capital R और इनर रेडियस स्मॉल are.
तो एरिया ऑफ रिंग क्या होता है, एरिया ऑफ रिंग क्या होता है, तो देखो बड़े सर्किल की एरिया में से बेटा इस छोटे सर्किल की एरिया अगर माइनस कर दिया जाए, इन दोनों सर्किल के बीच की एरिया होगी, इन्हीं दोनों सर्किल के बीच की एरिया को बेटा बोलते हैं एरिया ऑफ रिंग बोलते हैं, जो कि pi capital R square minus pi small R square. बेटा यही बेटा एरिया ऑफ रिंग होती है। इसको कैलकुलेट करना चाहोगे तो कैलकुलेट कर सकते हो, दोनों में से पाई कॉमन मिल जाएगा तो capital R square minus small R square हो सकता है। तो pi A square minus B square, तो फर्स्ट ब्रैकेट में बेटा ए प्लस बी हो जाएगा और सेकेंड ब्रैकेट में ए माइनस बी लिख सकते हो बेटा। बेटा यही क्या बेटा बोलो area of ring, pi into capital R plus small R into capital R minus small R. बेटा यही बेटा एरिया ऑफ क्या होता है, रिंग होती है, ठीक है। रिंग को बेटा एरिया ऑफ रिंग को बेटा हिंदी में बोलते हैं वलय का क्षेत्र। वलय का मतलब दो सर्कल के बेटा जो बीच की एरिया होती है बेटा उसी को बोलते हैं वलय का क्षेत्रफल, माने एरिया ऑफ रिंग बोलते हैं, ठीक है, जो कि आपके सामने मैं लिख दिया। हम लोगों ने एरिया ऑफ रिंग देखा। अब इसके बाद देखो हम लोग आगे जो लोग पढ़ने वाले हैं उसको मैं बता दे रहा हूँ क्या पढ़ने वाले हैं। देखो एरिया ऑफ रिंग हो गया। अब हम आगे बात करेंगे कि अगर मान लो कि दो सर्किल हैं, देखो ऐसे दो सर्किल हैं, ऐसे करके दो सर्किल हैं, छोटा बना लेते हैं, ऐसे दो सर्किल हैं। अगर मान लिया जाए इस छोटे सर्कल का रेडियस स्मॉल are, इस बड़े सर्कल के जो रेडियस को आ, क्या मान लूं, कैपिटल आर या आर वन मान, इसको आर वन मानता हूं, इसको मान लेता हूं are to, ठीक है, are to मान लेता हूं। इसके डायमीटर को मैं मान लेता हूं डी, डी वन, इसका जो भी डायमीटर होगा इसके डायमीटर को मैं डी टू मान लेता हूं। इसका जो भी सरकमफ्रेंस होगा इसको सी वन मान लेता हूं, इसका जो भी सरकमफ्रेंस होगा इसको सी टू मान लेता हूं। इसकी जो भी एरिया होगी उस एरिया को मैं मान लेता हूं ए वन, और इसकी एरिया को क्या मान लेता हूं ए टू। क्लियर है? अब सुनो, अगर मैं बोलूं बेटा कि इसका डायमीटर कितना हो जाएगा, बोलोगे डायमीटर, बोलोगे सर जो डायमीटर होगा, यहाँ लिख रहा हूँ देखो, जो डायमीटर होगा हो जाएगा टू आर वन हो जाएगा, अच्छी बात है। बोलूँगा सेकेंड सर्किल का डायमीटर कितना होगा, बोलोगे डायमीटर सर डी टू हो जाएगा टू इंटू are to हो जाएगा। अगर मैं दोनों में रेशियो निकालने की कोशिश करूं, ठीक है, दोनों सर्किल के बेटा, ठीक है, डायमीटर में रेशियो निकालने की कोशिश करूं, देखो क्या आएगा। तो देखो डिवाइड कर दोगे रेशियो निकालने के लिए तो टू से टू कांस्टेंट वैल्यू कट जाएगी, तो देखो क्या आया, डी वन अपान के डी टू इक्वल टू क्या आ गया, आर वन अपान के are to आ गया। इससे जान तो एक बात समझ में आ रही है कि अगर दो सर्किल हैं, ठीक है, और दोनों सर्किल का डायमीटर का जितना रेशियो होगा उतना ही रेशियो बेटा उनके रेडियस के भी होगा। माने कि रेडियस का रेशियो जो होता है सेम होता है किसके, डायमीटर का रेशियो के। माने कि अगर दो सर्किल के बेटा अगर डायमीटर में रेशियो अगर मान लो थ्री इस टू फोर है तो बेटा उतना ही उनके रेडियस में भी रेशियो होगा थ्री इस टू फोर के बराबर होगा। तो हम लोगों ने देखा कि जितना भी दो सर्किल के डायमीटर में रेशियो होगा उतना ही बेटा उनके बेटा रेडियस में रेशियो होगा। माने कि the ratio of diameter of the ratio of क्या बोल सकते हो, The ratio of diameters of two circle is the same as the ratio of their radii, इतना बोल सकते हैं। अगली बात देखो, अगर मैं बोलूं इस पहले सर्किल का बोलो सर्कमफ्रेंस कितना होगा, कहोगे sir C one equal to हो जाएगा टू पाई आर वन हो जाएगा। Sir C two equal to कितना होगा, बोलोगे sir two pi R two हो जाएगा, ठीक है। अब डिवाइड कर दीजिए, जब डिवाइड करेंगे बेटा देखो, जब डिवाइड कर दोगे तो टू पाई से टू पाई कांस्टेंट कर जाएगा, तो सी वन अपान के सी टू इक्वल हो जाएगा बेटा आर वन अपान की are to, ठीक है। इसका मतलब हम लोगों ने देखा कि दो सर्किल के बेटा सरकमफ्रेंस में भी जो रेशियो होता है उनके रेडियस के रेशियो के ही इक्वल होता है। माने दो सर्किल के अगर बेटा सरकमफ्रेंस का रेशियो अगर थ्री टू फोर है तो उसके बेटा रेडियस का भी रेशियो क्या होगा, थ्री टू फोर होगा। माने अगर रेडियस का रेशियो अगर थ्री टू फोर है तो सरकमफ्रेंस का भी रेशियो थ्री टू फोर ही होने वाला है, ठीक है। अब देखो इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लिया जाए और इसको इक्वेशन सेकंड मान लिया जाए, तो देखो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से एक जानते हो क्या कंक्लूजन निकल जाएगा, तो सी वन अपान के सी टू किसके बराबर है, कहोगे सर वो आर वन अपान के are to के बराबर है। और सुनो, और आर वन अपान के are to किसके बराबर है, कहोगे सर वो तो डी वन अपान के और डी टू के बराबर है। इसका मतलब हम लोगों ने एक निष्कर्ष निकाल लिया कि दो सर्किल के बेटा सरकमफ्रेंस का रेशियो जितना होगा उतना ही उसके रेडियस का रेशियो होगा और उतना ही उसके बोलो डायमीटर का रेशियो होगा। एक पॉइंट बेटा मत बोलना, इसका मतलब कि the ratio of circumference of two circle is the same as, ठीक है, their radii as well as, ठीक है, the ratio of their diameters बेटा, ठीक है। दो सर्किल की बेटा सरकमफ्रेंस का रेशियो एग्जैक्टली उनके रेडियस के रेशियो के बराबर और एग्जैक्टली उनके डायमीटर के रेडियस के बराबर होगा। माने आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि अगर मान लो दो सर्किल है उसके सरकमफ्रेंस का रेशियो अगर मान लो थ्री टू फोर है तो बताइए उसके रेडियस का रेशियो कितना, उतना ही होगा, उतना ही होगा थ्री टू फोर। और डायमीटर का रेशियो कितना होगा, उतना ही होगा थ्री टू फोर। सब रेशियो आपस में क्या होगा बोलो, बराबर होगा। इस बात को आप लोग याद रखना। हम लोग आगे अगर बात करें तो मैं बोलूँ कि पहले सर्किल का बेटा एरिया क्या होगा, तो कहोगे सर एरिया निकाल सकते हैं, कैसे sir, pi R one square होगा, ठीक है। अच्छा दूसरे सर्किल का सर एरिया क्या होगा, कहोगे सर पाई आपका are to square होगा। अब देखो एरिया का रेशियो निकालने के लिए आपको डिवाइड करना पड़ेगा, डिवाइड कर दो, पाई से पाई क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो देखा आपने कि ए वन अपान के A two is equal to आपने क्या पाया, आर वन स्क्वायर अपान के क्या पाया, are to square. और आप एक फार्मूला जानते हो बेटा, ए का स्क्वायर अपान के बी का स्क्वायर, तो आप लिख सकते हो बेटा ए बाई बी का क्या होल स्क्वायर, दोनों स्क्वायर है तो ए बाई बी का होल स्क्वायर लिख सकते हो। इसी प्रकार से बेटा ए वन अपान के ए टू आपने क्या पाया, दोनों स्क्वायर है, इसको लिख सकते हो R one by R two का कितना, आप लिख सकते हो होल स्क्वायर। तो आपने देखा बेटा कि दो सर्किल के बेटा एरिया का जो रेशियो होगा उनके रेडियस के रेशियो के बेटा स्क्वायर के क्या होता है, इक्वल होता है। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर मान लो दो सर्किल है, उनके रेडियस का रेशियो अगर थ्री टू फोर दिया है, अगर उनसे मान लो एरिया का, उनके एरिया का रेशियो पूछ लिया तो रेडियस के रेशियो का क्या कर देना, स्क्वायर कर देना। तो थ्री का स्क्वायर नाइन और फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा बोलो सिक्सटीन, तो नाइन इस टू सिक्सटीन बेटा उनके एरिया में बेटा रेशियो आपको मिल जाएगा। मैं यही कहना चाहता हूँ। आगे देखो, और हम लोगों ने आगे देखा, आगे हम लोगों ने क्या देखा कि सी वन अपान के सी टू, देखो पीछे पेज पर देखो, पिछले पेज पर देखो, देखो सी वन अपान के सी टू, आर वन अपान के are to, D one upon के डी टू बराबर होता है। अगर इसी पॉइंट को अगर मैं यहाँ पर लिख लूँ कि सी वन अपान के C two is equal to R one upon के R two is equal to D one upon के डी टू लिख लूँ, और इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर थर्ड, और इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर क्या मान लेता हूँ फोर्थ। अगर मैं कंपेरिजन करा दूँ कि from equation third and fourth से अगर मैं कंपेयर करा के देखूँ, ठीक है, दोनों को कंपेरिजन करा के देखूं तो मैं लिख सकता हूँ, जानते हो क्या लिख सकता हूँ, ए वन अपान के A two is equal to, जानते हो क्या लिख सकता हूँ, आर वन अपान के are to के होल स्क्वायर के बराबर तो है, और सुनो आर वन अपान के are to के जगह आप लिख सकते हो, जानते हो क्या लिख सकते हो, डी वन अपान के डी टू भी लिख सकते हो होल स्क्वायर। और सुनो इस आर वन अपान के are to के जगह आप सी वन अपान के सी टू, क्योंकि रेशियो सेम ही होगा तो आप लिख सकते हो सी वन अपान के सी टू का कितना होल स्क्वायर। तो आप लोगों ने देखा कि बेटा ए वन अपान के ए टू किसके इक्वल, आर वन अपान के are to को होल स्क्वायर, या तो जितना रेडियस में रेशियो होगा उतना डायमीटर में भी रेशियो होगा, तो डी वन अपान के डी टू का होल स्क्वायर, या तो सी वन अपान के सी टू का कितना होल स्क्वायर। मेरे कहने का मतलब चाहे तो आपको रेडियस का रेशियो पता हो, चाहे तो डायमीटर का रेशियो पता हो, चाहे तो सर्कमफ्रेंस का रेशियो पता हो। अगर आपसे पूछा जाए कि एरिया का रेशियो कितना हो तो आप उसका स्क्वायर कर देना, उसके एरिया का रेशियो आपको पता चल जाएगा। अच्छा, इन सबका अगर आप स्क्वायर रूट लेते हो, इन सबका अगर स्क्वायर रूट लेते हो तो देखो अंडर रूट हो जाएगा ए वन अपान के ए टू, ये आर वन अपान के are to है, ये आपका होल स्क्वायर है, स्क्वायर रूट हमको सबका लेना है, ले लो स्क्वायर रूट सबका। हमारा डी वन अपान के डी टू का क्या बोलो, डी वन अपान के डी टू है, होल स्क्वायर है, इसका भी स्क्वायर रूट लेना है, और ये सी वन अपान के सी टू है, होल स्क्वायर है, इसका भी स्क्वायर रूट लेना है। अगर सबका स्क्वायर रूट ले लोगे, इन सबका अगर स्क्वायर रूट ले लोगे तो ये हो जाएगा देखो under root A one upon के A two equal to, square root से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना आर वन अपान के are to, ये बचेगा बेटा डी वन अपान के डी टू, और ये जो बचेगा बेटा वो सी वन अपान के सी टू। तो मेरे कहने का मतलब बेटा अगर, अगर एरिया में रेशियो अगर दे करके अगर आपसे पूछ लिया रेडियस में रेशियो या डायमीटर में रेशियो या सरकमफ्रेंस में रेशियो, तो जो भी एरिया का रेशियो बेटा उसका आप निकाल लेना स्क्वायर रूट, उनके रेडियस या डायमीटर या सरकमफ्रेंस में रेशियो आपको पता चल जाएगा। मेरे कहने का मतलब कि आर वन अपान के are to या तो डी वन अपान के डी टू या तो सी वन अपान के सी टू, ये सब रेशियो बराबर होता है। किसके बराबर होता है? कहोगे सर ये under root A one upon के ए टू के बराबर होता है। क्वेश्चन कैसे पूछेगा? दो सर्किल के एरिया में रेशियो दे देगा, कितना? Nine is to sixteen, nine is to sixteen दे दिया, तो आपसे पूछ लेगा कि सरकमफ्रेंस में रेशियो कितना होगा। तो हम जानते हैं कि सी वन अपान के सी टू जो होता है बेटा under root A one upon के ए टू के बराबर होता है, तो अपान के A one upon A two कितना हो जाएगा? नाइन अपान सिक्सटीन हो जाएगा। नाइन के स्क्वायर रूट थ्री और सिक्सटीन का कितना? फोर, तो थ्री अपान के फोर हो जाएगा। और जितना सरकमफ्रेंस में रेशियो होगा उतना ही रेडियस में होगा, उतना ही डायमीटर में होगा। तो रेडियस में भी रेशियो कितना होगा? इस सरकमफ्रेंस के रेशियो के बराबर, तो ये थ्री टू फोर होगा। और डायमीटर में भी कितना रेशियो होगा? इतना ही होगा, थ्री टू फोर। तो याद रखना, अगर एरिया का रेशियो अगर दे रहा है तो आपसे पूछ सकता है सरकमफ्रेंस का रेशियो या तो डायमीटर का रेशियो या तो रेडियस का रेशियो। तो एरिया अगर दिया है तो उसका स्क्वायर रूट निकाल लेना, ठीक है। एरिया अगर दिया रेशियो तो इन सब में पूछेगा, माने एरिया दिया है तो आपको स्क्वायर रूट ही निकालना होगा, ठीक है। अगर एरिया पूछेगा, एरिया पूछेगा तो जब एरिया पूछेगा तो क्या देगा ratio? C one C two, R one R two, D one D two, इसमें रेशियो देगा। जब एरिया पूछेगा तो आपको स्क्वायर करना पड़ेगा। माने अगर दे दिया कि आर वन और are to में रेशियो अगर थ्री टू फोर दे देगा, अगर एरिया में अगर रेशियो पूछ रहा है, पूछ रहा है तो आपको स्क्वायर करना पड़ेगा, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह करना पड़ेगा। और एरिया दिया है इसमें पूछे तो स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा। ये साफ साफ सुन लो, तो डायरेक्ट निकाल सकते हो। तो हम लोगों ने देखा दो सर्किल के रेडियस में रेशियो, उसके सरकमफ्रेंस में रेशियो और डायमीटर रेशियो, ये सब बराबर होता है, ठीक है। और ये सब तो बराबर होता है, किसके बराबर? Under root A one upon के ए टू के बराबर होता है। ये सब सारे पॉइंट्स आप लोग लिख करके इसका नोट्स बना लेना। तो अभी हम लोगों ने बस बात किया बेटा कि सर्कल के एरिया की बात किया जो कि पाई आर स्क्वायर होता है, सर्कल का सर्कमफ्रेंस टू पाई आर होता है, सेमी सर्कल के area pi r square upon के टू होता है, और perimeter pi r plus two r होता है, quadrant की area one upon four pi r square होता है, और quadrant का जो पेरीमीटर होता है वो पाई आर अपान के टू और प्लस कितना आपका टू are होता है। फिर हम लोगों ने एरिया ऑफ रिंग देखा, pi capital R square minus pi small r square देखा। फिर हम लोगों ने देखा कि रिलेशन, ठीक है, दो सर्किल के सरकमफ्रेंस में और रेडियस में और डायमीटर में रेशियो सब आपका बराबर होता है, ठीक है। और ये सब रेशियो बराबर किसके, अंडर रूट ए वन अपान के ए टू के बराबर होता है, ये हम लोगों ने देखा। फिर हम लोग अब बात करेंगे कि जो बेटा आर्क होता आर्क, इस आर्क की लेंथ क्या होगी, माने कि लेंथ ऑफ आर्क क्या होगी, माने माइनर आर्क की लेंथ का फार्मूला क्या होगा, मेजर आर्क की लेंथ कैसे निकालेंगे, ठीक है, ये सब बातें कर लेंगे। तो हम लोग अब बात करेंगे कि सेक्टर की एरिया क्या होगी, ठीक है, सेक्टर के एरिया, फिर हम लोग सेगमेंट के एरिया, इन सब का बात करेंगे। बाकी कुछ कंडीशंस इसकी बात करेंगे, तब जाके आपकी पूरी class 10th की थ्योरी कंप्लीट होगी। तो आओ हम लोग देर न करते हुए बात करते हैं कि आर्क ऑफ लेंथ, ठीक है। तो हेडिंग डाल दे रहा हूँ, आप लोग डाल लीजिएगा length of arc, length of an arc, arc की लेंथ क्या क्या होती है, इसको हम लोग बात करते हैं। थोड़ा सा कोई एक सर्किल बनाओ, ऐसे सर्किल बनाओ। अब ध्यान देना, मैं आपको आर्क समझा चुका हूँ कि एक सर्किल का जो कंटिन्यूस टुकड़ा होता है उसी को हम लोग आर्क बोलते हैं। ये मान लो सेंटर हो गया, तो यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ होगी, इसी बेटा लेंथ को हम लोग क्या बोलते हैं, बोलो, आर्क ऑफ लेंथ बोलते हैं। यहाँ से यहाँ तक देखो, यहाँ से, ठीक है। और ये हमारा क्या होगा बोलो, माइनर आर्क होगा। क्यों? क्योंकि ये वाला जो आर्क है बेटा, सेंटर पर जो सेंट्रल एंगल थीटा बना रहा है वह 180 डिग्री से कम बना रहा है, ठीक है। इस वाले लेंथ को बेटा हम लोग क्या बोलेंगे, और क्या बोलेंगे बोलो, माइनर आर्क बोलेंगे। तो इस माइनर आर्क की जो लेंथ होगी, यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ होगी, इसकी लेंथ को अगर हम लोग क्या स्मॉल एल मान ले, क्या मान ले, इसकी लेंथ को हम लोग क्या स्मॉल, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लेंथ है इसको क्या मान लिया जाए, स्मॉल एल मान लिया जाए। तो अगर बहुत ध्यान से देखोगे तो एक चीज मैं बताऊं कि अगर आर्क ऑफ लेंथ बेटा, लेंथ जो आर्क की जो लेंथ अगर बढ़ेगी तो थीटा भी देखो बढ़ रहा है, अगर लेंथ ऑफ आर्क अगर घटेगी तो थीटा भी घटेगा। मेरे कहने का मतलब ये बेटा कि आज के बाद याद रखना कि जो लेंथ ऑफ आर्क होती है वह डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, सेंट्रल एंगल थीटा के प्रोपोर्शनल होती है। अगर मैं इसको सपोज मैं मान लूँ थीटा वन मान लूँ, इस मेजर, इस मेजर आर्क के द्वारा, मेजर आर्क की लेंथ को बेटा हम लोग कैपिटल एल से डिनोट करते हैं। मान लो कि मेजर आर्क की जो लेंथ है इस सेंटर पर जो सेंट्रल एंगल क्या बना रही है, थीटा टू बना रही है, थीटा टू बना रही है। तो मुझे बताना कि जो कैपिटल एल होगा ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, ये थीटा वन के, ये किसके, थीटा टू के। तो मेरे कहने के मतलब बेटा जो आर्क ऑफ लेंथ होती है वह किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है सेंट्रल एंगल के। अगर आर्क ऑफ लेंथ माने कि जो जो आर्क की लेंथ अगर कम होगी, ठीक है, तो सेंट्रल एंगल थीटा भी कम होगा, ठीक है। माने कि लेंथ, आर्क ऑफ लेंथ बढ़ता जाएगा तो थीटा भी क्या होता है, बढ़ता जाएगा। माने कि जो एल होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है, सेंट्रल एंगल थीटा के। देखो स्मॉल एल थीटा वन के प्रोपोर्शनल हो जाएगा, कैपिटल एल क्या हो जाएगा, थीटा टू के क्या हो जाएगा आपका, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। अब देखो तो अगर दोनों में अगर डिवाइड कर दूं तो मान लो एल इज इक्वल टू क्या डिवाइड कर दूं तो एक मिल जाएगा हमको, देखो क्या मिल जाएगा, एल अपान के capital L is equal to हो जाएगा थीटा वन अपान के कितना, थीटा टू। मेरे कहने का मतलब बेटा कि आ, इस लेंथ आर्क ऑफ लेंथ और इस आर्क ऑफ लेंथ में जो रेशियो होगा वो किसके रेशियो, इसके थीटा वन और इसके थीटा टू में रेशियो क्या होगा बराबर। इस पर बेटा आपका डायरेक्ट क्वेश्चन भी लगता है, याद रखना, ठीक है, कि स्मॉल एल अपान के कैपिटल एल में जो भी रेशियो होगा उनके करस्पॉन्डिंग सेंट्रल एंगल के रेशियो के कितना होगा बराबर। अगर सेंट्रल एंगल में अगर रेशियो अगर मान लो थ्री इस टू अगर सपोज फोर का बन रहा है तो उनके आर्क ऑफ लेंथ में भी जो रेशियो कितना बनेगा, थ्री इस टू फोर का ही बनेगा। इस बात को आप लोग याद रखना। तो सुनो, अगर मैं बहुत ध्यान से अगर आप लोग देखोगे लेंथ ऑफ एन आर्क, स्मॉल एल बराबर क्या होगा? देखो ये चारों तरफ की लंबाई हमारी क्या कहलाती है बोलो, सरकमफ्रेंस टू पाई आर कहलाती है। तो असल में ये जो एक स्मॉल एल क्या है, इस पूरे टू पाई आर का एक टुकड़ा ही तो है। कितना टुकड़ा होगा, कहोगे कि थीटा टुकड़ा होगा। ये मान लो सपोज ये हमारा length of arc small L इस सेंटर पर एंगल सेंट्रल एंगल थीटा बना रहा है, तो कितना टुकड़ा, थीटा। ये थीटा कितना में से, आउट ऑफ 360 में से। अब किसका टुकड़ा है, ये लेंथ ऑफ आर्क की किसका टुकड़ा है, इस पूरे टू पाई आर का ही तो टुकड़ा है, तो टू पाई आर का मल्टीप्लाई कर दो। याद रखना जो हमारा आर्क ऑफ लेंथ होता है बेटा, ये हमारी एक फ्रैक्स, फ्रैक्शनल वैल्यू होती है। किसकी फ्रैक्शनल वैल्यू बेटा, इस पूरे टू पाई आर की। कितनी फ्रैक्शनल वैल्यू, थीटा, कितना में से, आउट ऑफ 360 में से, ठीक है। बस इसको हल कर दो, ठीक है। तो टू पाई आर थीटा अपान के 300 कितना बेटा, 60 डिग्री। बेटा यही जो फार्मूला होता है बेटा वो किसका होता है, आपका लेंथ ऑफ आर्क का। और देखो इसको टू से ऐसे कट भी कर सकते हो, जब कट करोगे देखो ये हमारा टू पाई आर कितना थीटा बटे के 360 डिग्री है, इस टू को कट भी कर सकते हो, टू वन जा टू, टू सिक्स जा टू एट जा कितना हो जाएगा, दो आठ सोलह, ठीक जीरो, माने कि स्मॉल एल इक्वल टू हो जाएगा पाई आर थीटा, नोट कर लेना, पाई आर थीटा बटे के एक सौ कितना अस्सी डिग्री। ये बेटा हमारा क्या हो गया, लेंथ ऑफ आर्क हो गया, क्योंकि ये आर्क बेटा ठीक है हमारा माइनर आर्क है, तो बेटा ये हमारी माइनर आर्क की क्या हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी। तो लेंथ ऑफ माइनर आर्क बेटा हो जाएगा पाई आर थीटा बटे के 180 डिग्री। अगर ये थीटा बेटा 180 डिग्री से कम होगा माने माइनर आर्क की लेंथ आएगी, अगर यहीं पर थीटा अगर बेटा 180 डिग्री से अधिक होगा तो समझ लेना बेटा वो हमारा क्या होगा, मेजर आर्क की लेंथ आ जाएगी। तो याद रखो कि जो लेंथ ऑफ आर्क का जो फार्मूला हो गया बेटा वह पाई आर थीटा बटे के एक सौ अस्सी डिग्री बोलो, या तो तुम बोलो टू पाई आर थीटा बटे के तीन सौ साठ डिग्री, दोनों बोलो। टू से काट दोगे तो ये मिल जाएगा, टू से नहीं काटोगे तो टू पाई आर थीटा बटे के तीन सौ साठ डिग्री, या तो L equal to pi r theta बटे एक सौ डिग्री। एक बार, एक बार फिर से समझ लो, जो बेटा जो आर्क की जो लेंथ होती है बेटा, ये बेटा जानते हो क्या, इसी टू पाई आर का क्या क्या है, एक टुकड़ा है। कितना टुकड़ा है, थीटा, कितना में से, 360 में से। तो असल में जो लेंथ ऑफ आर्क होता है बेटा वो एक फ्रैक्शनल वैल्यू होता है। किसका फ्रैक्शनल वैल्यू, इस टोटल टू पाई आर का सर्कमफरेंस का, कितना, थीटा अपान के 360 डिग्री इंटू कितना, टू पाई आर. समझ गया ना। तो theta upon three hundred sixty degree into two pi r करोगे तो क्या निकल जाएगा, लेंथ ऑफ आर्क निकल जाएगा। अब सुनो, तो हम लोगों ने देखा लेंथ ऑफ आर्क, ठीक है। अगर मान लिया जाए कि जो लेंथ ऑफ आर्क ये माइनर आर्क की लेंथ है, तो मुझे बताओ कि मेजर आर्क की लेंथ निकालने के लिए, कैपिटल एल निकालने के लिए टोटल सर्कमफरेंस कितना, टू पाई आर में से बेटा अगर length of minor arc small L घटा दोगे तो क्या निकल जाएगा, लेंथ ऑफ मेजर आर्क। तो लिख लेना length of major arc, Length of major arc, major, आप इसका नोट्स बना लेना, major arc capital L is equal to pi R minus length of minor arc. और सुनो, two pi R length of minor arc निकाल चुका हूं, pi R theta, pi R theta upon की कितना 180 डिग्री, ठीक है। एक कैपिटल एल का क्या हो गया बोलो, फार्मूला हो गया। कैपिटल एल का क्या हो गया फार्मूला, तो capital L equal to two pi R minus pi R theta बटे के एक सौ अस्सी डिग्री। याद रखना कि पाई आर थीटा बटे एक सौ अस्सी डिग्री बेटा ये हमारा माइनर आर्क का लेंथ है, और टू पाई आर में से माइनर आर्क का लेंथ अगर माइनस कर दोगे तो लेंथ ऑफ मेजर आर्क निकल जाएगा। बात समझ रहे हो कि नहीं? तो ऐसे आप निकालना। आगे जब क्वेश्चन मिलेगा तो मैं आपको बताऊंगा कई कई तरीकों से आपका लेंथ आप, आप आर्क को निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप लोग नोट कर लेना। तो हम लोगों ने समझा कि, आ, आ, लेंथ ऑफ आर्क क्या होता है, पाई आर थीटा बटे के एक सौ अस्सी डिग्री या तो टू पाई आर थीटा बटे के तीन सौ साठ डिग्री। अब हम लोग समझेंगे कि, आ, सेक्टर की एरिया क्या होती है। हम लोग यही समझ लेते हैं सेक्टर की एरिया, फिर हम लोग आगे समझ लेंगे कि सेगमेंट की एरिया क्या होगी, ठीक है। आओ हेडिंग डाल लेना, area of sector, area of sector, area of sector. अच्छा, मैं आपको सेक्टर बता चुका हूं कि सेक्टर क्या होता है, और फिर समझ लेते हैं सेक्टर। देखो ऐसे ए बी ओ, ठीक है। इस आर्क के द्वारा और दो रेडियाई के द्वारा जो घिरी बेटा एरिया होती है, इसी को हम लोग क्या बोलते थे, सेक्टर। ये मान लो आर्क जो है ना, इस सेंटर पर सेंट्रल एंगल कितना बना रहा है, थीटा बना रहा है। तो असल में अगर देखा जाए, सुनो लिख दे रहा हूं कि एरिया, ये मान लो माइनर आर्क है तो area of minor, area of minor sector, area of minor sector को मान लो कैपिटल ए से डिनोट कर दे रहा हूं, तो area of minor sector A, ठीक है। अब बताओ असल में देखा जाए कि जो सेक्टर बेटा है वो असल में, ठीक है, इस पूरे सर्कल की एरिया का बेटा एक टुकड़ा है। कितना टुकड़ा है कहोगे सर, थीटा। कितना में से, कितना में से टोटल 360 डिग्री में से किसका टुकड़ा है, किसका टुकड़ा है, पाई आर स्क्वायर का। माने कि जो सेक्टर बेटा होता है सर्कल की एरिया का टुकड़ा होता है, लेकिन जो लेंथ ऑफ आर्क जो होता है वह सरकमफ्रेंस का टुकड़ा होता था, और ये जो सेक्टर है बेटा एरिया का टुकड़ा है। तो कितना टुकड़ा, थीटा। कितना में से, 360 में से, किसका, पाई आर स्क्वायर का। खड़े का बीड़े का कुछ नहीं, तो पाई आर स्क्वायर, थीटा को जरा बाद में लिख दो, अपान के 360 डिग्री। बेटा यही बेटा एरिया क्या होता है, सेक्टर, जो कि पाई आर स्क्वायर थीटा बटे के 360 डिग्री होता है, ठीक है। और इस आर्क को हमने क्या मान लिया, माइनर आर्क, तो बेटा माइनर आर्क क्या हो गया बोलो, सेक्टर हो गया, ठीक है, एरिया ऑफ माइनर सेक्टर। अगर आपको एरिया ऑफ मेजर सेक्टर निकालना होगा, एरिया ऑफ मेजर सेक्टर निकालना होगा, मेजर सेक्टर निकालना होगा तो पूरी सर्कल की एरिया कितनी, पाई आर स्क्वायर में से, ठीक है, माइनर सेक्टर की एरिया माइनस कर देना, मैंने पाई आर स्क्वायर थीटा बटे के 360 डिग्री माइनस कर दोगे तो इस ऊपर वाले सेक्टर की एरिया निकल जाएगी, चूंकि ऊपर वाला आर्क है, ये दो रेडियाई के द्वारा घिरी एरिया, ये भी हमारी सेक्टर होगी, लेकिन ऊपर वाला कितना बोलो मेजर सेक्टर होगा। तो इस मेजर सेक्टर की एरिया, इस मेजर सेक्टर की जो एरिया होगी बेटा वह pi r square minus pi, pi r square theta बटे के थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री होगी। बात समझ गए ना? ये माइनस सेक्टर की एरिया कितनी होगी, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे के थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री होगी। तो आप लोगों ने देखा कि असल में जो सेक्टर भी होता है बेटा वो क्या होता है, सर्कल की एरिया का एक फ्रैक्शनल वैल्यू ही होता है, कितना, थीटा अपन के थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री। समझ गया ना? तो जितना भी थीटा होगा उसकी, उसी के अकॉर्डिंग बेटा आपका सेक्टर होगा। थीटा अगर बड़ा होगा तो एरिया सेक्टर की बड़ी होगी, थीटा अगर छोटा होगा तो सेक्टर की एरिया क्या होगी, उतनी छोटी होगी। ये आप लोगों ने समझा। अब सुनो एक चीज और समझते हैं। हम लोगों ने देखा कि जो सेक्टर की एरिया का फार्मूला कितना, पाई आर स्क्वायर और थीटा बटे के हम लोगों ने कितना देखा, 360 डिग्री देखा। अच्छा एक काम करो, एक काम क्या करो, और इसी में बेटा दो का मल्टीप्लाई ऊपर और दो का डिवाइड क्या कर दो, नीचे भी कर दो, मान में कोई फर्क नहीं। और यहाँ पर देखो पाई आर स्क्वायर और थीटा बटे के 360 डिग्री था ही, तो हमने टू का मल्टीप्लाई ऊपर भी कर दिया और टू का डिवाइड नीचे भी कर दिया। वैल्यू में कोई भी फर्क नहीं होगा, सेक्टर के एरिया में बेटा कोई भी फर्क नहीं होगा, क्योंकि जितना का मल्टीप्लाई किया उतना कि हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। अब देखो टू रहने दो ऊपर वाला, इस पाई को इसके साथ ले लो, आर स्क्वायर में से एक आर ले लो और एक थीटा के ले लो, नीचे जो थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री यहाँ पर लिख दो। और जानते हो अभी एक आर बचा, क्योंकि आर स्क्वायर में से एक आर यहाँ लिखे हो, एक आर बचा, उस आर को यहाँ लिख लो। अब ध्यान देना, टू का मल्टीप्लाई किया, टू का डिवाइड किया। अब देखो टू पाई आर स्क्वायर में से एक आर यहाँ लिया और थीटा यहाँ ले लिया, नीचे जो थ्री सिक्सटी था यहाँ लिख लिया, और यहाँ से, यहाँ से ये जो नीचे वाला टू है, इस नीचे वाले टू को यहाँ पर लिखो, इस नीचे वाले टू को यहाँ पर लिखो, ध्यान देना वन अपान टू, इस नीचे वाले टू को वन अपान टू लिखा और इस टू को यहाँ पर पाई आर थीटा, ठीक है, एक आर यहाँ पर बचा, नीचे थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री। अब बहुत अगर ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो टू पाई आर थीटा बटे थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री, जानते हो क्या है, ये हमारा लेंथ ऑफ आर्क है, लेंथ ऑफ आर्क है। देखो टू पाई आर, पीछे देखो, यहाँ से पीछे देखो, कहाँ गया पीछे, यहाँ पर देखो length of arc L two pi r theta upon के थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री, हमारा लेंथ ऑफ आर्क क्या है, एल है, ठीक है। इसका मतलब कि टू पाई आर थीटा बटे थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री की जगह मैं लिख सकता हूँ एल, क्या लिख सकता हूँ, एल इंटू ए क्या हो गया आर, ये पूरी वैल्यू लेंथ ऑफ आर्क के बराबर है इंटू आर. तो हम लोगों ने एक फॉर्मूला निकाल लिया बेटा, सेक्टर एरिया किसकी, सेक्टर की एरिया का एक और फार्मूला मिल गया one upon two L into R. तो आज के बाद याद रखना कि सेक्टर के एरिया का एक फार्मूला और आ गया वन अपान के टू ठीक है, L into R, L R one upon two L into R, या आप इसको सिंपली वन अपान टू क्या बोल सकते हो, एल आर बोल सकते हो, एल आर, ठीक है। इसके बीच में कोई साइन नहीं, मतलब इंटू है। इसका मतलब कि इस area of sector, area of sector आप लोगों ने लिखा one upon two, one upon two, R का लेंथ, एल को बोलोगे आर का लेंथ, आर का लेंथ इनटू रेडियस, आर का लेंथ इनटू रेडियस, आप इसको नोट कर लेना भाई। एल क्या है, आर का लेंथ, आर की लेंथ है इनटू रेडियस, माने कि सुनो थोड़ा सा फिगर के द्वारा समझ लो, ऐसे देखो यहां से यहां तक बेटा हमारी लेंथ ऑफ आर्क है और ये हमारी क्या रेडियस है। तो सुनो इस सेक्टर की अगर एरिया निकालनी होगी, यहां से यहां तक जो भी आर्क की लेंथ है, ठीक है, तो वन अपान टू इंटू इस आर्क की लेंथ एल में, एल में इस रेडियस का मल्टीप्लाई करके बेटा हाफ कर दोगे, इस सेक्टर की एरिया निकल जाएगी। जो बेटा यहां से यहां तक जो आर्क लेंथ होगी उस आर्क लेंथ में इस रेडियस का मल्टीप्लाई करके बेटा आधा कर दोगे, ये पूरे सेक्टर की एरिया आपको निकल जाएगी। अगर मान लो सेंट्रल एंगल थीटा नहीं पता है, क्या क्या दे दिया, आर्क की लेंथ दे दिया और उस सर्किल का रेडियस दे दिया, और आपसे पूछने लगा कि डायरेक्ट बताइए कि सेक्टर की एरिया क्या होगी, तो one upon two L into R कर देना, सेक्टर की एरिया पता चल जाएगी। अगर सेंट्रल एंगल थीटा दिया हुआ है और रेडियस दिया हुआ है तो एरिया आप इस फॉर्मूले से निकालोगे, pi R square theta upon three hundred sixty degree से निकालोगे। माने कि रेडियस पता हो और सेंट्रल एंगल थीटा पता हो तो आप इससे निकालोगे एरिया, लेकिन आर का लेंथ पता हो और रेडियस पता हो तो सेक्टर की area one upon two L into R से निकालोगे। तो दोनों पॉइंट बेटा आप क्या कर लेना, नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट भी लेना हो तो अपना ले सकते हो, ठीक है। हम लोगों ने देखा कि आर्क ऑफ लेंथ की बात कर चुका हूँ, सेक्टर की एरिया की भी बात कर चुका हूँ, ठीक है। अब सेक्टर के हम लोग जरा पेरीमीटर की भी बात कर लेते हैं भाई, कि सेक्टर का भी तो पेरीमीटर होता होगा, क्यों नहीं होता है, उसके पेरीमीटर की भी बात कर लेते हैं। तो अगला हेडिंग लगा लेना पेरीमीटर ऑफ सेक्टर, पेरीमीटर, ठीक है बेटा, पेरीमीटर ऑफ अ सेक्टर। तो पेरीमीटर ऑफ अ सेक्टर की अगर हम लोग बात करें तो आ जाओ, एक बना लो बाई सर्किल और यहाँ से यहाँ तक ये हो गया, A radius R, A radius R, इसको पॉइंट ए, इसको पॉइंट बी, और यहाँ से यहाँ तक की लेंथ हमारी क्या, एल। तो देखो पेरीमीटर ऑफ सेक्टर, पेरीमीटर, इसको नोट करते चलो, perimeter of a sector, sector का यहाँ पर नाम है ओ, इसको पॉइंट सपोज सी रख दो, ओ ए सी बी और पुनः ओ। यहां से आपने चला, यहां चलेंगे, यहां चलेंगे, ऐसे फिर यहां पे चलेंगे, तब जाके एक चक्कर कंप्लीट होगा, ठीक है, तब जाके एक चक्कर कंप्लीट होगा। तो बोलो यहां से यहां तक कितना कहोगे आर, और ये वाली लेंथ कितनी स्मॉल एल, ये पुनः लेंथ कितनी आर। तो अगर देखा जाए तो एल और आर प्लस आर कितना, आर प्लस आर बेटा हो जाएगा आपका टू आर. और ये जो एल क्या है, एल क्या है, length of arc, length of arc आप जानते हो कितना, पाई आर थीटा बटे के, या तो लेंथ ऑफ आर्क ऐसे लिख दो टू पाई आर थीटा बटे के तीन सौ साठ डिग्री और प्लस कितना टू आर, या तो इस टू से जब इसको कट करोगे तो 180 डिग्री, माने कि सेक्टर की जो पेरीमीटर हो जाएगा, जो सेक्टर का पेरीमीटर पी जो हो जाएगा वो फाइनली आ गया पाई आर थीटा अपान के 180 डिग्री। बोले तो लेंथ ऑफ आर्क plus R plus R A two R, two R. बेटा यही जो फार्मूला होता है बेटा, ए सेक्टर की बेटा आपका क्या होता है, सेक्टर का बेटा पेरीमीटर होता है। तो सेक्टर का पेरीमीटर क्या हो जाएगा, एल प्लस आर आर कितना two R, L plus two R, L क्या होगा, लेंथ ऑफ आर्क क्या होगा, पाई आर थीटा बटे के एक सौ अस्सी डिग्री होगा और प्लस आर आर कितना हो जाएगा टू आर. तो याद कर लेना कि P equal to pi R theta upon के एक सौ अस्सी डिग्री, ये वाला एल और आर प्लस आर कितना टू आर, ठीक है। रट्टा ना मारो, चीजों को अगर समझोगे तो ऑटोमेटिक ये सब चीजें क्या हो जाएंगी, आपको याद हो जाएंगी। आप इसका जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं हट जा रहा हूँ साइड में, आप सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, स्क्रीनशॉट आप लोग इसका ले लेंगे, ठीक है, स्क्रीनशॉट आप लोग इसका ले लेंगे, ठीक है। बर्तन धो लीजिए, बर्तन बर्तन ना, हाँ नहीं नहीं, बर्तन एक दो ठो ना धो लीजिए खाना बनाने के लिए, ठीक है। और थोड़ा मोड़ा अपना काम करिए, फिर कुछ पढ़ा के फिर हम आ जाते हैं। चलिए, तो हो गया पेरीमीटर आपका क्या हो गया, सेक्टर, ठीक है, आप लोगों ने देख लिया पेरीमीटर सेक्टर। अब देखो सेक्टर का पेरीमीटर भी हो गया, एरिया भी हो गया। अब हम आओ बात करते हैं कि सेगमेंट की एरिया क्या होती है और सेगमेंट की हम लोग पेरीमीटर की भी हम लोग बात करेंगे। तो हेडिंग लगा लेंगे area of segment, area of segment, ठीक है, एरिया ऑफ सेगमेंट, ठीक है, हेडिंग लगा लो। अब देखो सेगमेंट मैं आपको बता चुका हूं कि सेगमेंट क्या होता है, जरा समझो। सर्कल हो गया और ये हमारा कार्ड हो गया, तो कार्ड के द्वारा और करस्पॉन्डिंग आर्क के द्वारा बेटा जो भी घिरी एरिया होगी उसी का नाम सेगमेंट होता है। अब इसकी एरिया निकालना है, एक काम करो, सर्कल का सेंटर ओ मान लो, इसको जरा मिला दो तो इसको भी मिला दो, इसको मिला दो, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देखोगे, ठीक है, तो बताओ ओ ए बी कैसा ट्रायंगल है, आइसोस्केलस ट्रायंगल है। देखो क्योंकि ए वाला और ए वाला बराबर है, रेडियस है, ये हमारा कितना आर, ए बी कितना आर, तो रेडियस आपस में इक्वल होगा। तो अगर और इसको अगर सी मान लिया जाए तो ओ ए सी बी ओ पूरा सेक्टर होगा, क्योंकि आर्क के द्वारा और दो रेडियाई के द्वारा पूरी घेरी एरिया है, पूरी घिरी, पूरी, पूरी जो घिरी एरिया हमारी क्या होगी, सेक्टर होगी, ठीक है। ध्यान देना, ये हमारी पूरी जो घिरी एरिया हमारी क्या होगी, सेक्टर होगी। तो देखो एरिया ऑफ सेगमेंट नोट करो, area of segment of a circle, इस माइनर सेगमेंट के एरिया निकालूंगा, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट लिख ही दे रहा हूं, लिख लो area of minor segment of a circle. अच्छा माइनर सेगमेंट का नाम लिख लेना, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट, इसका नाम लिख लो ओ ओ ए सी, आ, नहीं नहीं सेगमेंट है ना, सेगमेंट हमारा, इसको मान लो डी मान लो, डी मान लो इसको डी, तो ए सी बी और डी ए, ध्यान देना तो सेगमेंट क्या होगा, A C B D A, ये हमारा सेगमेंट होगा, इसी की हमको एरिया फाइंड करनी है। तो area of minor segment A C B D A, ठीक है, of us of a of a circle is equal to, कैसे निकालोगे, कहोगे sir area, area of sector, sector, sector का नाम क्या, ओ ए सी बी ओ में से area of triangle O A B की अगर एरिया माइनस कर दिया जाए, देखो इस पूरे सेक्टर की एरिया में से अगर इस ट्रिएंगल की एरिया को अगर माइनस कर दोगे, बताओ किसकी एरिया बचेगा। सिंपल सी बात है बेटा, इसी सेगमेंट की एरिया बचेगा, क्योंकि सेक्टर कहाँ से कहाँ तक एरिया है बेटा, पूरा सेक्टर जो है ना बेटा, ये देखो सेक्टर पूरी एरिया, देखो ये सेक्टर हमारा पूरी एरिया है, इस पूरे सेक्टर की एरिया में से, इस पूरे सेक्टर की एरिया में से आप देखो, इस पूरे सेक्टर की एरिया में से, ठीक है, इस ट्रिएंगल की अगर एरिया को, इस ट्रिएंगल के एरिया को अगर आप माइनस कर दोगे तो किसकी एरिया बचेगा, बोलो, इसी सेगमेंट की एरिया बचेगा। तो इसी सेगमेंट की हम लोगों की एरिया क्या करनी है, निकालनी है। तो आओ निकालते हैं, ठीक है, और निकाल लिया जाए।
ठीक है, इस फिगर को हम लोग थोड़ा सा दोबारा बनाएंगे। ठीक है, चलो फिगर बना लेते हैं। ठीक, हमारा कार्ड करस्पॉन्डिंग आर्क घिरी एरिया ये हमको निकालनी है, सेंटर हो मिला दो। ठीक है, ये हमारा आर, ये हमारा आर, ये मान लो इस आर्क के द्वारा जो सेंट्रल एंगल है क्या है, सपोज थीटा है। ठीक है, थीटा है। अब सुनो, तो इस सेक्टर की एरिया हम लोग जानते हैं पाई आर स्क्वायर। देखो सेक्टर की एरिया हम लोग जानते हैं पाई आर स्क्वायर थीटा बटे के 360 डिग्री जानते हैं, लेकिन इसी ट्रिएंगल की एरिया हमको नहीं पता है। अगर इसी ट्रिएंगल की अगर एरिया हम लोग निकाल लें तो जानते हो इस सेगमेंट की एरिया निकल जाएगी, क्योंकि ट्रिएंगल की एरिया माइनस कर दिया जाएगा। अच्छा तो मुझे बताओ, अगर एक ट्रिएंगल है, क्या एक ट्रिएंगल है, अगर एक ट्रिएंगल का बेटा बेस और बेस के करस्पॉन्डिंग उसका अल्टीट्यूड हाइट अगर पता हो तो उस ट्रिएंगल की एरिया होती है one upon two base into height. ये तो आप जानते ही होंगे, अगर कोई ट्रिएंगल है, अगर उसका बेस पता हो, उस बेस के करस्पॉन्डिंग बेटा अगर आपको हाइट पता हो तो बेस में हाइट का मल्टीप्लाई करके बेटा हाफ कर देते हो, ट्रिएंगल की एरिया निकल जाती है। इतना तो आप जानते हो। देखो अब देखो एक चीज़ आपको याद करना पड़ेगा, class 10th की चीज़ एक है, आप लोग पढ़े होंगे, और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। तो देखो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होता है, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में ध्यान देना, पहले ए बी सी बना लो, ठीक है, 90 डिग्री। तो सुनो, अगर आप इस एंगल को अगर थीटा मानोगे तो थीटा के सामने वाली साइड हमारी परपेंडिकुलर कहलाती है, 90 डिग्री के सामने वाली साइड हाइपोटेनस होती है, जो हमारी बच जाए वो साइड हमारी क्या होती है, बेस। याद रखो किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में इस एक्यूट एंगल को अगर थीटा मानते हो तो थीटा के सामने वाली जो साइड होती है वो परपेंडिकुलर होती है, और 90 के सामने वाली साइड हाइपोटेनस होती है, और जो साइड बच जाए उसको हम लोग बेस बोलते हैं। इसमें देखो एक होता है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, ये क्या होता है, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में किसी भी दो साइड का जो रेशियो होता है उसी को हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज बोलते हैं। तो उसमें से पहला जो रेशियो देखो छह गो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं, इसमें बेटा इसको प्रूव करने के लिए दो रेशियोज का आपको आना, आना चाहिए। जो पहला रेशियो होता है बेटा साइन थीटा, साइन थीटा किसका किसका रेशियो होता है, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल बेटा कि परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का जो भी रेशियो होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, साइन थीटा बोलते हैं। और एक बात याद रखो कि जो कॉस थीटा होता है किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में बेस और हाइपोटेनस के रेशियो को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, कॉस थीटा बोलते हैं। तो ये दो रेशियो याद रखना कि परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का जो रेशियो होता है वो हमारा साइन थीटा होता है, और दूसरी बात बेस और हाइपोटेनस का जो रेशियो होता है बेटा वो कॉस थीटा कहलाता है। दो बात आपको पता होनी चाहिए। सुनो, अब देखो मैं करने क्या वाला हूं, बहुत ध्यान से देखना। ये हमको थीटा तो पता ही है, एक काम करो, इस O A B isosceles triangle है, ठीक है, इसमें ओ बी को मानता हूं बेस, ओ बी को क्या मान लेता हूं बेस। इस बेस ओ बी के अपोजिट वर्टिक्स यहाँ ए है, ए से क्या कर दो, इस बेस पर डाल दो परपेंडिकुलर, क्या डाल दो परपेंडिकुलर। यह कितना डिग्री, 90 डिग्री, यह भी कितना डिग्री, 90 डिग्री। इसको मान लो सपोज एल, क्या मान लो एल, एल मान लो, ठीक है। तो ए एल क्या हो जाएगा, हाइट हो जाएगा, किसके रिस्पेक्ट में, बेस ओ बी के रिस्पेक्ट में। हमने बेस ए बी को नहीं माना, बेस ए बी मान के भी इसकी एरिया निकाल सकते हैं, वो थोड़ा सा लेंदी होता प्रोसेस, इसलिए मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ कि देखो बेस को तुम मानो ओ बी, बेस को क्या मानो ओ बी, इस बेस ओ बी के अपोजिट वर्टिक्स ए से इस बेस पर डाल दो परपेंडिकुलर, तो ए एल क्या हो गया परपेंडिकुलर, किसके रिस्पेक्ट में, बेस ओ बी के रिस्पेक्ट में, बात समझना, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक्यूट एंगल आपको थीटा पता ही, एक्यूट एंगल आपको थीटा ये तो पता ही है, ठीक है। एक्यूट एंगल आपको, एक मिनट देखो, हाँ इसको मिला लीजिए, एक्यूट एंगल आपको ये थीटा ए आपको पता ही है, ये हमारा क्या हो गया परपेंडिकुलर, देखो ये हमारा परपेंडिकुलर हो गया। अब देखो तो थीटा के सामने वाली जो साइड एल होगी, एल होगी, ये हमारी परपेंडिकुलर कहलाती है। किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में जो भी थीटा होता है, थीटा के सामने वाली साइड क्या कहलाती है, परपेंडिकुलर। यहां देखो 90 डिग्री, यहां देखो 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री की जो सामने वाली साइड ये होगी, ये हमारी हाइपोटेनस का काम करेगी। बेस कौन सा हो जाएगा, ओ एल, ओ एल, ये हमारा क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। हम किस राइट एंगल की बात कर रहे हैं, ध्यान से देखना, देखो लिख लो, in in right in right triangle A L O में, ए एल ओ में, ए एल ओ आपका राइट ट्रायंगल है। यहां पर 90 डिग्री, 90 डिग्री के सामने वाले साइड हाइपोटेनस, ये थीटा है तो थीटा के सामने वाले साइड परपेंडिकुलर, ये जो हमारा ओ एल है, ओ एल है, ये हमारा क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। अगर इसमें तुम लोग बेटा साइन थीटा निकालोगे, साइन थीटा लगाओगे, अगर साइन थीटा लगाओगे, साइन थीटा लगाओगे तो जानते हो साइन थीटा किसका रेशियो होता है, वो होता है परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का। इस थीटा के लिए परपेंडिकुलर हमारा एल हो जाएगा, परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा बोलो, एल हो जाएगा, और जो हाइपोटेनस होगा वो हमारा क्या होगा, ओ ही होगा, ओ ही होगा। चलो, और आपको एल निकालना है पहले, ठीक है, ओ ए हमारा क्या रेडियस है, उसको मैंने आर रख दिया। तो देखो साइन थीटा is equal to जानते हो कितना आया, ए एल अपान के आर. अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो जो ए एल जानते हो कितना निकल जाएगा, are sine theta, A L कितना हो जाएगा, आर साइन थीटा हो जाएगा। माने इस बेस ओ बी के रिस्पेक्ट में जो हमारा एल हो गया, जो एल हो गया वो हमारा कितना हो गया बोलो, आर साइन थीटा हो गया। और जानते हो इसका बेस तो आपको ओ बी पता ही है, बेस आपको ओ बी पता है, आपने इस बेस के करस्पॉन्डिंग एल आपने हाइट निकाल लिया। तो जानते हो इस इस ट्रायंगल की एरिया क्या होगी, वन अपान टू इंटू, जानते हो बेस, बेस क्या बोलो, बेस क्या, बेस हमारा ओ बी, बेस हमारा ओ बी और ओ बी बेस के, ठीक है, रिस्पेक्ट में जो करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड होगा वो हमारा कितना बोलो ए एल, और ए एल की वैल्यू मैं निकाल चुका हूँ बेटा आर साइन थीटा, निकाल चुका हूँ आर साइन थीटा। तो देखो pi r square theta upon के three hundred sixty degree, but बेटा ये तो एरिया जानते हो किसकी है, सेक्टर की एरिया है। अब देखो one upon two into O B, base हमारा ओ बी, पूरा बेस हमारा ओ बी हमारा रेडियस आर के बराबर है, इंटू इस बेस के रिस्पेक्ट में हाइट निकाल चुका हूँ एल, जो कि हमारी आर साइन बोलो कितना बोलो आर साइन थीटा है। तो अगर देखा जाए, कैलकुलेट किया जाए तो pi r square theta upon के बेटा three hundred sixty degree minus one upon के टू आर इंटू आर बेटा आर स्क्वायर हो जाएगा, और कितना बोलो साइन थीटा। आप लोगों ने देखा अगर सेक्टर की एरिया को, सॉरी सेगमेंट है ना, तो सेगमेंट की अगर एरिया को अगर मैं मान लूँ ए, क्या मान लूँ ए, तो pi r square theta upon three hundred sixty degree minus one upon two r square sine theta, माने सब मिला जुला के इस जो ट्रिएंगल की एरिया आ रही है वह वन अपान के two r square sine theta आ रही है। कितना, वन अपान के two r square sine theta. तो आप डायरेक्ट याद रखना इस जो ट्रिएंगल की एरिया जो निकाला गया असल में वन अपान के two r square sine theta आ रही है। इस पूरे सेक्टर की एरिया में से इस ट्रिएंगल की area one upon two r square sine theta अगर माइनस कर दोगे बेटा, इसी सेगमेंट की एरिया निकल जाती है। कौन सा सेगमेंट, इस सेगमेंट की एरिया हमारी निकल जाती है। तो आज की बात याद रखना, इस सेगमेंट की जो एरिया होगी बेटा वह pi r square theta upon three hundred sixty degree minus one upon two r square sine theta. अगर मान लो आपको डेरिवेशन अगर आपको नहीं आता है तो डेरिवेशन से क्या ही लेना देना, आपके एग्जाम में डेरिवेशन थोड़ा ना पूछता है, बस आपको फार्मूला याद होना चाहिए कि सेगमेंट की एरिया क्या होती है, pi r square theta upon three hundred sixty degree. ये पता होना चाहिए कि पूरी सेक्टर की एरिया होती है, और ये भी पता होना चाहिए कि one upon two r square sine theta ये हमारा ट्रायंगल की एरिया होती है, इसी को माइनस किया गया है तो इस सेगमेंट की एरिया निकला है। अच्छा सुनो, एक बात तुमको और बता देना चाहता हूँ बेटा, जो साइन थीटा का एक फार्मूला जानते हो क्या होता है, वो टू साइन और theta by two into cos theta by two. बेटा ये फार्मूला क्लास इलेवन तक जब जाओगे ना तो साइन थीटा का फार्मूला बेटा थीटा बाई टू के टर्म में, मैंने साइन और कास के टर्म में बेटा होता है two sine theta by two into cos theta by two होता है, ये फार्मूला होता है। अच्छा सेक्टर की एरिया कितना था, कहोगे sir pi r square थीटा अपान के three hundred sixty degree minus one upon के two sir R square sine theta था। तो साइन थीटा के जगह आप two sine theta by two into cos theta by two रख सकते हो, ठीक है। और रखते हैं जरा तो क्या बन जाएगा देखा जाए तो, तो पाई आर स्क्वायर और थीटा अपान के three hundred sixty degree minus one upon के टू आर स्क्वायर इंटू इस साइन थीटा की जगह आप रख सकते हो, फार्मूला होता है two sine theta by two into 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 cos into cos बेटा थीटा बाई टू। अब सुनो, ये टू से बेटा ये टू कैंसिल, तो फाइनली आप देख सकते हो कि मिल गया पाई आर स्क्वायर और थीटा अपान के three hundred sixty degree minus one upon के टू आर स्क्वायर बाबू sine theta by two into cos क्या थीटा बाई टू। बेटा ये भी आपका कहाँ टू, टू तो गायब ना हो गया बेटा, टू से टू कट चुका है तो इसको टू को क्यों लिखा जा रहा है, हाँ टू से टू कट गया तो इसको हटाइए, ठीक है। तो वल्ली R square sine theta by two into cos theta by two, ठीक है। ये भी सेक्टर की बेटा सॉरी सेगमेंट की एरिया हो गई। तो सेगमेंट की एरिया आप बोलिए one upon two R square sine theta बोलिए, या तो अब देखो साइन थीटा की जगह जब two sine theta by two into cos theta by two रखोगे तो टू से एट टू कैंसिल हो जाएगा, बस बचेगा आर स्क्वायर और sine theta by two into cos theta by two बेटा ये एरिया हो जाएगी। अगर मान लो और थीटा की वैल्यू बेटा अगर मान लो 120 डिग्री दे दिया और आपसे पूछ दिया कि सेगमेंट की एरिया क्या होगी, अगर आप थीटा का मान अगर यहाँ पर 120 डिग्री रखोगे, क्योंकि आपको बस केवल 90 डिग्री तक मान पता है, साइन 90 तक मान पता है, आपको साइन 120 का मान तो पता ही नहीं है, क्योंकि साइन 120 का मान बेटा आप क्लास इलेवेंथ में सिखाया जाता है, तो आपको साइन 120 डिग्री की वैल्यू पता ही नहीं है। हालांकि एग्जाम में आपको दे देगा कि साइन 120 का मान कितना होगा, मान लो नहीं दिया तो क्या करोगे, दिक्कत हो जाएगी। तो आपको ये वाला भी फार्मूला याद होना चाहिए। अगर थीटा का मान अगर यहाँ पर 120 रखोगे तो 120 अपान के टू जान तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये 60 में कन्वर्ट हो जाएगा। जब थीटा के जगह रखोगे 120 अपान के टू, ये जानते हो कितना, ये कास 60 बना देगा। तो अगर थीटा का मान 120 डिग्री भी दिया है तो इस फार्मूले से बेटा आप साइन 60 और कास 60 में कन्वर्ट हो जाएगा। और साइन 60 कास 60 की वैल्यू class 10th तक आप जानते हो, आप निकाल सकते हो। बात समझ रहे हो कि नहीं निकाल सकते हो। वैसे आपको बेटा अगर ऐसा दे रहा 120 डिग्री तो वैसे साइन 120 डिग्री का मान आपको ब्रैकेट में दे देगा, नहीं देगा तो आपके लिए आपको जुगाड़ बता दिया कि आप इस फार्मूले का इस्तेमाल कर लोगे। Pi r square theta upon three hundred sixty degree minus R square sine theta by two into cos theta by जो भी एंगल होगा यहाँ पर वो एंगल आधा हो जाएगा, आधा 120 दिया तो आधा कितना आपका साठ साठ हो जाएगा। अगर तीस साठ दिया एंगल, थीटा साठ दिया है तो यहाँ पर साठ रखो तो साठ बटा दो कितना तीस, और साठ बटा दो कितना तीस, तीस तीस हो जाएगा। बात समझ रहे हो कि नहीं? तो आप ऐसे कर सकते हो। तो किसी किसी बुक में बेटा सेगमेंट की एरिया का फार्मूला ये देते, आरडी में देखोगे तो सेगमेंट की एरिया का फार्मूला ये दिया हुआ है, और आप आरएस में देखोगे तो आपको ये मिलेगा। तो ये दोनों फार्मूला बेटा सेगमेंट के एरिया के होता, फर्क ही बस इतना कि साइन थीटा के जगह बस ये वाली वैल्यू रख करके बेटा इसी को इस फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया गया। तो दोनों फार्मूला बेटा एक ही है, ठीक है, ऐसा नहीं कि अलग अलग फार्मूला है, बस एक ही फार्मूला बेटा, बस फार्मूला इसका मान रखकर यहाँ पर कन्वर्ट कर लिया गया। तो हम लोगों ने देखा कि सेगमेंट की एरिया क्या होती है हम लोगों ने देख लिया। चलो आओ हम लोग अब बात कर लेते हैं कि अब मेजर सेगमेंट की अगर आपको एरिया निकालनी होगी, अगर मेजर सेगमेंट की अगर एरिया निकालनी होगी तो क्या करोगे? मेजर सेगमेंट क्या होगा? ये पूरा हो जाएगा हमारा मेजर सेगमेंट, हमारा पूरा मेजर सेगमेंट हो जाएगा। तो पूरे पाई आर स्क्वायर में से बेटा इस माइनर सेगमेंट की एरिया माइनस कर दोगे तो क्या निकल जाएगा? मेजर सेगमेंट की एरिया निकल जाएगा। तो अगर आपको अगर एक पॉइंट अगर लिखना चाहो, एक पॉइंट अगर लिखना चाहो कि एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट लिखना चाहो तो लिख सकते हो, area of major segment, area बेटा मेजर सेगमेंट, ठीक है, लिखना चाहो तो लिख सकते हो। क्या हो जाएगा? कहोगे सर पूरे पाई आर स्क्वायर एरिया में से अब माइनर सेगमेंट के एरिया माइनस कर देना, तो area of minor segment, area of minor segment minus कर देना, तो क्या निकलेगा? सिंपल सी बात है, एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट निकल जाएगा। अब माइनर सेगमेंट की एरिया निकालने के लिए आप कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करोगे? या तो इसको इस्तेमाल कर लेना या तो इसको इस्तेमाल कर लेना, ठीक है, किसी को कर लेना, वो माइनर सेगमेंट की एरिया निकल जाएगी। तो पाई आर स्क्वायर में से बेटा, पाई आर स्क्वायर में से आप माइनर सेगमेंट की एरिया माइनस कर दोगे तो आपको मेजर सेगमेंट की एरिया निकल जाएगी। बात समझ लोगे नहीं? ठीक है। और एक बात याद रखना कि माइनर सेगमेंट और मेजर सेगमेंट कोई बेटा हम लोग अल्टरनेट सेगमेंट के भी नाम से जानते हैं, याद रखना। कोई बोलेगा अल्टरनेट सेगमेंट पता तो बताया था पीछे ना, अल्टरनेट सेगमेंट, ठीक है। अब चलो, तो हम लोगों ने पूरा फॉर्मूला लगभग हम लोगों ने कवर कर लिया। कुछ बेटा स्पेशल कुछ पॉइंट्स है मैं उसको बता देता हूँ। आप लोगों ने बेटा अपनी क्लॉक देखा होगा, घड़ी आप लोगों ने आपने देखा होगा, घड़ी आप लोगों ने देखा होगा। तो बेटा जो बेटा आपकी जो मिनट हैंड होती है, जो मिनट हैंड, जो मिनट वाली जो सुई होती है, ठीक है, जो मिनट वाली सुई होती है बेटा, वह एक चक्कर, एक चक्कर लगाती है, जानते हो कितना? साठ मिनट में बेटा एक चक्कर लगाती है। कितना बोलो? साठ मिनट, मिनट वाली सुई बेटा साठ मिनट में बेटा एक चक्कर लगाती है। और एक चक्कर अगर कोई भी सुई घूम जाए, चाहे वो मिनट हैंड हो, चाहे आवर हैंड हो, चाहे सेकेंड हो, हैंड हो, अगर एक चक्कर अगर कोई भी सुई घूमती है तो वह सेंटर पे बेटा वो तीन सौ साठ डिग्री के एंगल बनाएगी। कितना डिग्री के एंगल बनाएगी बोलो? तीन सौ साठ डिग्री के एंगल बनाएगी। तो जो मिनट वाली सुई होती, होती है बेटा वो साठ मिनट में बेटा एक चक्कर घूम जाती है और साठ मिनट में वो तीन सौ साठ डिग्री का एंगल बनाती है। तो बताओ मिनट वाली सुई एक मिनट में कितना एंगल बनाएगी? एक मिनट में कितना बनाएगी? कहोगे सर तीन सौ साठ डिग्री बटा के साठ कट जाएगा छह छवा के छत्तीस। तो मिनट वाली बेटा सुई एक मिनट में बेटा छह डिग्री का एंगल बनाएगी, इस बात को याद रखना। जो मिनट वाली सुई बेटा एक मिनट में वह छह डिग्री का आपका बेटा एंगल बनाएगी, तो साठ मिनट में कितना हो जाएगा? तीन सौ साठ डिग्री का बनाएगी। देखो वही लिखा गया है कि angle described by minute hand in sixty minute. तो साठ मिनट में बेटा, ठीक है, मिनट हैंड के द्वारा जो भी एंगल डिस्क्राइब्ड होगा वह तीन सौ साठ डिग्री का होगा, और एक मिनट में कितना होगा एंगल? तो छह डिग्री का होगा। ये भी आपको बात पता होनी चाहिए। और सुनो, और जो बेटा आवर हैंड होती है, आवर हैंड वह जो घंटे वाली सुई होती है, जानते हो वह क्या करती है कि बारह घंटा में, कितना? बारह घंटा में वह पूरा एक कंप्लीट चक्कर मारती है। बारह घंटा में बेटा एक पूरा कंप्लीट चक्कर मारती है। तो जब बारह घंटा में बेटा ट्वेल्व आवर में वह आपका एक कंप्लीट चक्कर मारने का मतलब 360 डिग्री के एंगल बनाएगी, तो बताओ वन आवर में, वन आवर में कितना एंगल बना सकती है? तो कहोगे वन आवर में सर और 360 डिग्री बटा के बारह, बारह तीन छत्तीस, बारह तीन छत्तीस, तीस हो जाएगा। तो वन आवर में, ठीक है, वन आवर में बेटा वह तीस डिग्री का एंगल बनाएगी। कौन? घंटे वाली सुई अर्थात आवर हैंड बेटा एक घंटे में, एक घंटे में वह तीस डिग्री का एंगल बनाएगी, ठीक है। मान लो बारह पे यहाँ पर, एक यहाँ पर है, ठीक है, तो जो आवर वाली हैंड है तो बारह पर है, जब एक पर जाएगी तो इसके इसके बीच का जो एंगल होगा बेटा वह कितना बोलो, तीस डिग्री का होगा। कितना? जो आवर वाली हैंड होगी बारह से जब एक पर जाएगी इसके इसके बीच का एक घंटा में कितना, तीस डिग्री का एंगल बनेगा। ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि सब सारी बातें बेटा क्वेश्चन अप्लाई होने वाली है, तो आपको पता होना चाहिए कि बारह घंटे में जो आवर वाली हैंड होती है वो तीन सौ साठ डिग्री का एंगल बनाएगी, तो एक घंटे में कितने बनाएगी, वो तीस डिग्री का एंगल बनाएगी। इस बात को आप लोग याद रखना। और जो मिनट वाली सुई बेटा है वह भी आपकी मिनट वाली सुई बेटा इस आ, क्या जाएगी बोलो, तो एक मिनट में, एक मिनट में आपका बेटा वह मात्र छह डिग्री के एंगल बनाएगी। तो पांच मिनट में, पांच मिनट में कितना बनाएगी, पांच मिनट में वो भी आपका छह पच्चीस तीस डिग्री का एंगल बना दी। ये सब सारी बातें आपको पता होनी चाहिए, आप इसको नोट कर लेना। देखो अगली पॉइंट जो आपको समझनी है ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, मैं आपको इसको अच्छे से समझाता हूँ। ये जितनी भी बातें हैं मैं आपको एक पेज लेकर के दूसरा समझा देता हूँ। सुनो, एक पेज ले लेता हूँ, समझो। सुनो, आप लोगों के बेटा साइकिल चलाते होंगे, ठीक है, उसमें बेटा व्हील होती है, चक्का होती है, चक्का होती है। तो मान लो आप अपने घर से, होम से आप जा रहे हो स्कूल, यस का मतलब स्कूल और होम का मतलब आपका घर, और होम से और स्कूल की जो बीच की बेटा जो डिस्टेंस है मान लो कैपिटल डी डिस्टेंस है। कितना? कैपिटल डी डिस्टेंस है, माने आपके घर से आपके स्कूल की जो बीच की दूरी है कितना, डी है। और आप क्या कर रहे हो कि साइकिल चला कर बेटा, साइकिल चला करके बेटा आप क्या कर रहे हो कि आप स्कूल से या होम से अपने घर से स्कूल जा रहे हो, तो साइकिल चला के जाओगे तो आपके साइकिल क्या करेगी, चक्कर लगाएगी। तो मुझे बताओ कि साइकिल जब आपका एक चक्कर लगाए, आपके साइकिल का जो चक्का है, पहिया जो है, व्हील जो है, अगर एक चक्कर लगाएगा तो एक चक्कर में कितना डिस्टेंस कवर होगी, माने कि distance covered by wheel in one revolutions, एक चक्कर में आपकी जो पहिया कितना डिस्टेंस कवर करेगी। कहोगे सर जितना इसका सरकमफ्रेंस होगा उतना ही तो एक चक्कर में डिस्टेंस लगाएगी। बात तो सही है भाई, भाई जितना इसका चारों तरफ की जो लेंथ होगी, ठीक है, टू पाई आर, उतना ही बेटा एक चक्कर में डिस्टेंस कवर करेगी। बात तो सही है। तो मान लो बेटा कि याद रखना कि distance covered by wheel in one revolutions या इन वन रोटेशन, एक रोटेशन में बेटा व्हील के द्वारा जो डिस्टेंस कवर होती है बेटा उसके सरकमफ्रेंस के बराबर कवर होती है। सरकमफ्रेंस कितनी तो टू पाई आर होती है। तो एक चक्कर में जो आपकी पहिया बेटा कितना डिस्टेंस कवर करेगी, टू पाई आर के जितना सरकमफ्रेंस होगा उतना डिस्टेंस कवर करेगी। अब सुनो, मान लो भाई कि इस घर से बेटा इस स्कूल में जाने पर, स्कूल पर जाने में बेटा, ठीक है, उसको साइकिल को कितने यन चक्कर लगाने होते हैं, तो एक चक्कर में अगर वो बेटा two pi r distance cover कर रही है तो यन चक्कर में कितना डिस्टेंस कवर करेगी? कहोगे सर यन चक्कर में वो N into two pi r distance cover करेगी। भाई एक चक्कर में वो आपकी पहिया जो है two pi r distance cover कर रही है, तो मान लो घर से स्कूल जाने में पहिया को कितना यन चक्कर लगाना पड़ रहा है, तो यन चक्कर में टोटल कितना डिस्टेंस हो जाएगी, आप मल्टीप्लाई कर दो N into two pi r हो जाएगी। ये जो पूरा डिस्टेंस कहाँ से निकल गई, होम से और स्कूल से निकल गए यन चक्कर में, और ये डिस्टेंस को मैंने क्या माना हूँ, डी माना हूँ, तो डी के बराबर कर दिया। अगर इसमें से अगर यन निकालना चाहो तो यन क्या हो जाएगा, डी अपान के टू पाई आर क्या चला जाएगा नीचे। तो असल में डी, डी क्या है, डिस्टेंस है, और टू पाई आर बोलो क्या है, टू पाई आर असल में क्या है, सरकमफरेंस है। तो हमारा फॉर्मूला निकल गया N equal to D upon के सी। तो डी क्या है, डिस्टेंस कवर्ड है, डिस्टेंस, डिस्टेंस, डिस्टेंस कवर्ड है। सी क्या है, सरकमफरेंस है, सी क्या है, सरकमफरेंस है। और एन क्या है, एन क्या है, ये नंबर ऑफ रिवोल्यूशन है, नंबर ऑफ रिवोल्यूशन है। नंबर ऑफ रिवोल्यूशन मतलब चक्करों की संख्या, जो पहिया कितना चक्कर मारती है। अगर आपको ए निकालना है तो जितना डिस्टेंस कवर कर रहे हो उस डिस्टेंस में, ठीक है, ठीक है, उस जो व्हील है उसके सरकमफरेंस से अगर डिवाइड कर दोगे तो आपको पता चल जाएगा, नंबर ऑफ रिवोल्यूशन पता चल जाएगा कि पहिया आपकी कितना चक्कर आपकी बेटा मारती है बेटा। तो एन और डी और सी में से अगर कोई दो पता हो तो आपको बेटा एक निकाल सकते हो। मान लो एन पता हो, सी पता हो, डी निकालना हो तो डी इक्वल टू हो जाएगा एन इंटू सी। एन क्या है, नंबर ऑफ रिवोल्यूशन है, सी क्या है, सरकमफरेंस है, ठीक है। अगर मान लो एन पता है और डी पता है, आपको सी निकालना, तो सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी अपान के एन हो जाएगा। C equal to D upon के एन। डी क्या डिस्टेंस है, में अगर नंबर ऑफ रिवोल्यूशन को डिवाइड कर दोगे तो आपको क्या पता चल जाएगा, सरकमफ्रेंस पता चलेगा। तो तीनों में से अगर कोई दो पता तो आप क्या कर सकते हो, एक निकाल सकते हो। इस बात को याद रखना। सिंपल सी बात है बेटा, कोई भी पहिया होगी तो एक चक्कर में कितना डिस्टेंस कवर करेगी, जितना भी उसका सरकमफ्रेंस होगा, ठीक है। तो और N equal to D upon के सी आप लोगों ने फॉर्मूला देखा। इसी बेटा बात को बेटा यहाँ पर आपको समझाया गया। आपको देखो, distance moved by a wheel in one rotation, एक रोटेशन में बेटा किसी भी व्हील के द्वारा जो डिस्टेंस कवर होती है बेटा उसके सरकमफ्रेंस के बराबर कवर होती है, मतलब टू पाई आर के बराबर कवर होती है। अब सुनो, number of rotation in one minute मतलब एन की वैल्यू, अच्छा एक मिनट में कोई भी पहिया कितना डिस्टेंस कवर करेगी, तो आप निकालो कि वह पहिया एक मिनट में कितना डिस्टेंस कवर कर रही है, माने distance moved in one minute, एक मिनट में कितना डिस्टेंस कवर कर रही है, और उसके सरकमफ्रेंस से डिवाइड कर दोगे तो क्या निकल जाएगा, एन निकल जाएगा। माने एन इक्वल टू असल में डी अपान के सी है, लेकिन आपसे बस पूछा जा रहा है कि एक मिनट में कितना डिस्टेंस कवर करेगी, तो आप निकालोगे कि एक मिनट में वो पहिया कितना दूरी चल रही है, कितना डिस्टेंस कवर कर रही है। तो एक मिनट में जितना भी डिस्टेंस कवर करेगी उतना उसके डिस्टेंस में उसके सरकमफ्रेंस बेटा डिवाइड कर देना, तो आपको पता चल जाएगा कि एक मिनट में कितना पहिया चक्कर मार रही है, ये आपको जानकारी हो जाएगी। ठीक है, अब देखो अगली पॉइंट, इसको नोट कर लेना। अगली पॉइंट देखो, अगली पॉइंट बेटा है कि टचिंग सर्कल्स, माने बेटा जब दो सर्किल है बाबू, ठीक है, जो जब दो सर्किल बेटा अगर इंटरनली टच करें तो क्या कंडीशन होती है, अब दो सर्किल जब एक्सटर्नली टच करें तो क्या कंडीशन होती है, इसकी हम लोग थोड़ा सा बातें करते हैं। जब दो सर्किल बेटा इंटरनली टच करें तो क्या कंडीशन होती है, और जब दो सर्किल बेटा एक्सटर्नली टच करें तो क्या कंडीशन होती है, इसकी हम लोग बात करें। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आइए हम लोग इसको बात कर लेते हैं। हाँ ठीक है, इसको अब थोड़ा सा नोट्स बनाना तो आप लोग नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, इसका आप लोगों को अगर नोट्स बनाना तो बना सकते हैं। देखो मैं इसको समझा दे रहा हूँ। देखो यहाँ पर दो सर्किल है, देखो दो सर्किल है, ठीक है, बड़े वाले सर्किल का सेंटर ओ है, और इस छोटे वाले सर्किल का जो सेंटर बेटा ओ डैश है, सेंटर ओ डैश है। और देखो दोनों सर्किल बेटा इस पॉइंट पी पर बेटा इंटरनली टच कर रहे हैं, एक्सटर्नली नहीं, देखो इंटरनली। देखो when two circle touches internally, जब दो सर्किल बेटा इंटरनली टच करें तो याद देखो दोनों सर्कल के बेटा सेंटर के जो बीच की दूरी होगी, माने जो ओ ओ डैश होगा, दोनों सर्कल के बेटा सेंटर के बीच की जो दूरी होगी वो किसके बराबर होगी, यहां से लेके यहां तक हमारा कैपिटल आर होगा, और यहां से लेके यहां तक ये हमारा क्या होगा, स्मॉल होगा। तो इस पूरे कैपिटल आर मतलब ओपी में से minus O dash P, O dash अगर पी माइनस कर दोगे, ओपी कितना है कैपिटल आर है, और ओ डैश पी कितना है स्मॉल आर है। तो कैपिटल आर में से अगर आप स्मॉल आर माइनस कर दोगे तो दोनों सेंटर के बीच की दूरी निकल जाएगी। माने वही लिखा है कि when two circle touches internally condition होती है, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन मिलता है बेटा, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। तो the distance between their centre when two circle touches internally then the distance between their centre is equal to difference of their radii. उनके रेडियस में जितना डिफरेंस होगा उतना ही उन दोनों सेंटर के बीच की दूरी होगी। तो दोनों के सेंटर की जो बीच की दूरी उनके रेडियस के डिफरेंस के बेटा बराबर होता है। कब? जब दो सर्कल बेटा इंटरनली टच करें तब। इसको आप लोग नोट कर लेना। तो when two circle touch internally then the distance between their centre is equal to the difference of their radius. आप लोगों ने इसको समझ लिया।
आगे देखो, जब बेटा when two circle touches externally, जब बेटा दो सर्किल बेटा देखो एक्सटर्नली जब टच कर रहे हैं पॉइंट पी पर, पॉइंट पी पर अगर एक्सटर्नली टच कर रहे हैं तो देखो दोनों सेंटर के बीच की दूरी क्या होगी, ओ ओ डैश होगी, और ओ ओ डैश किसके बराबर कहोगे सर, यह O P plus O dash O dash P के बराबर होगा, और ओ पी कितना, कैपिटल आर और प्लस ओ डैश पी कितना, स्मॉल आर, ठीक है। इसका मतलब बेटा दो, जब दो सर्किल बेटा अगर एक्सटर्नली टच कर रहे हैं तो the, the, the distance between their centre is equal to the sum of their radii, उनके रेडियाई के सम के इक्वल होता है दोनों सेंटर के बीच की दूरी। वही लिखा गया बेटा कि when, uh, two circle touches, uh, touch externally then distance between their centre is equal to sum of their radii, ठीक है। तो जब दो सर्किल बेटा एक्सटर्नली टच करें तो उनके सेंटर के जो बीच की दूरी होती है उनके रेडियस के सम की इक्वल होती है, लेकिन जब इंटरनली टच करें तो उनके सेंटर के जो बीच की दूरी होती है उनके बेटा रेडियस की बेटा डिफरेंस के इक्वल होती है। हम लोगों ने ए पॉइंट सीखा, ठीक है। आगे अगले पॉइंट, अगले बेटा हम क्वेश्चंस मिलेगा, ठीक है। हालांकि थोड़ा सा क्वेश्चन करवाने से पहले कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, ठीक है। हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा आप देखो, स्क्रीनशॉट अगर लेना चाहते हो तो एक मिनट में ले सकते हो। देखो यहाँ देखो हम लोगों ने पढ़ा, अ, कि देखो एक कंडीशन स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सब कुछ दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। सबका स्क्रीनशॉट लेना तो ले सकते हैं क्योंकि सब चीज़ें आपको एक ही जगह स्क्रीनशॉट मिल जाएंगी, ठीक है। नोट्स अगर आप बनाना चाहो तो आप यहाँ से, ठीक है, सबका नोट्स बना सकते हो, क्योंकि मैं सबको दिखा रहा हूँ बेटा सब कुछ ना। स्क्रीनशॉट अगर लेना हो तो आप ले सकते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट अगर आपको लेना हो तो ले सकते हैं। ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ स्क्रीनशॉट लेने के लिए, क्योंकि पहला क्वेश्चन भी करना, पहला क्वेश्चन आपको पीछे ही छूट गया है, ठीक है। तो मैं पहले क्वेश्चन पर पहुंचने की कोशिश कर रहा हूँ। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखो, अब हम लोग पहला क्वेश्चन करते हैं बेटा कि find the circumference and area of the circle of diameter is और 28 सेंटीमीटर। बेटा हमको फाइंड क्या करना है, सरकमफ्रेंस फाइंड करना है, ठीक है, और एरिया फाइंड करना है सर्कल का, ठीक है, सर्कल का फाइंड करना है। और दिया क्या है, डायमीटर बेटा 28 सेंटीमीटर दिया है। तो सुनो, डायमीटर आपका 28 सेंटीमीटर दिया है, तो लिख लो डी इक्वल टू क्या लिख लो, 28 सेंटीमीटर है। एरिया भी फाइंड करना है, और पहले सरकमफ्रेंस लिखा है, सरकमफ्रेंस भी फाइंड करना है और, और डायमीटर, ठीक है, diameter small D, small D ये भी फाइंड करना है। तो मैं बताया हूँ, क्या बताया हूँ कि सरकमफ्रेंस जानते हो कितना होता है, पाई डी होता है, कितना होता है, पाई डी। अगर डायमीटर दिया है, अगर आप सर्कल, अ, निकाल, अ, सर्कल का सरकमफ्रेंस निकालना चाहते हो तो आप डायरेक्ट पाई डी इस्तेमाल कर दो। तो पाई की वैल्यू कितनी, बाईस बटे के सात इंटू डी की वैल्यू देखो कितनी दिया, अट्ठाईस दिया, तो सात चौक बटा अट्ठाईस काट दो, मल्टीप्लाई कर दो, चार दूनी के आठ और चार दूनी के आठ बटा अट्ठासी सेंटीमीटर बेटा क्या हो गया, सरकमफ्रेंस। अच्छा सरकमफ्रेंस हो गया। और आप सरकमफ्रेंस ऐसे भी निकाल सकते थे, क्योंकि देखो डी इक्वल टू देखो अट्ठाईस दिया, तो मैं बताऊं कि आर भी निकाल सकते थे। आर कैसे, D upon two by radius क्या होता है, डायमीटर का आधा होता है, तो डायमीटर अट्ठाईस, जब इसका आधा करोगे तो डायमीटर कितना हो जाएगा बोलो, और रेडियस कितनी हो जाएगी, चौदह सेंटीमीटर हो जाएगी। तो आप इस फार्मूले से भी निकाल सकते थे सरकमफ्रेंस, तो टू पाई are से, तो टू और पाई के मान बाईस बटे सात, और रेडियस आपने क्या निकाला, डायमीटर का आधा रेडियस होगा, डायमीटर अट्ठाईस है तो रेडियस कितना होगा, चौदह होगा, काट दो सात दूनी के चौदह, गुणा करो तो बाईस दूनी के चौवालीस और दूना के अट्ठासी। इस तरह भी आप क्या कर सकते थे, सरकमफ्रेंस निकाल सकते थे। तो क्या जरूरत है इससे निकालने की, हमको जब पाई डी पता तो मल्टीप्लाई कर दो, सरकमफ्रेंस आ गया, या तो डायमीटर दिया है तो आपको रेडियस निकालना पड़ेगा, जब रेडियस निकालोगे तो सरकमफ्रेंस निकालने के लिए टू पाई आर इस्तेमाल करोगे, तब भी अट्ठासी आने वाला और कुछ नहीं आएगा। हाँ एरिया की बात करें तो एरिया हमारी कितनी, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। रेडियस जब पता हो तो पाई आर स्क्वायर लगाना, और जब डायमीटर पता हो तो मैं बताऊं क्या लगाना है, पाई पाई डी स्क्वायर अपन के फोर। आप इसमें भी रख दोगे तो सर्कल की एरिया ही निकलेगी, जहां डी आपका क्या डायमीटर है, या तो रेडियस निकालोगे तो पाई आर स्क्वायर में रख देना, क्या दिक्कत है। पाई का मान बाईस बड़े सात, आर, आर कितना है आपका, आर देखो फोर्टीन आया, आर स्क्वायर करोगे तो भाई फोर्टीन इंटू कितना होगा, फोर्टीन होगा, मल्टीप्लाई करना, सात से काटो, सात दूनी के चौदह, अब कर लो तो बाईस दूना के हो जाएगा चौवालीस, आज गुड़े बाईस दूनी के चौवालीस गुड़े कितना चौदह, तो हो जाएगा चौदह चौके कितना छप्पन, और चौदह चौके छप्पन, और छप्पन पाँच कितना हो जाएगा, इकसठ हो जाएगा, ठीक है इकसठ, छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर बेटा क्या हो जाएगा एरिया। क्लियर है। आप इसमें भी रखोगे तो एरिया वही आएगा, मैं रख के दिखा दे रहा हूँ। देखो पाई, पाई का मान बोलो कितना, बाईस बटे के सात, और डी कितना अट्ठाईस है, तो अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस ही होने वाला है। नीचे कितना है चार है, देखो तो चार सात अट्ठाईस काट लो, फिर सात से काटोगे तो सात चौक ये भी अट्ठाईस हो जाएगा। तो फाइनली आने क्या वाला है, देखो आएगा, देखो क्या, ये चार दूनी के आठ, ये चार दूनी के आठ, अट्ठासी हो जाएगा, अगुड़े ये कितना सात, सात वाठे छप्पन, सात वाठे छप्पन और छः कितना इकसठ, उतना ही आ रहा है। देखो छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर ये भी आ रहा है। माने आप पाई डी स्क्वायर अपन फोर से एरिया निकालो सर्किल की, या पाई आर स्क्वायर से निकालो, तो एरिया छः सौ सोलह, छः सौ सोलह यही आएगी और कुछ थोड़ा ना आएगा। बात समझ रहे हो कि नहीं? तो हमारा रहा पहला क्वेश्चन, ठीक है। पहले क्वेश्चन में क्या दिया था बेटा, डायमीटर दिया हुआ था, ठीक है। हमसे पूछा जा रहा था कि सरकमफ्रेंस कितना होगा और उसकी एरिया कितना होगा। तो डायमीटर के टर्म में आपका सी पाई डी होता है और एरिया पाई डी स्क्वायर अपन के फोर होता है। जब डायमीटर दिया रेडियस निकाल लोगे तो सरकमफ्रेंस टू पाई आर से निकाल लेना और एरिया पाई आर स्क्वायर से निकाल, जिससे मर्जी आप उससे लगाना, ठीक है। ये आप पर डिपेंड करता है आप कैसे लगाते हो। चलो एक बार पुनः स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं हर एक क्वेश्चन का, आप ले सकते हैं, ठीक। हर एक पॉइंट्स का लेना चाहते हैं ले सकते हैं। सब मैं इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि अगर आपको एक अच्छा नोट्स बनाना हो तो आप यहाँ से बेटा सब कुछ नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। आपको नोट्स अगर बनाना हो तो मैं दिखा दे रहा हूँ, ये सब कुछ नोट्स आप वीडियो को पोस्ट करके स्क्रीनशॉट लेके अगर अपने बुक में कॉपी में सब लिखना उखना हो तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप लिखते रहिएगा आप लोग, जितना हम लोग कुछ पढ़े हैं उसका सब कुछ नोट्स है, ठीक है, सब आप लोग कर लीजिएगा। कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके हम लोग क्लास बंद करेंगे, ठीक है। बाकी अब थ्योरी मैं पढ़ा दिया हूँ, बस हमको कराना रह गया क्वेश्चन, तो हम लोग क्वेश्चन हम लोग करेंगे भाई, ढेर सारा क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। कुछ क्वेश्चन मैं आपको एक दो करा देता हूँ, बाकी आप लोग करते रहिएगा। और हम्म, क्वेश्चन दूसरा, ठीक है, क्वेश्चन आप लोग करेंगे। हालांकि मैं सोच रहा हूँ कि क्वेश्चन का जो सेशन है मैं नेक्स्ट वीडियो में रखूँ, ठीक है। देखो यहाँ पर दिया हुआ है कि find the area of a circular circle, अच्छा हुज सर्कमफ्रेंस इज छाछठ, सर्कमफ्रेंस मतलब सी दिया हुआ छाछठ सेंटीमीटर और सर्कल के बेटा एरिया पूछ रहा है, तो सर्कमफ्रेंस जानते हो कितना होता है, two pi r, two pi r is equal to बेटा छाछठ दिया हुआ है, ठीक है। तो टू, अब पाई का मान बेटा बाईस बटे सात इंटू are equal to कितना छाछठ। सुनो बाईस अतियां छाछठ काट लो, ठीक है। अब आर निकालोगे, देखो सात उधर जाएगा तो इक्कीस हो जाएगा, सात त्रिक के इक्कीस, दो कहाँ चला जाएगा नीचे, इक्कीस बटा के दो, ये क्या निकल गया बोलो आर निकल गया। देखो बाईस तिया छाछठ काट दिया, दो बचा चला जाएगा डिवाइड में, ये सात डिवाइड में इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में, तो सात त्रिक इक्कीस बटा के दो रेडियस निकल गया। अब रेडियस निकल गया तो एरिया ही तो पूछ रहा था, एरिया कितना, पाई आर स्क्वायर होती है सर्कल की एरिया, तो पाई के मान बाईस बटे सात बेटा इंटू इंटू रेडियस कितना इक्कीस बटा दो, स्क्वायर होने की वजह से इक्कीस बटा दो, इक्कीस बटा दो, आप दो बार लिखोगे भाई, यहाँ आर का मान इक्कीस बटा दो रखोगे, स्क्वायर है आपको दो बार लिखना पड़ेगा, काट दो, सात से काटोगे सात तरीके इक्कीस कट गया, ठीक है। अब दो से इस बाईस को काटो, दो एक कम दो, दो एक कम दो, कट गया। अब कुछ बच रहा नहीं बच रहा। अब सुनो ऊपर मल्टीप्लाई करो तो ग्यारह तिया बेटा हो जाएगा तैंतीस, और गुड़े एक कितना हो जाएगा इक्कीस, अब बटा के कितना और दो मल्टीप्लाई कर दो, इक्कीस तिया हो जाएगा तिरसठ, और इक्कीस तिया तिरसठ और छः कैरी छः तीन नौ छः, सिक्सटी नाइन हो जाएगा अपान के टू। अब टू से डिवाइड कर दोगे, दो तीन छः, दो चौकी आठ और दो छः के बारह, दो पाँच दस, तीन सौ छियालीस, three forty six point five centimetre बेटा क्या हो जाएगी, सॉरी एरिया, इस एरिया ना स्क्वायर हो जाएगी, यूनिट हो जाएगी स्क्वायर, तो सेंटीमीटर स्क्वायर, तो three forty six point five centimetre square बेटा इस सर्कल की एरिया हो जाएगी। कब, जब उसका बेटा सर्कमफ्रेंस कितना छाछठ दिया, तो सर्कमफ्रेंस की मदद से बेटा आप निकाल लोगे रेडियस, रेडियस निकल गया तो आप एरिया निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। अगला क्वेश्चन अगर देखो तो स्टील वायर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन मैं बंद करूंगा, हालांकि आप लोग क्वेश्चन में दिखा दे रहा हूँ, आप लोग करना इसका हम लोग वीडियो बेटा, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे, लंबी वीडियो बनती जा रही है, लेक्चर का वीडियो आप लोग इसको देख लेना, इसको आप लोग करना क्वेश्चन, ठीक है, मैं दिखा दे रहा हूँ क्वेश्चन को करना, इस क्वेश्चन को भी आप लोग करना, ठीक है। ये लंबी वीडियो <clears throat> वीडियो बन रही है तो ज़्यादा लंबी नहीं, ठीक है, पूरा लेक्चर कवर हो चुका है, क्वेश्चन करना हम लोग कर लेंगे, ठीक है। क्वेश्चन करना होगा हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, क्वेश्चन ही करना होगा क्योंकि ये सब सारा आपको दिखा दिया, ठीक है। ये सब क्वेश्चन आप लोग करिएगा, फिफ्टीन क्वेश्चन था, ठीक है, जो आज रखा था, हालांकि लाइव सेशन होता तो मैं करा दिया होता, ठीक है, लाइव सेशन रिकॉर्डेड वीडियो है, ठीक है। तो आप लोग आ, क्या करना कि सारा जो इसका जो थ्योरी पढ़ाया हूँ, जितने भी फार्मूला पढ़ाया हूँ, सबका नोट्स बना के, ठीक है, जितने भी सारे टर्म्स समझाया हूँ उसको आप लोग अपने माइंड में रखना, ठीक है। और इसका हम लोग जो नेक्स्ट लेक्चर है बेटा, ठीक है, क्वेश्चन वाला, उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग कल, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोगों को धन्यवाद। गुड नाइट बेटा, बाय।